हेलो एवरीवन, आपका E1 coaching center YouTube platform पे बहुत बहुत स्वागत है। मैं कमल छाबड़ा आज आपके लिए लेके आ रहा हूँ इस सीरीज़ का एक और बेहतरीन टॉपिक, काउंटिंग ऑफ फिगर्स, आकृतियों की गणना करना। बहुत से स्टूडेंट्स के लिए टॉपिक जो है काफ़ी डिफ़िकल्ट है। डिफ़िकल्ट इन द सेंस उन्हें कभी भी कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता कि जो हमने क्वेश्चन का आंसर फिगर आउट किया है कि वो आंसर हमारा एक्यूरेट है या नहीं, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है। बहुत से स्टूडेंट को मैंने ऐसा भी देखा है कि एग्ज़ाम में इस क्वेश्चन को वो स्किप करके आते हैं, बट ऐसा कभी मत करना, बहुत ही आसान चैप्टर है अगर आपके बेसिक्स क्लियर हैं तो। तो करने का तरीका तो आपको पता चल ही जाएगा। फिलहाल जो इस सीरीज़ में इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देखने जा रहे हैं तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि हम कर क्या रहे हैं इस सीरीज़ के अंदर। TCS द्वारा पूछे गए जितने भी एसएससी के एग्जाम्स हैं सारे के सारे CGL, CHSL, MTS और CPO 2018 से लेके 2022 तक के, उसमें जितने भी टॉप लेवल के बढ़िया लेवल के क्वेश्चन बन सकते हैं ना, वो सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं हम टॉपिक वाइज डिस्कस कर रहे हैं। ऐसे क्वेश्चन जिनको अटेम्प्ट करने में स्टूडेंट्स को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। कुछ नए पैटर्न के क्वेश्चन भी हैं, मतलब इन पूरे का पूरा सभी क्वेश्चन का बढ़िया लेवल के क्वेश्चन का जो निचोड़ है हम इस सीरीज़ के अंदर रखने जा रहे हैं, वो भी topic wise topic wise with best explanation. तो जितना हो सके अगर आपको ये सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो बाकियों के साथ ज़रूर शेयर कर देना। ओके, तो पेन और पेपर रेडी रखिएगा। इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप ये first time counting of figure के क्वेश्चन देख रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यूट्यूब पे एक वीडियो अवेलेबल है मेरी काउंटिंग ऑफ फिगर्स की, पाँच घंटे की, चार घंटे, चार साढ़े चार घंटे की वीडियो होगी वो। उसमें सारे के सारे कंसेप्ट्स जो हैं एक बार आप गो थ्रू कर लीजिए, चाहे उसे डबल स्पीड के साथ देख लीजिए, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन ऐसे आने वाले हैं आगे चल के जिसमें वो ट्रिक्स यूज़ होंगी। और मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं आगे बढ़ने से पहले कि काउंटिंग ऑफ फिगर के हर एक क्वेश्चन का कभी भी शॉर्टकट नहीं होता। काफ़ी स्टूडेंट्स जो हैं वो डिमांड करते हैं कि आपकी बुक्स में जितने, आपकी बुक के अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं उसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन दी गई है, ट्रिक्स नहीं दी गई। तो भाई मैंने तो अपनी बुक्स में 200 क्वेश्चन डाले हैं, अब 200 क्वेश्चन की 200 ट्रिक्स बनाने बैठूं, ऐसा नहीं है। किसी भी क्वेश्चन का, हर एक क्वेश्चन का शॉर्टकट नहीं होता। हाँ, कुछ एक फिगर ऐसे आती हैं जैसे आपको ट्रायंगल काउंट करने के लिए दे दिए, स्क्वेयर्स काउंट आउट कर, काउंट करने के लिए दे दिए, तो उसमें कुछ एंटिटीज़ या कुछ ऐसी फिगर्स इम्बेड होती हैं, अंतर्निहित होती हैं, जिनको आप डायरेक्टली फिगर आउट करके उनका फिगर डायरेक्ट आंसर कंक्लूड कर सकते हो। तो टाइम सेविंग अप्रोच होती है, उसके लिए आपको उन बेसिक एंटिटीज़ का आइडिया होना ज़रूरी है। तो अगर आप एंटिटीज़ की ट्रिक्स सीखना चाहते हो तो ये वीडियो है आपके लिए, इसे जल्दी से डबल स्पीड के साथ गो थ्रू कर लो, आपको क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। ओके, क्योंकि जो ये वीडियो है इसमें मैंने कंसेप्ट के साथ साथ ट्रिक्स बता रखी हैं जो आपके माइंड में वन गो में फीड भी हो जाएंगी। टेंशन मत लेना, ध्यान में रहेगा कि हाँ इस पर ये वाली ट्रिप कब अप्लाई हुई, ये वाली ट्रिप कब अप्लाई हो रही है। ठीक है, दिक्कत नहीं आएगी क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन में। ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही ध्यान से सुनेगा। बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको पीडीएफ ढूंढने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है कि जो भी वो सेशन देख रहे हैं यूट्यूब पे उस सेशन की पीडीएफ मिलेगी कहाँ। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो आपकी e1 coaching center की ऐप है इसमें जो यूट्यूब पीडीएफ नाम का एक टैब है, यहाँ जाइए, यहाँ पर डिफरेंट फोल्डर्स बने हुए हैं। जैसे कि ये वीडियो जो है आप देख रहे हैं मई 2023 में, मई 2023 में अपलोड की गई है। तो यहाँ पर ही इसी टैब के अंदर आपको मई 2023 का फोल्डर मिलेगा, उसी फोल्डर में ही आपको इस सेशन की पीडीएफ मिलेगी। क्लियर हो गया? जिस मंथ में वीडियो आई है उसी मंथ के नाम का फोल्डर होगा, उसी फोल्डर में ही आपको उस सेशन की पीडीएफ मिलेगी। क्लियर? तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं हमारे सेशन का क्वेश्चन नंबर वन। तो ब्लैक स्क्रीन यूज़ कर लेता हूँ मैं, स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने, पेन और पेपर रेडी रखिएगा, साथ के साथ इसे सॉल्व करते रहिए, डबल स्पीड के साथ देख लो चाहे। ओके, तो मतलब अकॉर्डिंगली अपने अकॉर्डिंगली मैनेज कर लीजिए स्पीड जिसमें आप कंफर्टेबल हो। सॉल्यूशन ज़रूर देखिएगा किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका है, क्योंकि काम आता है एग्जाम में मेथड, प्रॉपर स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, आपको एक आकृति दी गई है, उसमें आपको नंबर ऑफ ट्रायंगल्स, त्रिभुजों की कुल संख्या ज्ञात करनी है। अब सुनिए ध्यान से, अब यहाँ पर पहले आपको क्या करना होता है, बेसिक एंटिटीज को टारगेट करना है। बेसिक एंटिटीज आपको पता ही है, काफ़ी ट्रिक्स लगती हैं काफ़ी एंटिटीज में। तो कई बार ऐसा भी होगा जैसे कि ये क्वेश्चन हमारे सामने है जिसमें कोई भी ट्रिक्स फॉलो नहीं होंगी, फिर आपको कंसेप्चुअली क्वेश्चन को सॉल्व करना है। कंसेप्चुअली कैसे करेंगे? सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपको फिगर दी जाए काउंट करने के लिए, जैसे यहाँ पर क्या दिया गया है, ट्रायंगल्स काउंट कीजिए, त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो वो आपको क्या है, एग्जैक्ट फिगर जो भी आपको काउंट करने के लिए दी जाएगी उसे आपको स्टेप बाय स्टेप सोल्व करना होगा। जैसे कि स्टेप बाय स्टेप हम ऐसी ट्रायंगल्स देखेंगे, ऐसे सिंगल कंपोनेंट देखेंगे जो ट्रायंगल की शेप प्रोवाइड कर रहे हो। कंपोनेंट क्या हो गया, ये जो फिगर है, ये जो ब्लॉक है, ये भी एक कंपोनेंट है, ये भी एक कंपोनेंट है, ये भी एक कंपोनेंट है। मतलब जितने भी ब्लॉक्स होंगे हम उसे कंपोनेंट का नाम दे देंगे। वो ब्लॉक किसी भी शेप का हो सकता है, ओके, ट्रायंगल की शेप का, स्क्वायर की शेप का, रेक्टेंगल की शेप का, पेंटागन की शेप का, कुड बी एनीथिंग, किसी भी शेप का हो सकता है। तो हम देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं जो ट्रायंगल की शेप क्रिएट कर रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो सिंगल कंपोनेंट की बात करते हैं, पहले एक एक कंपोनेंट को उठाना है, फिर दो दो कंपोनेंट्स को इकट्ठा करके देखना है, कोई ट्रायंगल तो नहीं बनता या स्क्वायर तो नहीं बनता, आगे चल के देखेंगे। फिर तीन कंपोनेंट को इकट्ठा करना है, चार कंपोनेंट को इकट्ठा करना है, एंड सो ऑन। ये सब कुछ मैंने डिटेल में बता रखा है, जो मैंने आपको पिछली वीडियो बताई थी वो यूट्यूब पे देखिए, सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। हाँ, जिसने किया होगा उसको तो पता चल गया होगा कि मैंने क्या स्टेटमेंट कही है अभी। तो सबसे पहले हम सिंगल कंपोनेंट्स को टारगेट करेंगे जो एक ट्रायंगल की शेप क्रिएट कर रहे हैं। तो सिंगल कंपोनेंट में देखिए कितने आ रहे हैं, छः, सात और आठ। तो सिंगल कंपोनेंट ऐसे हैं आठ जो एक ट्रायंगल क्रिएट कर रहे हैं। ओके, अब हम क्या करेंगे, इसके बाद हम ट्रायंगल्स की या इन कंपोनेंट्स की मर्जिंग करेंगे। मतलब हम ऐसे कंपोनेंट्स को इकट्ठा करके देखेंगे, दो कंपोनेंट, तीन कंपोनेंट जो इकट्ठा होकर फिर से एक ट्रायंगल क्रिएट कर रहे हो। अब जैसे कि अगर मैं इन दोनों को इकट्ठा करके देखूं, देखो स्टार्टिंग है, थोड़ा टाइम टेकिंग रहेगा क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो फर्स्ट टाइम मुझसे पढ़ रहे होंगे, तो एक ट्यूनिंग मैच हो जाएगी, इसलिए मैं थोड़ा धीरे धीरे पढ़ाऊंगा स्टार्टिंग में, फिर एकदम से स्पीड हम खींच देंगे। तो अगर मैं इन दोनों कंपोनेंट्स को मर्ज करूं तो देखेंगे कि ट्रायंगल क्रिएट हुआ या नहीं, बिल्कुल नहीं हो रहा। कोई भी दो कंपोनेंट उठा लो, देखो ट्रायंगल क्रिएट हो रहा है या नहीं। तो दो कंपोनेंट को मर्ज करके तो ट्रायंगल नहीं बनाई दे रहा। अगर मैं तीन कंपोनेंट को इकट्ठा करूं, एक दो तीन, यहां से भी ट्रायंगल नहीं बन रहा। ये तीन उठा लो, ये भी नहीं बन रहा, ये तो क्वाड्रिलेटरल बन रहा है, चतुर्भुज। चार कंपोनेंट को इकट्ठा करें, एक दो तीन चार, यहां से भी आपको कोई भी ट्रायंगल नहीं मिल रहा। बट अगर मैं इन चार कंपोनेंट को आपस में इकट्ठा करूं, देखो ये ट्रायंगल क्रिएट हो रहा है एक। तो इस तरह से आपको कंपोनेंट्स को मर्ज करना शुरू करना है, बट स्टेप बाय स्टेप। पहले सिंगल कंपोनेंट्स को टारगेट करो, फिर दो दो कंपोनेंट को मर्ज करके देखो, फिर तीन कंपोनेंट्स को मर्ज करके देखो, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः, जितने भी कंपोनेंट्स आप मर्ज कर सकते हो विद इन दैट फिगर। तो ये कंसेप्चुअली जो है वो क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, और एक्सपेक्टेड यही है कि एग्जाम में अगर आपको क्वेश्चन आया तो वो कंसेप्चुअली ही आपको सॉल्व करना पड़ सकता है। ट्रिक्स के सहारे मत रहना कि हाँ मुझे ट्रिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, उसमें ऐसी फिगर दिखाई देगी, एंटिटी दिखाई देगी जो एम्बेड होगी, जहां से मेरा टाइम सेव हो जाएगा, उसके सहारे बिल्कुल भी मत रहना। अगर आ गया तो वेल एंड गुड, बट फिर भी आपको क्वेश्चन को कंसेप्चुअली सॉल्व करना ही है। बट ट्रिक्स जो हैं या जो एंटिटीज बनी हुई हैं वो कहीं ना कहीं आपका टाइम सेव कर सकती हैं। अब ये मत कहिएगा कि पूरा क्वेश्चन ही ट्रिक के थ्रू ही सॉल्व हो जाए, ऐसा नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। ओके, चलिए जी, तो चलो अगर मैं इन चारों को मर्ज करके देखता हूँ, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुआ। इसी तरह इन चारों को मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल ये भी क्रिएट हो रहा है। तो मतलब कि चार चार कंपोनेंट्स को मर्ज करने पे हमें दो ट्रायंगल्स की फॉर्मेशन और हुई।
तो अभी तक हमें कितने मिल चुके हैं, दस। तो जो आपका आंसर नहीं बन सकता उसे आप एलिमिनेट भी कर दो। उसके बाद देखिए अभी तो हमने चार कंपोनेंट्स को मर्ज कर दिया, अब आगे देखिए कोई और कंपोनेंट मर्ज करने पे ट्रायंगल की फॉर्म दिखती है या नहीं। इन चार के साथ अगर ये पांचवा मिला दे तो ये ट्रायंगल नहीं बनेगा, ये छठा मिला दो तो भी ट्रायंगल नहीं बनेगा। मतलब आप जितने भी कंपोनेंट्स हैं अगर आप उन्हें सारा भी मिला देंगे, सभी को इकट्ठा भी कर देंगे तो भी ट्रायंगल क्रिएट नहीं होगा। इसलिए हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर क्या है, दस। तो कॉन्फिडेंट होके आपको हमेशा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अगर कॉन्फिडेंस नहीं आपको अपने ऊपर, कभी मत सोच के चलिएगा कि आपका वन गो में क्वेश्चन का आंसर जो है वो एक्यूरेट होने वाला है। घबराना नहीं है बिल्कुल भी। अगर कॉन्फिडेंट है तो ऑब्वियस ही बात है अटेम्प्ट करो। अगर कॉन्फिडेंस ही नहीं बन पा रहा, वो कैसे पता चलेगा प्रैक्टिस के दौरान ही, भाई होते ही नहीं है सॉल्व। फिर तो देखो कोई ऑल्टरनेट नहीं है, आपको एग्जाम में एक क्वेश्चन स्किप ही करना है। बस भागो मत, चैलेंजेस को जो है एक्सेप्ट करना सीखो। क्यों नहीं हो रहा, दिक्कत कहाँ आ रही है, वो आपको खुद पता होगा, ठीक है। कहाँ कहाँ किन चीज़ों में आप लैक कर रहे हैं उसको पहचानो, उसको ओवरकम करो, ठीक है। भागना नहीं है चीज़ों से, फ्री के तो नंबर मिलते हैं देखो। चलो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। जी, यहाँ पर भी हमें क्या काउंट करना है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स काउंट करने हैं। तो वही बात आती है, यहाँ पर भी इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, अगर जो एंटिटीज विजिबल हुई तो एंटिटीज को देखेंगे, नहीं तो आगे बढ़ेंगे। चलिए जी शुरू करते हैं। तो सबसे पहला टास्क, वैसे यहाँ पर एंटिटी विजिबल तो है बट कितनी विजिबल है, सिर्फ और सिर्फ एक। ये देखो इस फिगर से हमें कितनी ट्रायंगल्स दिखाई दे रही हैं, तीन। उसके अलावा हमें जो है क्वेश्चन को मैनुअली ही सॉल्व करना पड़ेगा, तो इससे भी क्या ही हो जाएगा। तो वही बात आती है, क्वेश्चन मैनुअली ही सॉल्व करके देखते हैं। तो सबसे पहले बात, सिंगल कंपोनेंट्स में टारगेट करते हैं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने क्रिएट हो रहे हैं। तो देखिए ध्यान से, एक, दो, ये तीन और ये चार। तो सिंगल कंपोनेंट में चार ट्रायंगल्स क्रिएट हुए। अब क्या काम आएगा, हमारी मर्जिंग। अब हम ट्रायंगल्स या कंपोनेंट्स को मर्ज करके देखेंगे, ये चेक करेंगे कि कहीं दो कंपोनेंट मर्ज होके कोई ट्रायंगल की शेप क्रिएट कर रहे हैं या नहीं। कौन से दो ट्रायंगल क्रिएट करें, कंबाइन करें या कंपोनेंट्स मर्ज करें, इन दोनों को इकट्ठा करो। एक ट्रायंगल ये बना, देखो दो कंपोनेंट्स मर्ज किए मैंने, और दो कंपोनेंट्स को मर्ज करें, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हो रहा है, देखो ये भी दो ही कंपोनेंट मर्ज हुए। ध्यान से देखते रहना। और दो कंपोनेंट कौन से हो सकते हैं मर्ज करें तो, एक ये हो सकता है नंबर तीन, और कौन सा हो सकता है ये नंबर चार, ये देखो, ठीक है। तो दो दो कंपोनेंट्स को मर्ज करके हमारे पास कितनी ट्रायंगल्स क्रिएट हुई, चार ट्रायंगल्स क्रिएट हुई। तो दो कंपोनेंट्स मर्ज किए, कितनी हुई, चार ट्रायंगल्स और क्रिएट हुई। अब इसके बाद देखिए दो कंपोनेंट को तो इकट्ठा कर लिया, अब आगे हम देखेंगे कि तीन कंपोनेंट मर्ज होकर ट्रायंगल बन सकता है नहीं, फिर चार बन सकता है नहीं। देखो जब भी क्वेश्चन को सॉल्व करो ना, पैरेलली मैं बार बार कहता हूँ ऑप्शन का रेफरेंस ज़रूर लेके चलो। अभी तक हमें कितने मिल चुके हैं, आठ। अब देखते हैं कोई तीन कंपोनेंट मर्ज होकर ट्रायंगल बनता है नहीं, बिल्कुल बन रहा है। ये देखो इन तीनों को मर्ज कर दो, ये देखो इन तीनों को मर्ज करेंगे, एक ट्रायंगल की फॉर्मेशन यहाँ पर भी हो रही है, ठीक है। और कोई तीन देखो उठाओ, देखो ट्रायंगल बनता ही नहीं, एक दो तीन, इन तीनों को उठाएंगे तो ट्रायंगल नहीं क्रिएट हो रहा, यहाँ से उठाएंगे तो भी ट्रायंगल नहीं क्रिएट हो रहा। मतलब कि तीन कंपोनेंट्स को आपस में मर्ज करके सिर्फ हमें एक ही ट्रायंगल की शेप दिखाई दे रही है। तो अभी तक कितने मिल चुके हैं हमारे पास, नौ ट्रायंगल्स बन चुके हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अब चार कंपोनेंट्स को इकट्ठा करके देखते हैं कौन से चार कंपोनेंट इकट्ठे हो सकते हैं। ये देखिए एक दो तीन और चार, ये देखो ये भी कंपोनेंट है, ये चारों को इकट्ठा करो, ये ट्रायंगल की शेप दे रहा, बड़ा सा ट्रायंगल। यहाँ से भी एक दो तीन और चार, इन चारों ट्रायंगल्स को क्लब करो, ये भी ट्रायंगल की शेप आ रही है। तो मतलब तीन के बाद कितने क्लब हुए हमारे पास, चार क्लब हुए। अगर मैं चारों को क्लब करूंगा तो दो ट्रायंगल्स और दिखाई दे रहे हैं। अगर मैं चार चार कंपोनेंट्स को मर्ज करूंगा तो दो ट्रायंगल की शेप और दिखाई दी। ये देखो एक ये हो गया और दूसरे वाला ये हो गया, ठीक है। तो अभी तक कितने मिल चुके हैं, चार चार आठ दो दस और एक कितना हो गया, ग्यारह। तो हमारा फाइनल आंसर क्या आ गया, सी ऑप्शन, ठीक है। क्योंकि इससे ज़्यादा हम मर्ज करके और ट्रायंगल क्रिएट कर ही नहीं सकते, हम अपर लिमिट तक पहुंच चुके हैं। अगर मैं पांच कंपोनेंट को भी मर्ज करूंगा, कोई भी पांच उठाओगे तो वो प्रॉपरली आपको ट्रायंगल की शेप नहीं प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो कॉन्फिडेंट होकर आंसर मार्क करना है, ठीक है। बस टास्क कंप्लीट करना है आपको, काम अधूरा नहीं छोड़ना। जैसे ये काम अधूरा नहीं छोड़ना, तीन को मर्ज कर लिया फाइनल आंसर दे दिया, चार को मर्ज कर लिया आ गया, आप मर्ज कर ही नहीं रहे हैं, ठीक है। हाँ, ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो ऑप्शन का रेफरेंस लो, और जो आपका ऑप्शन काउंटिंग में आ रहा है और वो नहीं क्रिएट हो रहा ऑप्शन के अंदर, उसे आप एलिमिनेट करते रहो, या उसकी वैल्यू से अगर आप एक्सीड कर चुके हो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। हो गया हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर भी आपको क्या है, ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं, त्रिभुजों की कुल संख्या काउंट करनी है। अब देखो यहाँ पर तो कोई ट्रिक फॉलो हो ही नहीं सकती, फिर भी हाँ हो सकती है, जैसे कि ये हो गए, इसमें तीन बन रहे हैं, इसमें भी तीन बन रहे हैं, इसमें भी तीन बन रहे हैं, इसमें भी तीन बन रहे हैं। बाकी आपको मैनुअली सॉल्व करना है। बताओ अब ये आपको क्या हेल्प करेगा इसमें, तो कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है। हाँ ये बात अलग हो ना कि इसको हमने स्प्लिट कर लिया, इसमें टारगेट कर लिया, फिर हमें मैनुअली भी तो काउंट करना पड़ेगा। ये देखो, तो जहां पर ट्रिक से ज़्यादा काम नहीं दे रही है ना, वहां पर क्वेश्चन को मैनुअली ही सॉल्व करो। तो कंसेप्ट आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ट्रिक्स तो हर कोई इंप्लीमेंट कर ही लेता है, बट हम ये टारगेट करके चल रहे हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन ईजी नहीं आने वाला, मतलब ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा जो ट्रिक के थ्रू ही सॉल्व हो, वो आपको कहीं ना कहीं मैनुअली सॉल्व करना ही पड़ सकता है, ठीक है। चलिए तो सिंगल कंपोनेंट में टारगेट करते हैं, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी है। ये देखिए ध्यान से, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह और सत्रह। तो सिंगल कंपोनेंट्स में विजिबल हो रहा है ना, देखो, तो सिंगल कंपोनेंट में हमारे पास नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी आई, सेवनटीन।
अभी सिर्फ सिंगल कंपोनेंट में बात की है, टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी हुई, 17। अब मर्जिंग करना शुरू कर दो। मर्ज करेंगे कितने, दो से तो बन ही रहा था, हमने वो शेप्स भी देखी थी ना। देखो अब इन दोनों को मर्ज करो, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुआ। <clears throat> इन दोनों को मर्ज करो, देखो जब भी कंपोनेंट्स मर्ज करोगे ना, इस चीज़ का ध्यान रखना, वो दोनों कंपोनेंट्स या तीन कंपोनेंट्स या जितने भी होंगे मर्ज करने जा रहे हो, वो एडजेसेंट होने चाहिए, साथ लग के बैठे होने चाहिए, ठीक है, या वो कॉमन साइड या कॉमन पोर्शन को शेयर करते होने चाहिए। इन दोनों को मर्ज करोगे एक ये बन जाएगा, इन दोनों को मर्ज करोगे एक ये बन जाएगा। तो दो कंपोनेंट्स को मर्ज करके हमारे पास नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने क्रिएट हुए, चार। अब देखो अभी तक कितने मिल चुके हैं, 21 मिल चुके हैं, ठीक है। ऑप्शन एलिमिनेट करना शुरू करो, तो हमारा बी ऑप्शन तो आंसर होगा ही नहीं। इसके बाद देखते हैं क्या कोई भी तीन कंपोनेंट मर्ज होकर ट्रायंगल की शेप दे रहे हैं या नहीं। कोई भी तीन उठा लो, अगर इन तीनों को उठाएं तो ये ट्रायंगल नहीं बन रहा, देखो इन तीनों को उठाएं ये भी नहीं बन रहा, इन तीनों को उठाएं ये भी नहीं बन रहा, ये देखो ये रोम्बस बन जाएगा। इन तीनों को उठाएं ये भी रोम्बस बनेगा। मतलब कोई भी तीन कंपोनेंट मर्ज होके हमें ट्रायंगल क्रिएट करता नहीं दिखाई देगा। अगर मैं चार कंपोनेंट को मर्ज करूं, चार कंपोनेंट कौन से हो सकते हैं? देखो जब भी ट्रायंगल क्रिएट करना है ना, वर्टिसेस को हमेशा प्रायोरिटी भी दे सकते हो। जैसे कि अगर मैं इस वर्टेक्स से उठाना शुरू करूं और ट्रायंगल की शेप बनानी है, ये देखो एक ट्रायंगल की शेप ये बनी जिसमें चार कंपोनेंट्स या पांच कंपोनेंट्स मर्ज हो रहे हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें एक ट्रायंगल ये भी तो क्रिएट हो रहा है, जो हमें डायरेक्टली विजिबल हो रहे हैं सबसे पहले तो उनको भी उठा सकते हो, बस ध्यान रखना है कि वो बाद में जाके रिपीट ना हो जाए। चलो अब 21 के बाद दो ट्रायंगल्स और मिल गई, ऑप्शन कंपेयर करते हैं। अभी तक हमें कितने मिल चुके हैं टोटल 23। देखो मैक्सिमम ऑप्शन ही हमारे पास 23 है, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है अगर मैं इसमें कॉन्फिडेंट हूँ कि मेरे पास 23 ट्रायंगल्स तो बनेंगे ही बनेंगे, तो मतलब जो ऑप्शन में अवेलेबल नहीं है आंसर उसे आप बाहर निकालो। तो ये क्वेश्चन जो है, हमेशा कहता हूँ मैं, हर चैप्टर में ये बात बोलता हूँ, जब भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने बैठो ना, थोड़ा आपको उसका सॉल्यूशन लेंथी लगे तो ऑप्शन का रेफरेंस ज़रूर लो। अकॉर्डिंगली अगर आपका ऑप्शन नहीं मैच हो रहा है तो उस ऑप्शन को एलिमिनेट करते रहो। जैसे कि ये वाला था, 23 तो बनने ही थे, 22 वाला एलिमिनेट, 20 वाला, 21 वाला, सारे एलिमिनेट, बचेगा कौन सा, 23। आगे और ढूंढने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि चारों में से कोई ना कोई तो ऑप्शन आंसर होने वाला है ना, ठीक है जी। चलो क्वेश्चन नंबर 4 पे आते हैं। यहाँ पर भी हमें क्या काउंट करना है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर एंटिटीज सोल्व हो सकती हैं। देखो सिंगल एंटिटी आपकी मल्टीपल टाइम्स यूज हुई है, यहाँ आप एंटिटीज यूज करो। इस एंटिटी को यूज करते हैं और इस एंटिटी में कितनी होती हैं, तीन ट्रायंगल्स, एक दो इकट्ठा कर दिया तो तीन। चलिए यूज करते हैं, ये कितनी है, बेस के ऊपर काउंट कर लो। ये एक बेस है जिसपे ये एंटिटी दिखाई दे रही है, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये देखो प्रॉपर बन रही है ना, ये तीसरी हो गई, तीसरा बेस हो गया, ये चौथा बेस हो गया, ये कंप्लीट बन रहा है, समझ आ रहा है ना। तो ये एंटिटीज अभी तक कितनी हो चुकी हैं, चार। दूसरी तरफ काउंट करें, ये पांच, ये छः और ये सात। ओके, तो मतलब कि हमें यहाँ पर सेवन एंटिटीज, सेवन आइडेंटिकल शेप्स इस तरह की दिखाई दे रही हैं, तो अगर एक में तीन होती हैं तो सात में कितनी हो जाएंगी, इक्कीस। तो ये तो हमने एंटिटीज़ को यूज़ किया अभी तक। अब इसके बाद आती है मर्जिंग। मर्जिंग कैसे करेंगे? अब डिफरेंट एंटिटीज़ को यूज़ करके हम आ, शुरू कर सकते हैं। जैसे कि अभी तक मैंने जो है इस शेप को इंक्लूड नहीं किया, ध्यान से समझना, मैंने इस शेप को इंक्लूड नहीं किया, मैंने सिर्फ इन एंटिटीज़ को टारगेट किया ना, चाहे ये वाली एंटिटी हो चाहे ये वाली हो। तो ध्यान रखना है जब भी आप किन्हीं भी एंटिटीज़ को, ट्रिक्स को यूज़ करते हो ना, तो ध्यान रखिएगा कौन सी फिगर काउंट की है कौन सी फिगर काउंट नहीं की। अब इसका रेफरेंस लेके चलते हैं। एक ट्रायंगल तो ये हो गई नंबर वन। अब इसी को इन वाली और इस वाली फिगर के साथ मर्ज करके देखते हैं कोई ट्रायंगल क्रिएट कर पाता है या नहीं। एक तो ये होगी, अगर मैं इसे इनके साथ मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल ये बनता दिखाई दे रहा है, देखो बड़ा सा आपके सामने ही है, एक ट्रायंगल ये बनता दिखाई दे रहा है, ठीक है। अगर मैं इसी शेप को इस वाले पार्ट के साथ क्लब करूं तो एक ट्रायंगल आपको ये भी बनती दिखाई दे रही है। मतलब जो ये अलग बैठा हुआ हिस्सा था, कंपोनेंट था ट्रायंगल की शेप में, ये तीन ट्रायंगल ओवरऑल क्रिएट कर रहा है। एक तो वो अकेला खुद हो गया, दूसरी इस वाली शेप के साथ ट्रायंगल बन रहा है, तीसरा इस वाली शेप के साथ ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। तो यहां से हमें तीन ट्रायंगल्स की फॉर्मेशन और प्रोवाइड हुई। चलो हमने इसे जो है इसके साथ भी क्लब करके देख लिया, इसके साथ भी क्लब करके देख लिया। फिर आप क्या है, सारी की सारी शेप को अगर इकट्ठा करके देखें तो चेक करो कोई और ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई देता है नहीं। देखो अभी तक हमें चौबीस मिल चुके हैं, ऑप्शन जो है चौबीस भी है, चौबीस से ऊपर भी है। इसके अलावा देखते हैं कोई और ट्रायंगल क्रिएट होता हुआ विजिबल हो भी रहा है या नहीं। ध्यान से देखते हैं, क्रॉस चेक करना पड़ेगा हमेशा। हाँ, बट यहाँ पर देखें तो चार बन रही थी, हमने इसको मर्ज किया अगर तो, क्योंकि इसके अलावा तो और कोई बन नहीं रही। हमने कौन कौन सी देखी थी, ध्यान से देखिएगा। एक ये बन रही है, ओके, इसको इसके साथ क्लब किया तो ये नंबर दो हो गई। तो इसको जब इसके साथ क्लब करेंगे, ध्यान से देखिएगा, तो चार क्रिएट हो रही थी, दो तो ये हो गई, तीसरी कौन सी है, तीसरी ये हो गई, और चौथी ट्रायंगल ये हो गई, ठीक है। तो इसमें एक और जुड़ेगी क्योंकि चार बन रही हैं इसी की क्लबिंग में आके। तो अब कितना हमारे पास फाइनल आंसर आ रहा है, पच्चीस जो है हमारा फाइनल आंसर हुआ। क्योंकि इसके अलावा कोई भी शेप उठा लो आप, चाहे इसको उठा लो इसको उठा लो, मर्ज करोगे और ट्रायंगल्स क्रिएट नहीं हो पा रहे हैं। ओके, चलो इसलिए हमारा आंसर आ गया ए ऑप्शन। चलिए जी, तो पहले खुद सॉल्व करके देखना, दिक्कत आए तो सॉल्यूशन के ऊपर आना। आंसर की तो आपको मिल ही जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ आपको पता ही है, ऐप डाउनलोड करो, यूट्यूब पीडीएफ का वहाँ पर टैब मिलेगा, वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। चलो जी, यहाँ पर भी क्वेश्चन में क्या है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स ही काउंट कर रहे हैं।
आते हैं। तो एंटिटीज़ यूज़ हो सकती हैं। देखो एक सिंगल एंटिटी ये यूज़ हुई, तीन ट्रायंगल तो ये बन गई, तीन और तीन कितनी हो गई छः, छः और तीन कितनी हो गई नौ, ठीक है जी। इस नौ के बाद तीन ये हो गई बारह, बारह और तीन कितनी हो गई पंद्रह, ठीक है। तो सिमिलर एंटिटीज़ हमें पांच अवेलेबल हुई, एक में तीन होती हैं तो पांच में कितनी हो गई पंद्रह। अब इसके बाद आप बात करते हैं, देखो यहाँ से हमारा टाइम सेव हो रहा है। इसके बाद का जो प्रोसीजर है वो आपको मैनुअली ही करना पड़ेगा। अब जैसे अलग से अगर हम बात करें तो एक ट्रायंगल ये विजिबल हो रही है, देखो पंद्रह और एक कितने हो गए सोलह, ठीक है जी। एक ट्रायंगल ये विजिबल हो गई। इसके बाद यहाँ इन शेप्स से तो कोई ट्रायंगल क्रिएट होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, बट एक ट्रायंगल ये भी विजिबल हो रही है। देखो सिंगल कंपोनेंट में एक ये है तो एक ये है, तो इसे मैं दो कर रहा हूँ डायरेक्टली, एक एक नहीं काउंट कर रहा हूँ, डायरेक्टली दो ही काउंट कर रहा हूँ। इसके बाद हम मर्ज करना शुरू कर देंगे। पहले तो इस कंपोनेंट को बाकियों के साथ क्लब करके देखो कि वो ट्रायंगल की शेप दे रहा है या नहीं। ये किसी के साथ भी ट्रायंगल क्रिएट करता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। अगर मैं इस वाले पोर्शन और इस वाले पोर्शन को आपस में मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल ये बनी, ये देखो। अगर मैं इस वाले और इस वाले पोर्शन को मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल मुझे ये भी बनती दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर हमारे पास मर्जिंग के अंदर डिफरेंट फिगर्स को मर्ज करने पे दो ट्रायंगल्स जो हैं और विजिबल हो गई, तो दो और ऐड ऑन कर दो, तो पंद्रह और चार कितने हो गए उन्नीस, आपका सी ऑप्शन एलिमिनेट। फिर भी आप डायरेक्टली गो थ्रू कर सकते हैं, कहीं ना कहीं कोई और तो नहीं मर्ज हो रही, क्योंकि जितने भी आपने काउंट कर लिया आपके माइंड में वो रिटेन होगा कि इसे काउंट कर लिया है, बट ध्यान दीजिएगा उसे रिकाउंट भी मत कर लेना। इन शेप्स को अगर मैं बात करूं, चाहे आप किसी भी के साथ भी क्लब करो, तो और फर्दर आपको ट्रायंगल्स क्रिएट होता हुआ नहीं दिखेगा, इसलिए हमारा फाइनल आंसर कितना आ गया, option A, that is nineteen triangle. समझ आ गई बात? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अभी इस फिगर के अंदर हमें वर्ग ज्ञात करने हैं, how many squares are there. तो स्क्वेयर्स की अगर बात हो रही है तो आपको इस एंटिटी के बारे में तो पूरा आइडिया होना चाहिए कि एक विंडो एक खिड़की की शेप देता है ये। तो एक विंडो के अंदर हमारे पास नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी होती हैं, पाँच। तो इन विंडोज़ को टारगेट कर लो। चलो एक विंडो तो ये दिखाई दे रही है, पाँच तो हो गई ये, ये देखो विजिबल हुआ। एक विंडो ये दिखाई दे रही है, ठीक है, पाँच और पाँच कितने हो गए दस। एक ये है, ये ग्यारह और एक ये है, बारह हो गई। समझ में आ गया इतना, ठीक है। चलो पाँच और पाँच दस, एक ग्यारह और एक कितना हो गया बारह। इसके बाद बात करते हैं बारह के बाद और कितने स्क्वेयर्स जो हैं यहाँ पर हमें मिल सकते हैं। अगर हम इन बारह के बाद बात करें तो ध्यान दीजिए, एक स्क्वायर जो है यहाँ पर बन रहा है वर्ग, ओके, एक वर्ग जो है वो सारी की सारी शेप्स को क्रिएट करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दो स्क्वायर्स की शेप जो है हमें यहाँ पर और विजिबल हो रही है। अब 12 और 2 कितने हो गए, 14। तो आपका A option eliminate, C option eliminate, but option हमारे पास 16 भी है, तो ट्राई करके देख सकते हो आप कि हमारे पास कुछ और विजिबल हो रहा है इनके अलावा, क्योंकि देखिए टास्क हमने अभी तक वैसे देखा जाए तो कंप्लीट कर लिया है। चार सेक्शंस थे, हमने चारों सेक्शंस को इंडिविजुअली सॉल्व करके देखा। इसमें पाँच, ये छठा, ये सात, सात और पाँच कितने हो गए, बारह। फिर हमने क्लबिंग भी कर दी। क्लब करने पे हमारे पास चारों को क्लब करने पे एक स्क्वायर शेप में दिखाई दे रही थी। एक तो ये वाला स्क्वायर दिखाई दे रहा था वर्ग, और एक ये वाला वर्ग। तो टास्क पूरा हो गया। इसके अलावा मर्जिंग और क्या ही करोगे आप, ठीक है। कॉन्फिडेंट हो डायरेक्टली डी ऑप्शन मार्क कर देना। अगर हल्का सा भी डाउट आए स्किप कर सकते हो। हाँ, अगर आप फिफ्टी फिफ्टी चांसेस लेना चाहते हो तो बी और डी में से कोई भी ऑप्ट कर लो। मतलब जहां पर आपको लगे कि हाँ यार मेरा ये आंसर हो सकता है, जहां पॉजिटिव वाइब्स आए ना कि नहीं ये वाला ऑप्शन आंसर हो सकता है, आप उसे मार्क कर सकते हो। मतलब अगर एटी ट्वेंटी का डाउट आ रहा है तो एटी परसेंट चांसेस हैं डी ऑप्शन होगा, ट्वेंटी परसेंट है बी, फिर आप रिस्क ले सकते हो। सेवेंटी थर्टी पे भी रिस्क ले सकते हो, फिफ्टी फिफ्टी पे मत लेना, ठीक है, क्योंकि मार्क्स से ज़्यादा आपकी एक्यूरेसी काउंट होगी। एक क्वेश्चन तो गलत होगा ही होगा, वो वन फोर्थ भी ले जाएगा। Tier टू में बात करें तो वन थर्ड मार्क्स भी ले जाएगा आपके, ठीक है। फिर रैंक देखो झट से नीचे आएगा एक क्वेश्चन गलत होते ही। तो क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, वही अटेम्प्ट करो जो आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ पता हो, कॉन्फिडेंट हो कि मेरा आंसर यही होने वाला है, इसके अलावा नहीं। चलो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। यहाँ पर भी आपको क्या करने हैं, स्क्वायर्स ही काउंट करने हैं। तो वही बात आती है, शेप्स को अलग अलग फिगर आउट कर लो। एक तो ये शेप बन रही है, इसमें कितने हो गए, पाँच। ये देखो विजिबल हो रहा होगा। अगर पाँच यहाँ पर हैं तो पाँच यहाँ पर भी हैं। अभी हम अलग अलग फिगर्स को टारगेट कर रहे हैं। पाँच है और पाँच कितने हो गए, दस। एक ये हो गया और एक ये हो गया, तो कितने हो गए अभी तक के, बारह। तो बारह स्क्वेयर्स, बारह वर्ग तो जो है हमें यहाँ पर अवेलेबल हो चुके हैं, ठीक है। चलो इसके बाद बात करते हैं। अब इनकी मर्जिंग शुरू कर दो। मर्जिंग शुरू करेंगे तो वही बात है पिछले क्वेश्चन की तरह ही, सॉरी बारह तो मिल चुके थे। मर्जिंग अगर शुरू करेंगे, इन दोनों को मर्ज करो फिर स्क्वायर नहीं मिलेगा, इन दोनों को मर्ज करो तो भी नहीं बनेगा, रेक्टेंगल बन जाएगा आयत, इन दोनों को, इन दोनों को नहीं मिलेगा। फिर जब हम चारों शेप्स को मर्ज कर देंगे तो एक स्क्वायर हमें यहाँ पर अवेलेबल है और एक बड़े वाला स्क्वायर जो बाहर वाला है सभी के सभी फिगर्स को क्लब करके एक यहाँ अवेलेबल है। बारह और दो कितने हो गए, चौदह जो है हमारा फाइनल आंसर। अब डायरेक्टली चौदह पे क्यों किया मैंने यहाँ पर क्लिक, क्योंकि मैं सारी की सारी शेप्स को इकट्ठा कर चुका हूँ। इसके अलावा मेरे पास कोई और कंपोनेंट्स अवेलेबल नहीं है कि जिन्हें मैं यूज़ करके या मर्ज करके बाकियों के साथ और स्क्वायर क्रिएट करवा सकूँ, ठीक है। तो ये मेरा जो है एक्सट्रीम लिमिट वाला फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट्थ, यहाँ पर हमें काउंट करने हैं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हैं, त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए, नंबर ऑफ ट्रायंगल। चलो जी आते हैं इसके ऊपर। अब देखो यहाँ पर वही बात आती है, दो तरह से आप ट्रिक्स को यूज़ कर सकते हो। कौन सी ट्रिक यूज़ होगी? ये वाली एंटिटी दो तरह से कर सकते हो। कैसे, ये मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है सीजीएल Tier 1 में आया हुआ क्वेश्चन है 6 जून 2018 का, शिफ्ट 2 का, और ये आंसर की में गलत लग के आया था इसका आंसर, ठीक है, क्योंकि मुझे भी आंसर की के साथ मैच करना पड़ा, वो तो सॉल्यूशन ही गलत दिया हुआ है कुछ एक वेबसाइट के ऊपर। तो, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिएगा। तो ये जो आपको एंटिटी है दो अवेलेबल है, 3 और 3 कितने हो गए 6, और 2 कितने हो गए 8। चाहे आप इसे ऐसे यूज़ कर लो, ये एंटिटी आपको ऐसे भी दिखाई दे रही है, देखो ये देखो 3 ये हो गए, 3 ये हो गए, 6 और 2 कितने हो गए 8। That's up to you. अगर आपको इन एंटिटीज़ को यूटिलाइज करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करके देखना था तो ठीक है। चलो इसके अलावा आते हैं। अब ध्यान दीजिए इस चीज़ का कि हमने इस वाली शेप को अलग से टारगेट कर लिया जिसमें कि हमने दो एंटिटीज़ क्रिएट की, एक ये वाली और एक ये वाली, दो तो ये हो गई थी, मैं इसी का ही रेफरेंस लेके चल रहा हूँ। इसके अलावा अब हम क्या करेंगे, मर्जिंग करना शुरू कर देते हैं। चलो मर्ज करके अगर हम देखें तो जो डायरेक्टली पहले ही विजिबल हो रहा है सबसे पहले आप उसे उठा सकते हो। अगर मैं इनको इसके साथ मर्ज करके देखूं तो ये देखो एक ट्रायंगल ये बनती दिखाई दे रही है। इस वाले पोर्शन को अगर इसके साथ मर्ज करके देखूं तो एक ट्रायंगल मुझे ये विजिबल हो रही है। इसको तो अलग से हैंडल कर लिया था, इसमें मिले थे हमें कितने, 3 और 3 6, 2 कितने हो गए थे 8। अभी इसको अलग से देखा, इसको अलग से देखा, इसको भी अलग से देखा। अभी इन दोनों को मर्ज किया और इन दोनों को मर्ज किया तो दो ट्रायंगल की शेप और अवेलेबल हुई। ठीक है, फिर से बता रहा हूं मैं, पहले मैंने इस वाले पोर्शन को इसके साथ मर्ज करके देखा, इस वाले पोर्शन को इसके साथ, पहले इन्हें अलग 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 देखा था, इसमें 3 थे, इसमें 3 थे, 6 और 2 कितने हो गए 8। मतलब मैं पूरी शेप को डिवाइड करने वाला हूँ, ब्रेक करने वाला हूँ, जहाँ से एंटिटीज मुझे इजीली विजुअलाइज हों। ये 3, ये 6, 7 और 1 8। फिर मैं इस शेप को मर्ज करता तो एक ट्रायंगल ये क्रिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ मर्ज करता तो एक ट्रायंगल और क्रिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर मैं इन दोनों को पोर्शन को मर्ज कर दूं तो एक बड़ी वाली ट्रायंगल भी तो बन रही है, देखो। ठीक है जी, चलो एक और ट्रायंगल बन गई। अगर मैं सारे के सारे मर्ज कर दूं तो और कोई शेप नहीं दिखाई दे रही ट्रायंगल्स की, तो यही हमारा फाइनल आंसर है। 8 और 2 10 और 1 कितना हो गया 11। ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर हो गया। ठीक है, इसके अलावा कोई भी ट्रायंगल मर्ज करके या कंपोनेंट्स मर्ज करके हमें अवेलेबल नहीं हो रही शेप ट्रायंगल की बेसिकली। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। चलो।
यहाँ पर भी ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं, तो वही बात आती है, अगर आप ट्रिक्स यूज़ कर सकते हो, ट्रिक भी एक में ही यूज़ होगी, ये देखो सिर्फ इसी में तीन, इसके अलावा ट्रिक नहीं यूज़ हो रही, तो बेहतर है मैनुअली ही कर लो। तो पहले सिंगल कंपोनेंट में काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। तो सिंगल कंपोनेंट्स में ट्रायंगल्स की शेप कितनी आ रही है हमारे पास, नौ। अब करते हैं मर्जिंग, दो दो को क्लब करना शुरू करो। दो को क्लब करने पे एक ट्रायंगल तो यही देखते ही मिल रहा था, एक, इसके अलावा ये नंबर दो हो गया, इसके अलावा ये नंबर तीन, ठीक है। चलो, तो दो को क्लब करने पे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी क्रिएट हुई, तीन। अब तीन तीन ट्रायंगल्स को क्लब करना शुरू करेंगे या तीन तीन कंपोनेंट्स को क्लब करना शुरू करेंगे। ये नहीं कि ट्रायंगल्स को क्लब करना शुरू करेंगे, हम कंपोनेंट्स को क्लब करना शुरू करेंगे। अगर मैं तीन कंपोनेंट को इकट्ठा क्लब करूं, देखो तीन कंपोनेंट को इकट्ठा करने पे एक तो ये ट्रायंगल की शेप आ गई, तीन को इकट्ठा करने पे एक ये ट्रायंगल की शेप आ रही है, तो तीन को मर्ज करने पे हमें दो ट्रायंगल्स और अवेलेबल हो चुके हैं। चलो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हो साथ के साथ ही। अभी तक कितने मिल चुके हैं, नौ तीन बारह और दो चौदह, बट आगे भी बनेंगे तो चौदह वाला आप डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हो क्योंकि अभी शेप्स दिखाई दे रही हैं हमें। अगर मैं चार को मर्ज करना शुरू करूँ, ये देखो ये चार कंपोनेंट्स आ रहे हैं, काउंट कर लो, एक दो तीन और चार, चार कंपोनेंट्स आए। अगर ध्यान दें तो ये भी तो चार कंपोनेंट्स आ रहे हैं, ये देखो एक दो तीन और चार, तो चार कंपोनेंट्स को मर्ज करने पे हमें दो ट्रायंगल्स और दिखाई दिए। इसके अलावा बात करते हैं, इनके अलावा बात करते हैं, समझ आ रहा है ना? देखो जहां कहीं भी डाउट है रिवाइंड करके ज़रूर देख लेना। इसके अलावा अगर हम यही पोर्शन उठा रहे थे तो इसी वर्टिसेस से दो ट्रायंगल्स की शेप हमें और भी दिखाई दे रही है। एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुआ, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुआ, दो और आगे देखो, नौ तीन बारह और छः कितना हो गया, अठारह जो है हमारा फाइनल आंसर। क्योंकि इसके अलावा ये वाला तो किसी के साथ भी मर्ज कर लो, बाहर वाली बैठी शेप्स इनको किसी के साथ भी मर्ज करो, इनके साथ कोई भी ट्रायंगल क्रिएट होता हुआ नहीं विजिबल। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। इसमें भी त्रिभुज ही निकालने हैं, कितने हैं तो देखिए कोई ट्रिक फॉलो हो सकती है? नहीं, कोई एंटिटी नहीं यूज हो रही। चलो बात करते हैं, देखो ध्यान से। तो पहले मैं ये वाला पोर्शन टारगेट कर लेता हूँ। देखो एक, ये दो, ये तीन और ये चार। समझ आ गई बात? मैंने इस वाली फिगर में ही निकाल लिए, चार ट्रायंगल्स बन रहे हैं। ठीक है, ये पांचवा और ये छठा छोटे वाला, दो और बन गए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहाँ तक।
रिपीट कर देता हूँ कहते हो तो, एक ये है, एक ये है, दो, इसके अलावा ये तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी और ये छठी ट्रायंगल। ठीक है, छः हो गए। इसके अलावा देखिए एक ट्रायंगल की शेप आपको यहाँ दिखाई दे रही है, एक ट्रायंगल की शेप आपको यहाँ दिखाई दे रही है। ठीक है, कितने और बन गए? दो और बन गए, दो और बन गए। डी ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। और देखिए, चलिए और ट्रायंगल्स देखते हैं क्रिएट हो पा रहे हैं या नहीं। मैक्सिमम लिमिट तक मोस्ट प्रोबेबली हम देखा जाए तो पहुंच चुके हैं वैसे, बट स्टिल एक बार फिर से नज़र मार लेते हैं। एक तो ये था, ये नंबर दो, ये तीन और ये चार। ठीक है, अब और भी बन रही हैं, ध्यान से देखिएगा। एक ट्रायंगल ये बनती दिखाई दे रही है हमें, एक ट्रायंगल ये बनती हुई दिखाई दे रही है। देखो इसमें ट्रिक नहीं यूज़ हुई है, ये मैनुअली ही क्वेश्चन सॉल्व किया जा रहा है। ठीक है, तो दो ट्रायंगल्स और क्रिएट हो गई हैं, इसलिए हमारा फाइनल आंसर क्या हुआ, दस। इसके अलावा कुछ और विजिबल नहीं हो पा रहा। ठीक है, चाहे जितना मर्जी जोर लगा लो, इसके अलावा कोई और ट्रायंगल की शेप नहीं विजिबल है। नेक्स्ट इलेवेंथ, त्रिभुज निकालने हैं इसमें भी। चलिए काउंट करते हैं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स। तो सबसे पहले तो हाँ ट्रिक यूज़ कर सकते हो। देखो इस वाले सेक्शन की बात करें और यही सेम एंटिटी आपको यहाँ पर भी अवेलेबल है। तो कैसे काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। छः का डबल कितना हो गया, बारह। डबल क्यों किया, क्योंकि इस शेप में नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने हैं, दो। इसकी ट्रिक मैंने आपको बता रखी है, वो जो स्टार्टिंग में बताई थी ना, इंट्रो वीडियो बताई थी जिसमें आप कंसेप्ट क्लियर कर सकते हो अपने, उसमें मैंने ये सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर यही शेप में बारह आ रहे हैं तो ये भी तो आइडेंटिकल शेप ही है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छः का डबल कितना हो गया, बारह। मतलब मैंने इस पूरी फिगर को दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दिया, बारह इस वाली में है, बारह उस वाली में है, तो टोटल अभी कितने हो गए हमारे पास, चौबीस। उम्मीद करता हूँ यहाँ पर तो आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद हम शुरू करेंगे क्लबिंग, फिगर्स को आपस में मर्ज करना हम शुरू कर देंगे। ठीक है, कैसे, अगर मैं इन दोनों शेप्स को आपस में मर्ज करके देखूं, ध्यान से देखिएगा कौन कौन सी ट्रायंगल्स और क्रिएट हो रही हैं। चलो आते हैं इसी। एक तो हमारे पास ये ट्रायंगल बनी, ये देखो नंबर वन, समझ आ गया। अब यही शेप में हमारे पास एक और ट्रायंगल बनी है नंबर टू।
समझ आया? एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुई, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुई, तो कितनी हो गई अभी तक की? दो। चौबीस और दो कितनी हो गई? छब्बीस। ऑप्शन एलिमिनेट हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, सी ऑप्शन तो बाहर निकालो। उसके बाद देखिए इन्हीं को ही मर्ज करते जाएंगे क्योंकि दो ही डिफरेंट फिगर्स हमारे पास, सॉरी आइडेंटिकल फिगर्स अवेलेबल हैं। तो एक तो ये बन गया और एक ये बन गया। इसके अलावा यहाँ से यहाँ तक एक बड़ी ट्रायंगल लेंथ में यहाँ पर अवेलेबल है और इसी शेप में एक और हमें ट्रायंगल यहाँ पर भी अवेलेबल है। दो और क्रिएट हो चुकी हैं, कितनी होगी? चार। चौबीस आठ चार कितनी होगी? अट्ठाईस। क्या अट्ठाईस ऑप्शन अवेलेबल है? बिल्कुल नहीं, या तो उनतीस है या तो इकतीस, ठीक है। बट अगर मैं इन दोनों को फिर से मर्ज करके देखूं तो दो ट्रायंगल्स को मर्ज करने पे या दोनों फिगर्स को मर्ज करने पे एक बड़ी ट्रायंगल ये भी तो अवेलेबल है। अट्ठाईस पहले थे, एक और आ गए उनतीस, बाकी नहीं हो रहा, एक्सट्रीम लिमिट तक पहुंच चुके हैं। सब कुछ करके देख लिया ना, पार्ट्स में डिवाइड भी करके देख लिया, कुछ और क्रिएट हो ही नहीं रहा। तो यहाँ पर हमारा फाइनल आंसर कितना है? ट्वेंटी नाइन। इस तरह के दो ऑप्शंस अगर आ जाए ना तो उन्हें कंपेयर करना थोड़ा आसान रह जाता है क्योंकि आप एक्सट्रीम लिमिट तक पहुंच चुके होंगे। उसके बाद आपको कुछ भी विजिबल ही नहीं होगी शेप, चाहे वो ट्रायंगल की है स्क्वायर की है, तो वहाँ पर आप कॉन्फिडेंट होकर अपना आंसर मार्क कर सकते हो डायरेक्टली। Got it? चलो बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। रेक्टेंगल्स काउंट करने हैं, आयतों की संख्या कितनी है। तो वही बात आती है, इन इसका भी इस शेप में कोई शॉर्टकट नहीं है। सिंगल कंपोनेंट में बात करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। तो सिंगल कंपोनेंट्स में हमारे पर आय, हमारे पास आयतों की संख्या कितनी हो गई? बारह। अब क्या है, हम दो को मर्ज करना शुरू कर देंगे, दो रेक्टेंगल्स को इकट्ठा करना शुरू करो। ये देखो, इन दोनों को इकट्ठा करो, एक ये बन गया, ये नंबर दो, उसके बाद ये नंबर तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः और ये सात, सात और एक आठ, आठ और एक कितना हो गया? नौ। तो दो कंपोनेंट्स को मर्ज करने पे कितना कितना होता था? बारह सिंगल वाले हो गए थे, नौ दो दो कंपोनेंट्स को मर्ज करके हो गए थे। तो अभी तक हमारे पास कितने क्रिएट हो चुके हैं? इक्कीस। ऑप्शन सारे थर्टी से ऊपर हैं। देखो ऑप्शंस जो हैं वो सारे के सारे क्या हैं, तीस से ऊपर ही बन रहे हैं। अब हम तीन कंपोनेंट्स को इकट्ठा करके देखेंगे। अगर मैं तीन कंपोनेंट इकट्ठा उठाऊं, ये देखो एक दो तीन, इन तीनों से एक रेक्टेंगल क्रिएट हो रहा है। एक दो तीन, इन तीनों से एक रेक्टेंगल क्रिएट हो रहा है, ये देखो इन तीनों से। फिर एक दो तीन, ऊपर वाला छोड़ो नीचे वाला पकड़ लो, इन तीनों से एक रेक्टेंगल क्रिएट हो गया। फिर ऊपर वाला छोड़ दो, एक दो तीन, अगले तीन उठा लिए तो इन तीनों से एक रेक्टेंगल बना और इन तीनों से एक रेक्टेंगल बना। ठीक है, एक ये बना था, ये चौथा, ये पांचवा, छठा, सातवां और ये भी एक रेक्टेंगल बना तीनों से। तो कितने हो गए अभी तक के? आठ। समझ में आया कैसे काउंट किए? तो तीन कंपोनेंट्स को आपस में मर्ज करने पे हमारे पास टोटल नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स कितने बने अभी?
सॉरी छः, नोट आठ, एक दो तीन चार पाँच और छः बने, आठ नहीं है। अभी हमने तीन को मर्ज किया, इधर दो को मर्ज किया, ये सिंगल वाले थे। चलो इसके बाद आते हैं, कहीं भी कंफ्यूजन हो पहले भी बोला मैंने, रिवाइंड करके ज़रूर देख लेना। चलो अब चार को मर्ज करते हैं। चार को मर्ज करें, ये पहले चार उठा लो, एक रेक्टेंगल ये बन गया। यहाँ से यहाँ चार उठा लो, एक रेक्टेंगल ये बन गया। यहाँ से यहाँ चार उठा लो, एक रेक्टेंगल ये बन गया। तो चार कंपोनेंट्स को मर्ज करने पे हमारे पास तीन रेक्टेंगल और बने। ठीक है, चलो अब पाँच को क्लब कर लेते हैं। पाँच कौन से, ये देखो एक दो तीन चार पाँच, इसको मत भूलना, ये ध्यान से देख लेना कि ये वाला जो साइड में बैठा पोर्शन है बाकी फिगर के साथ मर्ज हो गए, रेक्टेंगल क्रिएट या रिक्वायर्ड फिगर को क्रिएट कर रहा है या नहीं। अब ये पांच की शेप को आपस में या पांच कंपोनेंट्स को इकट्ठा करके एक रेक्टेंगल क्रिएट कर रहे थे, तो एक तो ये हो गया, ये पांच आपस में मिला दो, एक ये हो गया, ये पांच आपस में मिला दो, एक ये हो गया, और ये पांच आपस में मिला दो, एक ये हो गया। ठीक है, तो पांच को मर्ज करने पे हमारे पास कितने बने और चार रेक्टेंगल और क्रिएट हो गए। तो देखो बारह और नौ इक्कीस और नौ कितने हो गए, तीस और चार चौंतीस तो बनेंगे ही बनेंगे। चौंतीस में तो हम कॉन्फिडेंट हैं ही हैं, इतने तो बनेंगे ही बनेंगे। अब इसके अलावा चलो पांच कंपोनेंट मतलब साइड वाला पोर्शन जो कंप्लीटली था उसको तो कंसीडर कर लिया, बस छः कंपोनेंट्स को मर्ज करने पे एक बड़ी वाली रेक्टेंगल ये बन रही है। तो फाइनल आंसर कितना आ गया, थर्टी फाइव। चौंतीस तो हो ही चुके थे, पैंतीसवें की बात थी, या चौंतीस में होगा आंसर या तो पैंतीसवें में होगा। तो अगर मैं ये पूरी की पूरी लाइन को इकट्ठा कर दूं, एक आयत और क्रिएट हो रहा है। Got it? चलो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। यहाँ पर भी हमें क्या काउंट करना है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं, त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करनी है। चलो जी, इसमें ट्रिक फॉलो हो सकती है अगर करना चाहें तो कर ही लेते हैं। देखो ऐसे मत करना क्वेश्चन को सोल्व, हालांकि आपने इस एंटिटी को ध्यान में रखा हुआ होगा, एक दो तीन चार, चार का डबल आठ, तो ये आठ तो इसमें आ गए। इसको कैसे हैंडल करोगे, तो जब इसके साथ मर्ज करने लगोगे ना इस शेप को, रिकाउंट होने के चांसेस हैं। तो मैं आपको ब्रेक करने का तरीका बता देता हूं ताकि ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। ये अलग से रख दो, इस पोर्शन को अलग से रखो, बीच वाला पोर्शन अलग से, रिकाउंटिंग में दिक्कत ना आए। अगर रिकाउंट कर लिया ना आपने किसी को भी, आंसर तो टोटली रॉन्ग हो गया। तो इस शेप में होते हैं तीन, तीन और तीन छः, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। तो उम्मीद करता हूँ इस बारह में तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं आनी चाहिए। ठीक है, बारह में तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं आनी चाहिए। अब इसके बाद हम मर्जिंग करना शुरू करेंगे। ठीक है, पहले तो इस बीच वाले पोर्शन को ही ख़त्म करो, इनका किस्सा बीच वाले पोर्शन को ख़त्म करेंगे इनका किस्सा, तो एक ये बन जाएगा, ये दो, ये तीन, ये चार। समझ आ गया? चार ये बन गई। इसके अलावा इन चार के अलावा इन दोनों को इकट्ठा करने पे दो और बन रही हैं। कौन कौन सी? ये पांचवी और ये छठी, बड़े वाली। ठीक है, तो छः और बन गए। मतलब बीच वाले सेक्शन में ही आपको छः ट्रायंगल्स और बनती दिखाई दी। चाहो तो रिपीट कर देता हूँ। देखो पहले तो इसी में ही देखो, एक ये बन गई, ये नंबर दो, ध्यान से विजुअलाइज करना, तीन, ये चार और ये बड़े वाली पाँच और ये वाली कितनी हो गई छः। तो इस वाली शेप में टोटल ओवरऑल देखा जाए तो बारह ट्रायंगल मिल चुकी हैं। छः ये वाली मर्ज करने पे एक सिंग, छः सिंगल कंपोनेंट में थी। अब इस शेप को इसके साथ मर्ज करें तो एक ट्रायंगल ये बना, एक ट्रायंगल ये बना। इस शेप को इसके साथ मर्ज करें, एक ट्रायंगल ये बन जाएगा और एक ट्रायंगल ये बन जाएगा। ठीक है, वैसे ये बड़ा है शेप में, यहाँ से यहाँ तक आ रहा है। ठीक है, तो कितने और बन गए? चार और बन गए। तो बारह और छः अठारह और चार कितने हो गए? बाईस जो है हमारा फाइनल आंसर। क्योंकि बाकी शेप सारी की सारी अगर इकट्ठी कर भी लें तो और ट्रायंगल की शेप हमें विजिबल ही नहीं हो रही। समझ आ गया? चलो नेक्स्ट, मतलब काम आपको जो है टास्क जो है वो कंप्लीट करना है, काम अधूरा नहीं छोड़ना। काम अधूरा छोड़ गया फिर गड़बड़ है। चलो यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर एंटिटी सॉल्व हो सकती है, यूज़ हो सकती है। देखो ट्रायंगल्स काउंट करने हैं तो इसी शेप में ही हमें कितने मिल चुके हैं? आठ। एक दो तीन चार, चार का डबल कितना हो गया? आठ। डबल क्यों करते हैं? क्योंकि नंबर ऑफ डायगोनल्स हमारे पास दो हैं। एक दो, ठीक है, तीन, तीन और तीन कितने हो गए? छः। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है जहां एंटिटी विजुअलाइज हो रही है, बाकियों के साथ वो दिक्कत नहीं दे रहा है, उसको काउंट कर लो, उसमें ट्रिक यूज कर लो। तो आठ इसमें हो गए, तीन इसमें हो गए, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और तीन कितने हो गए? चौदह। तो ये हो गई गई, तो ऑप्शन एलिमिनेट कर दो। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा हमने कौन कौन सा पोर्शन अभी पिक किया है। ये पोर्शन अलग से देखा, ये पोर्शन अलग से देखा, इनको अलग से देखा। अब बात आती है मर्जिंग की। समझो फिर, अगर मैं इस वाली फिगर को इसके साथ मर्ज करूं तो देखो कोई ट्रायंगल बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है। ये देखो एक ट्रायंगल बन गया। इस वाले पोर्शन को मैंने इसके साथ मर्ज किया। ये वाला पोर्शन अगर इसके साथ मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल ये भी बन रहा है। अभी मैं इसी की ही पार्टिसिपेशन दिखा रहा हूं। इसको इसके साथ मर्ज किया, दो दो फिगर्स को इकट्ठा उठा रहा हूं। इस फिगर और इस फिगर को उठाया, एक ये बन गया। इस फिगर और इस फिगर को उठाया, एक ये बन गया। तो दो, चौदह और दो कितने हो गए? सोलह। रेफरेंस लो और ऑप्शन एलिमिनेट करो। ठीक है जी, चलो इसके बाद देखो इसका इसके साथ काम तो ख़त्म हो गया, अब इसका इसके साथ उठाओ, बन रहा है कोई, एक ये बन रहा है, ठीक है जी, एक ये बन गया। इन दोनों शेप्स को इकट्ठा उठाया, अगर इन दोनों को इकट्ठा उठाता फिर तो नहीं बन रहा, इन तीनों को इकट्ठा उठाता फिर भी नहीं बन रहा, तो चौदह और दो सोलह और एक कितना आ रहा है, सत्रह। इसके अलावा हमें ट्रायंगल क्रिएट होती हुई विजिबल नहीं हो रही। तो ये हमारा जो है ए ऑप्शन जो है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का फाइनल आंसर। ठीक है, विजिबल होती तो और दिखाई देती। देखो सत्रह या उन्नीस, जब हमें अठारहवें तक ही नहीं पहुंच पा रहे, देखो एग्जाम में कैसे करना है, हम सत्रह में कॉन्फिडेंट हो चुके हैं, अगर हमें एक एक्स्ट्रा दिख भी जाता कहीं ना कहीं, अठारहवां मिल जाता, तो उन्नीसवां काउंट करने की ज़रूरत नहीं होती, तो आप डायरेक्टली उन्नीस आंसर मार्क कर लेते, क्योंकि सत्रह जितने भी आपको ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनसे तो एक्सीड कर ही चुके हो, उनसे ज़्यादा तो फिगर आउट कर ही चुके हो। अठारह मिल चुके हैं, उन्नीसवां मिल नहीं रहा, तो ऑप्शन भी उन्नीस अवेलेबल है, तो उन्नीसवें के पीछे मत भागना कि जब तक दिखेगा नहीं मैं उसे मार्क नहीं करूँगा। अब लगा दो, चारों में से कोई ना कोई तो आपका आंसर होगा ही होगा ना। ठीक है, तो ऑप्शन आप डायरेक्टली वही पिक कर सकते हो। समझ आ गया इतना? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। यहाँ पर भी आपको क्या है, ट्रायंगल्स ही देखनी है। चलो जी शुरू करते हैं फिर। देखो एंटिटी यूज़ मत करो, कॉम्प्लेक्स बन जाएगा क्वेश्चन। एंटिटी देखा जाए, इस ये एंटिटी यूज़ हो रही है, फिर इसको अलग अलग उठा उखा, उखाड़ के देखोगे, एक ये एंटिटी यूज़ हो रही है, तो बेहतर है मैनुअली ही क्वेश्चन को सॉल्व करो। पहले सिंगल कंपोनेंट में बात कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। ठीक है, तो सिंगल कंपोनेंट्स में हमारे पास छः ट्रायंगल्स बन गए, छः त्रिभुज बन गए, ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं। अब बात आती है मर्जिंग की। पहले दो को मर्ज करके देखेंगे, फिर तीन को मर्ज करके देखेंगे, फिर चार पाँच जितने भी होते जाएंगे। चलो देखिए, अगर मैं दो को मर्ज करना करने की बात करूं, इन दोनों से एक ट्रायंगल क्रिएट हुई, ठीक है, ये भी दो कंपोनेंट है, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुई, ये भी दो कंपोनेंट है, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुई। अभी तक कितनी मिल चुकी हैं ध्यान से देखिएगा, तीन, तीन विजिबल हो गई ना। ये देखो, एक ये बन गई, दो और तीन। इसके अलावा दो कंपोनेंट्स को इकट्ठा करके और भी ट्रायंगल बन रही है। मैं डिफरेंट पेन से यूज़ कर रहा हूँ। ये देखो, ये भी दो शेप्स हैं, एक ये है और एक ये है, तो ये बन गई। समझ आ गया? तीन और दो कितने हो गए, पाँच। तो ये मैंने दो कंपोनेंट्स को आपस में मर्ज किया है, तब जाके मुझे कितनी ट्रायंगल्स अवेलेबल हुई और पाँच। ये चेक कर लो कौन से दो कंपोनेंट, एक ये इन दोनों को इकट्ठा किया था और इन दोनों को इकट्ठा किया था। ठीक है, चलो आगे बढ़े फिर।
अभी तक कितनी मिल चुकी हैं? ग्यारह। अब इन ग्यारह के बाद की बात करते हैं। अगर मैं तीन कंपोनेंट को इकट्ठा करूं, ये देखो ये तीन कंपोनेंट इकट्ठे किए है, एक ट्रायंगल ये बन गया, तीन कंपोनेंट आ रहे हैं, इन तीन कंपोनेंट को इकट्ठा करो, एक ट्रायंगल ये बन गया। तो तीन कंपोनेंट में हमारे पास कितने बन चुके हैं? दो और। चलो तीन पे तो काम देख लिया। अब देखो कोई चार कंपोनेंट इकट्ठे होकर ट्रायंगल बना रहे हैं, चार कंपोनेंट से एक ये ट्रायंगल बन रहा है, ये देखो चार कंपोनेंट से एक ट्रायंगल और बन गया। छः पाँच ग्यारह और तीन कितने हो गए? चौदह। ऑप्शन एलिमिनेट हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। पहुंच चुके हैं मैक्सिमम लिमिट तक? नहीं, एक और बाकी है, ये बड़े वाली ट्रायंगल। अब हम मैक्सिमम लिमिट तक पहुंच चुके हैं। फाइनल आंसर कितना आ गया? पंद्रह। छोटी छोटी शेप्स में पहले टारगेट कर लो ट्रायंगल्स, बड़ी शेप तक पकड़ते रहो। बड़ी शेप कब क्रिएट होगी? जिसमें मैक्सिमम टू मैक्सिमम कंपोनेंट्स जो हैं वो इकट्ठे हो जाएंगे। देखो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कंपोनेंट्स इंक्लूड हो रहे हैं, तो छोटे से बड़े लेवल तक टारगेट करो। जैसे पहले सिंगल कंपोनेंट में देख लिए, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, तो छोटी शेप से हम बड़ी शेप्स तक मूव कर रहे हैं, वो आपके लिए बेटर रहेगा। Step by step question solve करोगे ना, सिंगल गो में ही आपका आंसर सही आने वाला है। चलो नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर भी देखो त्रिभुजों की संख्या ही ज्ञात करनी है आपको। करें शुरू। आप ट्रिक्स यूज़ कर सकते हो इसमें, हाँ जी ट्रिक यूज़ कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। देखो ये देखो, इस ट्रिक को मैं अलग से हैंडल करने वाला हूँ, इस एंटिटी को। ये एंटिटी ये शेप में है, तो कितना होगा? एक दो और तीन, तीनों का सम कितना हो गया? छः। तो छः तो यही निकल आई। छः और तीन कितनी हो गई? ये देखो छः और तीन कितनी हो गई? नौ, दस और एक ग्यारह। समझ आ गई बात? और इसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इन एंटिटीज़ का ध्यान होना चाहिए। मैंने पहले ही बोला था यहाँ से आपको सीखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि बिल्कुल बेसिक से करने लगे हैं फिर तो पता नहीं बहुत ही लंबा चला जाएगा ये जो सेशन है, पंद्रह बीस घंटे का चला जाएगा विद क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन। बहुत से क्वेश्चन करवाऊंगा अगर करवाऊंगा तो, ठीक है, तो वो काफ़ी लेंथी चला जाएगा। तो ये एंटिटीज़ तो आपको पता होनी चाहिए। मैंने कहाँ तक काउंट किया? एक तो इस वाली शेप को अलग से देखा, इस शेप में कितने थे? छः। इस वाली शेप को मैंने अलग से देखा, ये वाली शेप, इस शेप को, इसमें कितने थे? तीन। दो ये काउंट कर लिए, तो कितने हो गए अभी तक के ये? ग्यारह। उम्मीद करता हूँ आपको इसमें तो कोई दिक्कत होगी नहीं। बढ़े फिर आगे। अब आगे काम आएगी मर्जिंग। देखो कौन कौन सी शेप को आपने कंसीडर किया अभी तक, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगर मैं इस वाली शेप को, ये ध्यान से देखो, इस वाली शेप को इसके साथ मर्ज करके देखो तो देखो और भी ट्रायंगल बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। कौन कौन सा बनता दिखाई दे रहा है? एक तो ये वाला नंबर वन और एक ये वाला नंबर टू।
ग्यारह में दो और जोड़ दो, एक ये बनता दिखा, सॉरी एक ये बनता दिखाई दे रहा है और एक ये बड़े वाला बनता दिखाई दे रहा है। ठीक है, चलो बढ़े आगे की तरफ। ऑप्शन एलिमिनेट करते रहना, या ध्यान में रखिएगा कौन कौन सा हमने काउंट कर लिया है। बारह वाला तो एलिमिनेट कर दो, इस वाले पोर्शन को इसके साथ मर्ज किया, अब इस वाले पोर्शन को और इस वाले पोर्शन को इसके साथ मर्ज करके देखो, देखो दो ट्रायंगल की शेप और भी विजिबल हो रही है, एक ये बन गया हमारे पास और एक ये बन गया। ठीक है, ग्यारह और दो तेरह और दो कितने हो गए, पंद्रह। ये ऑप्शन भी एलिमिनेट करो। कुछ और, हाँ छोटे से बड़ी तक टारगेट कर रहे हैं, एक बड़ी ट्रायंगल ये विजिबल हो रही है। सोलह जो है हमारा फाइनल आंसर। सोलह के बाद कुछ अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इनकी जो है इनरोलमेंट किसी के साथ नहीं है कि अगर वो किसी और शेप के साथ मर्ज करके वो और ट्रायंगल क्रिएट कर दें तो इनकी कहीं भी इनरोलमेंट नहीं दिखाई दे रही। ठीक है जी, चलो फिगर देख के पहली बात घबराना नहीं है बिल्कुल भी कि भाई डर लग रहा है, पता नहीं अजीबो गरीब फिगर आ गया, घबराना नहीं है। अगर आपको एंटिटीज़ को यूटिलाइज करना आता है तो हलवा क्वेश्चन होता है आप लोगों के लिए। चलो करें शुरू इससे आगे, ध्यान से समझिएगा। फिर जब आप वो बेसिक वीडियो देखेंगे ना, जिसमें मैंने डिटेल में पूरा क्लियर कर रखा है, उसमें मैंने एक केस करवा रखा है इस शेप में। तो ये फिगर जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एग्जाम्स में जो है वो रिपीट हो चुकी है। तो ये आप डायरेक्टली याद कर सकते हैं। इसमें नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी होती हैं, सिक्सटीन। ठीक है, ये सोलह त्रिभुज बनते हैं। तो यही शेप आपको विजिबल हो रही है, ये देखो मैं ये शेप जो है वो विजिबल करवा रहा हूँ, ये देखो ये शेप मैं विजिबल करवा रहा हूँ। काउंट करवा दूँ कहो तो, चलो एक मिनट लगेगा। इन्हें मैं काउंट कराना सिखाता हूँ कि ये सोलह बनती कैसी हैं, कईयों को इसमें भी कंफ्यूजन हो सकती है। तो पहले तो ये देखो तीन तो ये बन गए, तीन, ये छः और ये नौ। I think इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि ये नौ कैसे है। नौ बन गए। अब इस नौ के अलावा देखिएगा और कौन से बन रहे हैं। इस नौ के अलावा आपको विजुअलाइज करवा रहा हूँ, ध्यान से देखिए। जो ये वर्टेक्स है, वर्टेक्स से ये सामने वाली लाइन पे मिड पॉइंट बनाया गया है, कोरिलेट कर लो एक बार। इसने क्या किया, पूरी ट्रायंगल को दो पार्ट्स में स्प्लिट कर लिया। पहला पोर्शन ये बन गया बड़े वाला, एक पोर्शन ये बन गया बड़े वाला। तो मतलब कि इस पोर्शन से या इस वर्टेक्स से दो ट्रायंगल्स और क्रिएट हुए। सिमिलरली जब आप इस वर्टेक्स को उठाएंगे, इसने भी पूरी ट्रायंगल को दो पार्ट्स में स्प्लिट किया। एक ट्रायंगल ये बन गया, दूसरा ट्रायंगल ये बन गया।
सिमिलरली जब आप इस वर्टेक्स को उठाएंगे, यहां से भी आपकी दो ट्रायंगल्स की फॉर्मेशन होगी। एक बड़े वाला ट्रायंगल यहां पर हुआ, एक ये वाला ट्रायंगल हुआ, ठीक है। तो तीन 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 नौ तो ऑलरेडी थे, छः और आ गए, कितने हो गए पंद्रह, और ये बड़े वाली ट्रायंगल कितनी हो गई सोलह। तो ये आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ये बिल्कुल जो है इंपॉर्टेंट फिगर है, तो इसमें सोलह ट्रायंगल्स तो एग्जिस्ट कर रही हैं। तो ये शेप कौन सी है, दिस वन, डार्क पेन से बता देता हूँ। ये देखो इस शेप में सोलह त्रिभुज तो ऐसे ही बन गए। अब इसके बाद की बात करेंगे, उम्मीद करता हूँ इस सोलह में दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। तो सोलह में डायरेक्टली लिख दूँ। इस सोलह के बाद देखो क्या है, बहुत इजी क्वेश्चन है ये, तो डरा रहा है आपको ये क्वेश्चन है नहीं इतना। तीन ये बन रहे हैं, देखो सिंगल एंटिटी ये विजिबल हो रही है आपको, तीन ये बन गए, यही सेम एंटिटी यहाँ पर भी विजिबल हो रही है। तीन और तीन कितने हो गए छः, छः और दो कितने हो गए आठ। आ गया answer C option. Maximum option तक पहुंच चुके हैं ना देखो, ठीक है। रिपीट कर देता हूँ, तीन तो ये बन रहे हैं इस वाले पोर्शन में, तीन इस वाली एंटिटी को विजिबल कर लिया, तीन और तीन छः हो गए छोटे छोटे पोर्शंस में, और दो ये सिंगल बन के बैठे हैं, कितने हो गए टोटल आठ, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे ऊपर आओ, त्रिभुज ही निकालने हैं यहाँ पर भी। देखो डिवाइड करते हैं पूरी की पूरी फिगर को अलग अलग सेक्शंस में। इस वाले पोर्शन में हमारे पास कितने हो गए आठ, एक दो तीन चार का डबल कितना हो गया आठ। इस वाले पोर्शन में एक दो तीन चार पाँच छः, छः का डबल कितना हो गया बारह, एक दो तीन और चार, चार इधर हो गए, सिमिलर फिगर है यहाँ पर है, चार इधर हो गए। टाइम देखो कितना सेव हो गया, मतलब जहां पर आपको विजुअलाइज हो जाती हैं एंटिटीज उन्हें यूज कर लो, ठीक है। टाइम सेव करने का तरीका बताया। आठ बारह बीस और आठ कितने हो गए अट्ठाईस। ऑप्शन एलिमिनेट करो, डी ऑप्शन तो आंसर होगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि ये देखो तीन ये है और ये चौथा, सिमिलरली तीन ये है और एक चौथा, ठीक है। अब इनकी मर्जिंग शुरू करते हैं, मर्जिंग शुरू करो। पहले एक काम करते हैं, इन दोनों को आपस में मर्ज करके देखें तो एक ट्रायंगल ये बनी, इन दोनों को आपस में मर्ज करके देखें दो ट्रायंगल, इन दोनों को मर्ज करें तो तीन ट्रायंगल, इन दोनों को मर्ज करें तो ये चार ट्रायंगल, ठीक है। तो इन कितने हो चुके थे बारह आठ बीस और आठ अट्ठाईस में ये चार और जोड़ दो। समझ आ गया ना कौन कौन सी मैं बात कर रहा हूँ। ये देखो अभी इन दो शेप्स को जोड़ा है, फिर इन दो शेप्स को जोड़ा है, इन दो शेप्स को जोड़ोगे तो ये बन जाएगा, इन दो शेप्स को जोड़ोगे तो ये वाली ट्रायंगल बन जाएगी, तो ये वाले चार और इंक्लूड हो गए। अब तीन तीन शेप्स को इकट्ठा मर्ज करते हैं। तीन शेप्स को अगर इकट्ठा मर्ज करेंगे तो दो ट्रायंगल और दिखाई देंगे आपको। ये देखो, एक ये हो गया, इन तीन शेप्स को जोड़ दिया, इन तीन शेप्स को जोड़ दो, एक ट्रायंगल ये दिखाई दे जाएगी, दो और बन गए। देखो छोटी से बड़ी फिगर तक मूव कर रहे हैं, निकालने तो ट्रायंगल ही हैं, छोटी शेप से बड़ी शेप तक जा रहे हैं। कितने हो गए अभी तक के? चौंतीस। तो आपका बी ऑप्शन भी एलिमिनेट। कोशिश करो, चौंतीस तो देखो मिल चुके हैं, कोशिश करो कि हमें छत्तीस अवेलेबल हो पा रहे हैं यहाँ पर। अब हमने तीन तीन फिगर को तो मर्ज कर लिया, अगर मैं चारों को इकट्ठा करूं फिर कोई नहीं विजिबल। बस यही हमारा फाइनल आंसर है थर्टी फोर। ठीक है, थर्टी फोर जो है हमारा फाइनल आंसर है, हम मैक्सिमम लिमिट तक अप्रोच कर चुके हैं। चलो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। ट्रायंगल्स काउंट करने हैं यहाँ पर भी। तो पहली बात तो इस वाले पोर्शन को हाइड करो, इसको हम बाद में हैंडल करेंगे, इसको बाद में देख लेंगे। हमारे पास ये फिगर जो है वो विजिबल हो रही होगी आपको, इसको लाइन को हाइड करो, ये वाली लाइन को भी आप हाइड कर दो, सोचो ये यहाँ पर एग्जिस्ट ही नहीं कर रही। ठीक है, इन दोनों को हाइड कर दो। देखो ब्लैक पेन है मेरे पास, इन दोनों को हाइड कर दो, ये देखो इसे और इसे हाइड कर दो। ये शेप आपको यहाँ पर अवेलेबल हो रही है। इसमें कितने होते हैं? सिक्सटीन। कैसे काउंट करते हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ का डबल कितना हो गया? सोलह। डबल क्यों किया? डायगोनल दो हैं, तो सोलह ये हो गए। ठीक है, इस सोलह में अब इन एंटिटीज़ को यूज़ करो, तीन ये हैं और ये तीन ये हैं, सोलह और छः कितने हो गए? बाईस। अब इस वाले पोर्शन को अलग से हैंडल करो, एक और ये दो, तीन और ये चार, बाईस और चार कितने हो गए? छब्बीस। सोलह छः बाईस और चार कितने हो गए? छब्बीस। ऑप्शन एलिमिनेट करो, छब्बीस में तो हम कॉन्फिडेंट है ना। अब इसके बाद मर्जिंग शुरू हो जाएगी अपनी। देख लो, चाहे रिवाइंड कर लो, आपके सामने ही है सारे का सारा किस्सा। तो अभी तक हमें जो है कितने अवेलेबल हो चुके हैं? छब्बीस जो हैं मिल चुके हैं टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स। और देखिए और शेप्स कंक्लूड करके लेके आते हैं, सोलह वो ये हो गए। ठीक है, चलो इनके बाद बात करते हैं। अगर मैं इस वाले पोर्शन को इनके साथ मर्ज करके देखता हूँ, इसके साथ मर्ज करके देखता हूँ, तो ध्यान से देखिएगा, एक ट्रायंगल ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है आपको।
ये वाला सेक्शन हमने अलग से देखा था, सोलह आए थे। ये वाला सेक्शन अलग से देखा था, दो निकल के आए थे, तो हम दोनों को मर्ज कर रहे हैं। सिमिलर शेप में एक ट्रायंगल यहाँ पर क्रिएट हुई, ठीक है। सोलह छः बाईस और चार छब्बीस में दो और जोड़ दो, अट्ठाईस हो गए। कोई दिक्कत यहाँ तक? इसी तरह अगर मैं इन्हीं शेप्स को मर्ज करते हुए कंटिन्यू करना चाहूँ तो दो ट्रायंगल और बनती दिखाई दे रही हैं। ध्यान से देखो, एक ट्रायंगल ये बन गई, एक ट्रायंगल हमारे पास ये बन गई, दो और बन चुकी हैं। मैक्सिमम बड़ी से बड़ी शेप तक पहुंच चुके हैं, मैक्सिमम कंपोनेंट इंक्लूड हो चुके हैं। फाइनल आंसर कितना आ गया? ए ऑप्शन। ठीक है, देखो जहां कहीं भी आपको लगे क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल है, कॉम्प्लेक्स है, रिवाइंड करके देख लेना। क्लियरिटी आनी चाहिए कि जो हमने चीज़ एक्सप्लेन की है यहाँ पर आपके पल्ले पड़ भी रही है नहीं, अदरवाइज वीडियो देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का तरीका क्या है, बेस्ट अप्रोच क्या हो सकती है, हमेशा उसको फॉलो करो। ठीक है जी, चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। आंसर मार्क कर दिया ना पिछले का, ए ऑप्शन। चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पर भी हमें ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं, तो कैसे काउंट करें, देखो ध्यान से, त्रिभुजों की संख्या निकालनी है। सुनो, इसमें कितने हो गए? आठ। इसमें कितने हो गए? आठ। ठीक है, सोलह हो चुके हैं। इसके बाद दो और दो कितने हो गए? चार, पाँच, छः, सात, आठ। इनके अलावा मैं बात कर रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ आठ सोलह, सोलह आठ चौबीस, चौबीस और आठ कितने हो गए? बत्तीस। तो ऑप्शन एलिमिनेट करो, तीस वाला भी एलिमिनेट, अट्ठाईस वाला भी एलिमिनेट। तो अभी तक बत्तीस मिल चुके हैं। अब या तो आंसर बत्तीस होगा या चौंतीस होगा, वैसे बत्तीस से ज़्यादा ही होगा, चौंतीस होगा, क्योंकि हम इंडिविजुअल कंपोनेंट्स को टारगेट करके डायरेक्टली ट्रिक निकाल रहे हैं। ठीक है, अब इनके अलावा और कौन से बन सकते हैं? ऑप्शन नहीं अवेलेबल, और भी बहुत बन रहे हैं तो ठीक है, बत्तीस तो हमने अप्रोच कर लिए, आठ ये हो गए, आठ ये हो गए, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। अरे अभी तक चौबीस बने हैं, बत्तीस नहीं बने, मैंने गलत काउंट कर लिए। आठ ये हैं, आठ ये हैं, सोलह, सोलह चार बीस और चार कितने हो गए? चौबीस। इससे आगे देखते हैं, माई मिस्टेक, मैंने गलत काउंट कर लिए थे बत्तीस। चलो ऑप्शन एलिमिनेट हुआ कोई?
सारे चौबीस से ऊपर ही हैं। चलो आते हैं, फिगर्स को मर्ज करना शुरू कर देते हैं। इन दोनों को मर्ज करेंगे तो एक ट्रायंगल ये बन जाएगा, इन दोनों को मर्ज करेंगे एक ट्रायंगल ये बन जाएगा, इन दोनों से एक ट्रायंगल ये बनेगा, इन दोनों से एक ट्रायंगल ये बनेगा। तो चार और जोड़ दीजिए, चौबीस और चार कितने हो गए हमारे पास, अट्ठाईस। ठीक है जी, अब इसके बाद बात करते हैं। अभी हमने दो दो शेप्स को इंक्लूड किया है, है ना। अरे दो शेप्स को इंक्लूड किया है, हम विद इन द शेप्स तो भूल ही गए थे टास्क। इसको अलग से देखा था, इसको अलग से देखा। अगर मैं इन दोनों को मर्ज करूं तो एक शेप में ये भी तो बन रहा है ट्रायंगल, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया। फिर हमने इनको मर्ज करना था। ये जो चार लिखे हैं ना, ये वाले हो गए इन चार के अलावा। ठीक है, आगे पीछे जैसे भी देख लीजिए। अब पहले इनको अलग से देखना था हमें, ठीक है, फिर उसके बाद इन इनको भी आपस में क्लब करना था। तो चौबीस और चार अट्ठाईस और चार कितने हो गए, बत्तीस। ठीक है, बाकी देख लेते हैं मर्ज होके और ट्रायंगल की शेप अवेलेबल हो भी पा रही है या नहीं। चलो इन बत्तीस के अलावा देखते हैं। हमने सारा का सारा पोर्शन ये बीच वाला कवर कर लिया। अगर मैं ये वाला पोर्शन आउटसाइड वाला इंक्लूड करके लेके आऊँ तो वो कहीं भी किसी के साथ मर्ज होकर ट्रायंगल नहीं दे रहा। बस यही है हमारा फाइनल आंसर। क्या आ चुका है, option D, that is thirty two. Next question, यहाँ पर भी हमें ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहली बात तो एंटिटी को टारगेट कर लेते हैं कि कुछ एंटिटीज़ विजिबल हैं या नहीं। जैसे कि अगर मैं सेंटर वाले पोर्शन में देखूं तो ये आपको एंटिटी विजिबल हो रही होगी, ये देखो सिमिलर एंटिटी आपको यहाँ भी दिखाई दे रही है लाइक दिस। तो तीन इसमें हुए और तीन इसमें हो गए, कितने हो गए, छः। इसके बाद मैंने सिर्फ इन्हीं पोर्शन में एक बार देखा, इस रेक्टेंगुलर पोर्शन में देखा कि छह ट्रायंगल्स ये अवेलेबल हुई। अभी मर्जिंग नहीं करते हैं, सातवीं ये हो गई, आठवीं ये हो गई, नौवीं ये हो गई, मतलब इनके अलावा तीन ट्रायंगल्स की फॉर्मेशन और हुई। फिगर आउट कर लीजिए, माइंड में देखो पिक्चर बना लिया करो कि आपने किस किस को आइडेंटिफाई कर लिया है। तीन यहाँ, तीन यहाँ, छः हो गए और तीन ये कितने हो गए, नौ। इसके बाद की बात करते हैं। अब हम करेंगे मर्जिंग, जितने भी अलग अलग कंपोनेंट्स को अभी तक हमने टारगेट किया है। चलो देखो, तो फिगर आउट करें, अगर मैं इसी रेक्टेंगुलर एरिया के अंदर ही और ट्रायंगल्स को काउंट करना चाहूँ, इसको हमने अलग से हैंडल किया, इसको अलग से हैंडल किया, पर देखा जाए तो एक ट्रायंगल ये भी क्रिएट हो रही है, देखो दूसरी ट्रायंगल ये भी क्रिएट हुई, सिमिलर मिलती जुलती। तो इसी पोर्शन में हमारे पास दो ट्रायंगल्स और बन गई। जो जो मिलती जाए उसे साइड में नोट डाउन करते रहो, ठीक है। हमारा फोकस किस पे होना चाहिए, इनकी काउंटिंग के ऊपर। तो बेसिकली फिगर आउट होनी चाहिए ये चीज़ें। इसके अलावा अगर हम बात करें, इसी को फर्दर मैं एक्सटेंड करूं तो दो ट्रायंगल्स ये भी तो बन रही हैं बड़ी।
समझ आ गया? तो इसी में दो और जोड़ दो। अभी तक देखो कितनी हो चुकी हैं, छः और तीन नौ और चार कितने हो गए, तेरह। ठीक है, तेरह ऑप्शन है, बट तेरह से ज़्यादा भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। चलो हमने रेक्टेंगुलर पोर्शन को तो टारगेट कर लिया। वैसे देखा जाए इस रेक्टेंगुलर एरिया के अंदर हमारे पास दस ट्रायंगल्स एग्जिस्ट कर रही हैं। छः जो थी वो एंटिटीज़ के साथ थी, बाकी चार जो है वो दोनों को मर्ज करके आई। ठीक है, चलो इसके बाद देखिए अब हम बाहर वाले पोर्शंस को इंक्लूड करते हैं। अभी तो हमने इसी फिगर के अंदर ही फिगर आउट किया सारे का सारा। अब मैं इस एरिया, इस एरिया और इस एरिया को भी यहाँ पर कवर अप करना चाहूँगा। अगर मैं इसे और इसे आपस में मर्ज करूं तो ध्यान से देखिए हमारे पास एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुई। अगर मैं इस एरिया को इस एरिया के साथ मर्ज करूं तो हमारे पास एक ट्रायंगल और क्रिएट हो रही है। बट अगर मैं इस पोर्शन को किसी भी एरिया के साथ मर्ज करूं तो ये कोई भी और ट्रायंगल की फॉर्मेशन नहीं दे रहा। तो मतलब इनके अलावा दो ट्रायंगल्स और क्रिएट हो गई। तो ये कितनी दी, तेरह, दो और आ गई पंद्रह, तो फाइनल आंसर आ गया बी ऑप्शन। तो टास्क कंप्लीट करना है, एज यूजुअल मैं हर एक क्वेश्चन में ही बोल रहा हूँ, मर्जिंग का ध्यान रखना। ये नहीं है कि आपने इंडिविजुअल फिगर्स को फिगर आउट कर लिया कि उसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं जो रिक्वायर्ड पूछे गए हैं, उसके बाद आप मर्जिंग की तरफ फोकस ही नहीं कर रहे हो। ठीक है, फिर मत कहना कि हाँ हमारा आंसर गलत हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। यहाँ पर भी त्रिभुज ही निकालने हैं, ट्रायंगल्स काउंट करनी है। आते हैं तो सबसे पहले तो एंटिटीज को टारगेट करते हैं। इस वाले पोर्शन में देखो, इस वाले एरिया में हमारे पास कितनी ट्रायंगल्स हो गई इधर, आठ। सिमिलरली इस वाले एरिया में भी कितनी हो गई, आठ। तो ये एंटिटीज तो देखो टिप्स पे होनी चाहिए कि इस वाली शेप में आठ होती हैं, इस वाली शेप में आठ होती हैं। अगर आपने सफिशिएंटली प्रैक्टिस कर रखी है क्वेश्चंस की, या बेसिक तो होल्ड है बेसिक कंसेप्ट्स के ऊपर, तो ये तो याद हो ही जाती हैं कि इस फिगर में आठ निकल के आती हैं, इस फिगर में आठ निकल के आती हैं, एक दो तीन और चार, तो आठ आठ सोलह और चार कितने हो गए, बीस। अब इस बीस से हम आगे की बात करेंगे। ओके, चलो आगे देखते हैं। अगर मैं इन सभी की मर्जिंग करना चाहूँ, इसको मैं इरेज कर देता हूँ। देखो ये अभी हमने अलग अलग पोर्शंस को टारगेट किया। इसके बाद देखिए, ध्यान से समझना, अगर मैं इन दो एरियाज को आपस में मर्ज करूं तो देखो एक ट्रायंगल ये क्रिएट हो रही है, इन दो एरियाज को मर्ज करूं एक ट्रायंगल ये क्रिएट हो रही है। विजिबल हो रहा है ना? देखो अगर मैं इस वाले और इस वाले पोर्शन को आपस में मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल ये अवेलेबल हुई मुझे।
इन दोनों एरियाज को मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल ये अवेलेबल हुई, दो हो गई। इन दोनों को मर्ज करेंगे तो ये तीसरी मिल गई, इन दोनों को मर्ज करेंगे तो ये चौथी ट्रायंगल मिल गई। तो 20 में 4 और जोड़ दिए, देखो सिंपल ही है, अभी तो हमने दो दो फिगर्स को आपस में मर्ज किया है। उसके बाद देखिए, अगर मैं पूरा एरिया कवर करना चाहूँ, मतलब तीन तीन कंपोनेंट्स को आपस में मर्ज करना चाहूँ, तो कॉर्नर के थ्रू ये चार ट्रायंगल्स और बन जाएंगे। एक ये हो गई नंबर दो, ये हो गई नंबर तीन और ये हो गई नंबर चार। ठीक है, तो 20 4 24 और 4 कितने हो गए, 28। सारा पोर्शन कवर कर लिया। डी ऑप्शन जो है मेरा फाइनल आंसर। समझ आ गया? तो कॉन्फिडेंस के साथ सॉल्व करो, कभी दिक्कत नहीं आने वाली। चलिए ट्रायंगल्स ही काउंट करने हैं, एंटिटीज़ को टारगेट करते हैं। तो एक एंटिटी तो रही ये, दूसरी एंटिटी रही ये, काउंट कर लो कितने हैं। ठीक है, ज़्यादा नहीं तो नंबर ऑफ बेस काउंट कर लो, आधार कितने हैं। हर बेस के ऊपर सिमिलर एंटिटी आपको दिखनी चाहिए। जैसे कि ये देख लो, इस बेस पे यही सिमिलर एंटिटी दिख रही है, ये चौथा बेस हो गया, ये पांचवा बेस हो गया, ये छठा हो गया और ये सातवां हो गया, इसके साथ का ये देखो। तो अगर एक एंटिटी में तीन ट्रायंगल्स अवेलेबल होती हैं तो सेवन एंटिटीज हमें आइडेंटिकल मिल चुकी हैं, तो सेवन में कितने होंगे, 21। ठीक है जी, चलो इसके बाद की बात करते हैं। अब इनकी मर्जिंग शुरू कर देंगे। पहले तो सिंगल इसी फिगर की हम बात करते हैं। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, हमने जो है सेवन एंटिटीज को टारगेट किया, वो सेवन एंटिटीज कौन कौन सी थी फिर से देख लो। एक इस बेस पे थी, ये दो हो गई, ये तीन हो गई, ये इसके लिए था, ये चौथा और ये पांचवा जो था वो इसी के लिए था। ये देखो ये एंटिटी बन रही है ना। बट अगर हम यहां पर और थोड़ा केयरफुली फिगर आउट करें तो एक ये बड़ी वाली एंटिटी फिर से एक और भी तो दिखाई दे रही है आपको। एक ये हो गया, ये दूसरा पोर्शन, ये क्लब करके तीसरा हो गया, मतलब 21 में तीन और जोड़ दे। आई थिंक इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने ऐड क्यों कर दिया, मतलब कि ऑप्शन देखो 24 से ज़्यादा ही है अभी तक। ठीक है, कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो रहा। चलो इस वाले पोर्शन को हमने ख़त्म कर दिया, इस वाले पोर्शन को हमने देख लिया। अगर मैं इसको इसके साथ मर्ज करूं तो कोई भी और ट्रायंगल क्रिएट नहीं हो रहा। हमने एंटिटीज कितनी फिगर आउट कर ली, 8 ओवरऑल। बट अगर हम ध्यान दें तो दो ट्रायंगल एंटिटीज के बाहर भी आ रही हैं हमारे पास, एक ये हो गई और एक ये हो गई।
ठीक है, मर्जिंग भी कर दोगे, इसके अलावा कोई और ट्रायंगल विजिबल नहीं हो रही, तो 21 और 3 24 और 2 कितना हो गया हमारा आंसर 26। तो टास्क कंप्लीट हो गया, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट देखिए, चलो इस वाले एरिया का तो आपको पता ही है, इसको अलग से हैंडल करेंगे, इसको अलग से हैंडल करेंगे। तो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 का डबल कितना हो गया 16। ठीक है, डबल क्यों करते हैं क्योंकि नंबर ऑफ डायगोनल्स दो हैं। इस फिगर की बात करें तो इसमें कितने हो गए 6, तो 16 और 6 कितने हो गए 22। क्लब करके देखें, देखो आप में से काफ़ी होंगे जो 22 को ही पिक कर के अपना आंसर दे देंगे, बट इन दोनों को मर्ज भी करना है हमें, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, मर्जिंग काफ़ी लोग नहीं करते हैं। अगर इन दोनों को मर्ज करके देखें तो एक ट्रायंगल ये भी तो बनती हुई दिखाई दे रही है। विजुअलाइज कर लो, मैं बार बार साइड पे हट रहा हूँ ताकि आपको आइडेंटिफाई हो जाए कि कौन कौन से पोर्शंस को आपने टारगेट किया है। ठीक है, चलो एक तो ये वाली बन रही है, ठीक है, छोटी वाली ट्रायंगल, जब मैंने इस और इस पोर्शन को आपस में मर्ज किया। अब इन्हीं पोर्शंस को आपस में मर्ज करने पे एक बड़ी ट्रायंगल ये भी तो क्रिएट हुई। क्लियर, दोनों में इसमें 16 थे, इसमें 6 थे, दोनों को आपस में क्लब किया तो दो ट्रायंगल्स की फॉर्मेशन और हो गई। देखो बिगर पोर्शन तक जा चुके हैं, ठीक है, बड़ी से बड़ी शेप तक इंक्लूड कर चुके हैं इन्हें, तो 16 6 22 और 2 फाइनल आंसर इज 24। चलिए शेप देख के घबराना नहीं है कभी भी, ओके। चलो एंटिटीज़ यूज़ हो रही हैं, देखो बहुत सी एंटिटीज़ यूज़ हो रही हैं, एक एंटिटी ये दूसरी हो गई, मैं बेस को टारगेट कर रहा हूँ, ये तीसरा बेस, ये चौथा बेस, ठीक है, ये पांचवा इस वाली शेप के लिए, ये छठा और ये सातवां, ओके। तो सात एंटिटीज़ विजिबल हुई, तो एक एंटिटी में तीन हैं, तो सात में कितने होंगे 21। अब इस 21 के अलावा की बात करेंगे। चलो आगे देखिए, अब देखिए इसमें हमने टारगेट कर लिए कितने थे, इसमें हमने टारगेट कर लिए कितने थे। अब इस वाले एरिया में आते हैं, इस एरिया में देखो कितनी बन सकती हैं, ये एक, ये दो और ये तीन, ये चार और ये पाँच। तो पाँच तो इसमें भी इंक्लूड हो गई, पाँच तो इसमें भी इंक्लूड हो गई। आपका ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया, कौन सा, बी ऑप्शन। बी ऑप्शन तो आंसर हो ही नहीं सकता, ठीक है जी। अब इनके अलावा मर्जिंग करते हैं, ठीक है, इनके अलावा जो है हम मर्जिंग कर लेते हैं। इस वाले पोर्शन को इसके साथ मर्ज करें तो कोई ट्रायंगल बनता हुआ नहीं विजिबल। इस वाले एरिए को इसके साथ मर्ज करके देखें तो भी ट्रायंगल नहीं अवेलेबल। तीनों को आपस में मर्ज करके देखें तो भी कोई अवेलेबल नहीं है, ठीक है। चलो आखिरी वाले पोर्शन में एक बार फिर से फिगर आउट कर लें, नहीं बन रहा, बस यही हमारा फाइनल आंसर है। कितना, 26, डी ऑप्शन।
चलो आठ इसमें हो गए, देखो इसको तो दोहराने की ज़रूरत नहीं है, आठ इसमें हो गए, एक ये वाला ट्रायंगल क्रिएट हो गया, और ये कितने हो गए, तीन, छः और नौ। देखो हमने चार पोर्शंस बना लिए यहाँ पर, पहला, दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा पोर्शन। पूरी फिगर को ब्रेक कर देना है। तो आठ आठ सोलह और एक सत्रह और नौ कितने हो गए, छब्बीस। अब इस छब्बीस से आगे चलेंगे हम। पहली बात तो दो दो फिगर्स को मर्ज करते हैं। अगर मैं इन दोनों फिगर्स को मर्ज करूं तो ये जंक्शन पॉइंट बन रहा है, अगर आपने बेसिक देख लिया होगा तो ये जंक्शन पॉइंट बन रहा है, ये देखो इस जंक्शन पॉइंट पे दो ट्रायंगल्स की फॉर्मेशन और हो गई। अगर मैं इन दोनों फिगर्स को आपस में मर्ज करूं तो एक ट्रायंगल ये क्रिएट हुआ, देखो, ठीक है, एक ट्रायंगल ये क्रिएट हो गया। इसके अलावा इसके अलावा देखिएगा, अगर मैं इन दो फिगर्स को आपस में मर्ज करूं तो कौन सी ट्रायंगल बन रही है यहाँ पर, दिस वन, ये वाली ट्रायंगल देखो। अभी हमने दो दो फिगर्स को आपस में मर्ज किया, दो दो इंडिविजुअल फिगर्स को आपस में मर्ज किया, जो ब्रेक किया था ना सारे का सारा, ठीक है। तो इसमें एक और ट्रायंगल क्रिएट होगी। तो छब्बीस और चार तीस तो हमारा आंसर हो चुका है, तो ए ऑप्शन जो है वो एलिमिनेट हो गया। अभी हमने दो दो कंपोनेंट्स को आपस में मर्ज किया है। इसके अलावा देखते हैं कोई और मर्जिंग में हमारे पास ट्रायंगल क्रिएट होता है या नहीं। चलिए नेक्स्ट देखिए, इन दोनों को इकट्ठा कर लिया, इनको इकट्ठा कर लिया, इन दोनों को इकट्ठा कर लिया। अगर मैं तीनों को इकट्ठा करके देखूं, नहीं, कोई ट्रायंगल नहीं बन रही। अगर मैं इन तीनों को इकट्ठा करके देखूं, यहां से भी कोई ट्रायंगल नहीं बन रही। चारों को मर्ज करेंगे फिर भी नहीं बनेगा। बस यही हमारा फाइनल आंसर है, कौन सा, option C. Next twenty seventh question. चलो अगले क्वेश्चन में देखते हैं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी है। चलो बात करते हैं यहाँ पर एंटिटीज की। इस फिगर को ब्रेक कर लो, ये वाला सेक्शन अलग रख लो, ये वाला सेक्शन अलग रख लो, ठीक है, इस सेक्शन को अलग रख लो। देखो बेस काउंट करो, एक तीन ट्रायंगल ये हो गई, दूसरा बेस छः हो गई, तीसरा बेस नौ हो गई और चौथा बेस इधर कितनी आ रही है, बारह। एक, ये दो और ये तीन, इस वाले पोर्शन को मैं अलग से देख रहा हूँ, समझ आ रहा है। तो यहाँ पर कितनी हो गई, नौ, बारह और नौ कितनी हो गई अभी तक की, इक्कीस। इसकी अगर हम बात करें, एक, ये दो, ये तीन और ये चार, तो यहाँ पर कितनी आ गई, चार और, तो बारह ये है, नौ ये है, इक्कीस, इक्कीस और चार अभी तक का कितना हो गया हमारे पास, पच्चीस। अभी हमने सभी को इंडिविजुअली टारगेट किया। देखो तीन सेक्शन में डिवाइड कर दिया ना मैंने पूरी की पूरी फिगर को। ऐसे ही ब्रेक करना सीखो, अलग अलग सेक्शन में फिगर आउट करो, फिर क्लबिंग शुरू कर दो। अगर मैं इन दोनों को आपस में क्लब करूं, ध्यान से देखना, अगर मैं इन दो फिगर्स को, इस पोर्शन को और इस पोर्शन को आपस में क्लब करूं, तो रियलाइज़ कीजिए ये एक ट्रायंगल क्रिएट हुई बड़े वाली, ठीक है, एक ट्रायंगल ये बन गई, बारह नौ इक्कीस, एक दो तीन और चार, ठीक है। चलो एक तो ये बन गई। इन दो पोर्शंस को क्लब करें तो बनती है कोई? विजिबल नहीं है। इन दो पोर्शंस को क्लब करें तो भी विजिबल नहीं है। बस यही है फिर आंसर। पच्चीस और एक कितना हो गया? छब्बीस। आंसर क्या आएगा? Option number D. मर्जिंग पूरी करनी है, वही बात आ रही है बार बार, टास्क पूरा कंप्लीट करना है आपको। नेक्स्ट देखिए, चलिए अब देखो ध्यान से इसको कैसे करना है, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो सकती है आप लोगों के लिए। पहले तो मैं इस शेप को टारगेट करने वाला हूँ, ये वाली शेप, ठीक है। इसमें कितने होते हैं? आठ, जिसमें ये पूरा सेक्शंस जो है वो कवर हो रहा है। ये पूरा सेक्शन कंप्लीट हो गया। अभी मैंने छोटे छोटे पार्ट्स को काउंट नहीं किया, ये पूरा सेक्शन मैंने एक काउंट किया, ठीक है। अभी इसमें इंक्लूड करना बाकी है ट्रायंगल्स को। समझ आ गई बात? चलो इस आठ के बाद की मैं बात करूंगा, ध्यान से देखिएगा। अब आठ और ये बन गए तीन और, आठ और तीन कितने हो गए? ग्यारह। तीन ये भी तो इंक्लूड हो रहे हैं हमारे पास, समझ आ रहा है। दो ये भी इंक्लूड हो गए और एक ये इंक्लूड हो गया। क्लियर है? अभी हमने क्या किया था, जो ये आठ फिगर आउट किए थे इसमें ये कंप्लीट पोर्शन को टारगेट किया। इसमें ये वाला तो नहीं इंक्लूड होगा, इस एंटिटी का तो आपको आइडिया होगा ही होगा। सिमिलरली ये पूरा पोर्शन कंप्लीट हुआ था इस आठ के अंदर, इसको मैंने एक यूनिट काउंट किया था। हालांकि मैंने ये वाला भी काउंट नहीं किया था इस आठ में, ये वाला एरिया नहीं काउंट किया था, ये छोटा एरिया नहीं काउंट किया था, ये वाला एरिया भी नहीं काउंट किया था। तो मैंने इनको अलग अलग से टारगेट किया। तो अभी तक के लिए देखिए कितने बन चुके हैं, आठ छः चौदह पंद्रह सोलह और एक सत्रह तो मेरे पास इंक्लूड हो चुके हैं, बट सत्रह से आगे भी और बनेंगे। चलो मैं इतना ही रेज कर दूं, ध्यान से देखिएगा। अब कौन कौन सी ट्रायंगल्स को हम मर्ज करने जा रहे हैं। अगर मैं इस वाले पोर्शन को अलग से देख रहा था, ये देखो ये वाला पोर्शन अलग से देख रहा था और ये वाला पोर्शन भी मैं अलग से देख रहा था। अगर मैं इन दोनों को आपस में मर्ज कर देता तो एक ट्रायंगल देखो ये बड़े वाली क्रिएट हो रही है, विजिबल हो गई। इसमें एक और जोड़ दो, आठ छः चौदह, चौदह और चार कितने हो गए अभी तक के, अठारह तो हमारे पास ऑप्शन में आ चुका है। इसके अलावा बात करते हैं, हाँ जी कोई और ट्रायंगल बनती हो तो ये वाली ट्रायंगल तो बन चुकी है। Merging, just a second, next next portion को टारगेट कर लेते हैं। बीस तो इंक्लूड हो गई, बड़ी शेप तक हम पहुंच चुके हैं। और एरिया एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, कुछ और तो नहीं क्रिएट हो रही। इसको अगर मैं कंबाइनली इसके साथ मर्ज करूं ये देखो कंबाइनली इसके साथ मर्ज करूं, एक ट्रायंगल ये बनी मतलब, और एक ट्रायंगल ये भी बन गई। यही हो रहा है ना यहाँ पर। रिपीट कर देखते हैं, जस्ट अ सेकेंड, ये रिकाउंट ना हो रहे हो। इसको हमने अलग से देखा, इसमें आ रही थी तीन ट्रायंगल, इसको अलग से देखा, इसमें आ रही थी तीन ट्रायंगल, जो कि ये छः हो गए। इन दोनों से आ रही थी दो और, ये वाला आ गया, एक ये आ गया। जब मैंने इसको इसके साथ क्लब किया तो एक बड़ी ट्रायंगल ये क्रिएट हुई। हाँ बस ठीक है, दो और बनेंगी। कौन कौन सी? जब इस वाले एरिए को इसके साथ मर्ज करेंगे, देखो ये एरिया जो है इसके साथ मर्ज करेंगे तो ये वाली ट्रायंगल बन जाएगी, एक ये वाली सिमिलर ट्रायंगल बन जाएगी, मतलब दो की फॉर्मेशन और हो रही है। बाईस जो है हमारा फाइनल आंसर आ गया। बाकी ऑप्शंस तो एलिमिनेट हो रहे हैं, आपके सामने ही है, बाकी सारे ऑप्शन एलिमिनेट हो चुके हैं। ठीक है, आठ छः चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, बीस आंसर आएगा, नोट बाईस, बीस आ रहे हैं, बाईस नहीं आ रहे। हेडिंग में थोड़ी गलती कर दी मैंने। आठ छः चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस और बीस, इससे आगे नहीं बन रहे क्योंकि सारी की सारी क्लबिंग हम इंक्लूड कर चुके हैं। स्क्वेयर्स काउंट करने हैं यहाँ पर। चलो अब ट्रिक यूज़ कर लेते हैं, आपने बेसिक तो देख लिया होगा। अब जैसे कि पूरी फिगर को मैं स्प्लिट करना चाहूँ तो ये खिड़की बन रही है, इस विंडो में हमारे पास कितने इंक्लूड हो गए? पाँच। एक विंडो ये इंक्लूड हो रही है, इस विंडो में भी हमारे पास कितने हो गए? पाँच। अब मैं इस वाले पोर्शन की बात करता हूँ, देखो ये वाला सारा पोर्शन, ये वाला सारा, तो ऑर्डर डिक्रीजिंग मेथड के थ्रू हम इस क्वेश्चन के अंदर या इस फिगर के अंदर हम टारगेट कर सकते हैं नंबर ऑफ स्क्वायर्स। तो इसका मैट्रिक्स फिगर देख लो कितना है, थ्री बाई फोर का, मतलब इसमें तीन रोज हैं और चार कॉलम्स हैं। ठीक है, एम बाई एन की फिगर हो गई ना, नंबर ऑफ रोज और कॉलम वेरी कर रही हैं, तो ऑर्डर डिक्रीजिंग मेथड के थ्रू ऑर्डर को डिक्रीज कर दो तो तीन में से एक कम करो दो, चार में एक कम करो तो तीन, ऑर्डर डिक्रीजिंग मेथड दो में एक कम करो एक, तीन में एक कम करो दो। चलो ये कितने हो गए? बारह, छः और दो, बारह छः अठारह और दो कितने हो गए? बीस। मतलब कि इस थ्री बाई फोर के एरिए के अंदर हमारे पास ट्वेंटी स्क्वायर्स और इंक्लूड हुए। समझ आ गया? तो मैंने पूरी की पूरी फिगर को अभी तक के लिए ब्रेक कर दिया। बीस इस वाले पोर्शन में है, पाँच इधर आगे, पाँच इधर आगे, एक ये भी तो इंक्लूड होगा, तो इकतीस अब तक मिल चुके हैं। ऑप्शन एलिमिनेट करना शुरू करो। अब तो देखो इनको अलग अलग टारगेट किया हमने, अब इनकी मर्जिंग शुरू कर देते हैं। मर्जिंग करने के लिए अगर मैं इस वाले एरिया को यहाँ पर मर्ज करूँ तो स्क्वायर नहीं बनेगा, ये वाला एरिया यहाँ पर मर्ज करें तो एक ही स्क्वायर और इंक्लूड होगा बस।
तो बत्तीस ये थे, एक और इंक्लूड हो, सॉरी इकतीस ये थे सारे के सारे, बीस और दस, तीस और एक इकतीस, और इनकी मर्जिंग से एक स्क्वायर और क्रिएट हुआ, तो इसलिए हमारा आंसर कितना आ गया यहाँ पर, C option, that is thirty two. यहाँ पर भी स्क्वायर ही इंक्लूड करने हैं। चलो तो इसमें मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। ये देखो, इसको हमने ब्रेक कर लिया, तो थ्री बाई फोर की शेप में हमारे पास बीस वर्ग होते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर आपको फिगर आउट करके बताया था। तो ये भी तो थ्री बाई फोर की ही शेप है, देखो तीन रोज हैं और चार कॉलम्स हैं। एक ये हो गया, एक विंडो की शेप यहाँ बन रही है, ये देखो, तो इसमें कितने हो गए, पाँच। तो सिमिलर फिगर ही है कहीं ना कहीं, इधर पाँच है, ये बीस, पच्चीस और एक कितने हो गए, छब्बीस। ऑप्शन एलिमिनेट करो। अब इनको क्लब करते हैं, क्लब करने पे बस ये वाली एक स्क्वायर और रह गई हमारे पास, तो सत्ताईस जो है यहाँ पर हमारा फाइनल आंसर। तो बस वही है, अगर एंटिटीज़ को यूज़ करना आ गया तो क्वेश्चन ईजिली सोल्व होगा आपका। नेक्स्ट, यहाँ पर हमें टारगेट करने हैं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स। चलो इसे भी मैं ब्रेक करने का आपको आइडिया दे देता हूँ। तो दो तरीकों से इस पूरी की पूरी फिगर को ब्रेक कर सकते हो। एक तो ये वाली एंटिटीज़ को अलग रख लो, इसको अलग रख दिया, इस वाले एरिए को अलग रख दिया, ये अलग हो गया, ये ऊपर वाला हिस्सा अलग हो गया। ध्यान से देख लो, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एंटिटीज़ जो हैं आपको विजिबल हो रही होंगी। ये सारे के सारे पोर्शन हमने अलग रख दिए, जैसे आठ इसमें हो गए, आठ इसमें हो गए, तीन इसमें हो गए, तीन इसमें हो गए। अब डायरेक्टली टारगेट कर सकते हो। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका, ये स्टार्टिंग में ही मैंने आपको पता नहीं पहले दस क्वेश्चन के अंदर अंदर एक फिगर इंक्लूड कर फिगर आउट करवाई थी। इसका आइडिया भी दिया था कि इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होती हैं, सिक्सटीन। तो इस सिक्सटीन को आप अलग रख लो, इस वाले एरिया को अलग रखो, उसको अलग रखो, इसको अलग रखो, दैट्स अप टू यू. तो ब्रेक करना आपके हाथ में होता है, ठीक है। चलो इसी को ही इंक्लूड करके मैं आपको सॉल्व करवा देता हूँ। तो इसमें कितने हो गए, सिक्सटीन। तीन इस वाले एरिया में आ रहे हैं, देखो ध्यान से, तीन इस वाले एरिया में आ गए और तीन इस वाले एरिया में आ गए, तीन इस वाले एरिया में आ गए। आई थिंक इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो हमने पूरी की पूरी फिगर को अभी तक के लिए ब्रेक कर दिया। सोलह थे ये सेंटर वाली फिगर में, नौ हो गए ये साइड वाले पोर्शन। ओके, तो सोलह और नौ अभी तक के लिए कितनी हो गई हमारे पास, पच्चीस। ऑप्शन एलिमिनेट करो, बी ऑप्शन तो बाहर निकल गया। चलो मैं इसे इरेज कर रहा हूँ अभी तक के लिए, इसको नहीं करूँगा क्योंकि इसके साथ हम बाकी फिगर्स को मर्ज करके फिगर आउट करेंगे, कहीं और ट्रायंगल्स तो नहीं क्रिएट हो रही, ठीक है जी। चलो आगे की बात करते हैं।
इस 25 के बाद की बात करते हैं। पहले तो ऊपर वाले एरिया को इसके साथ मर्ज करके देखते हैं, ये ऊपर वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन मर्ज करके देखते हैं। तो यहाँ पर दो ट्रायंगल की फॉर्मेशन और होगी, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया। विजुअलाइज करवा रहा हूँ। 25 और 2 कितने हो गए, 27। ए ऑप्शन एलिमिनेट करो। समझ आ रहा है? चलो मैं इसको हाइड कर रहा हूँ। अभी हमने इन दो पोर्शंस को मर्ज किया। अब आगे बात आती है इस एरिए को इसके साथ मर्ज करो। एक ये बन रहा है, ये देखो, एक ये बना। सिमिलरली यहाँ पर भी मर्जिंग कर दो, आइडेंटिकल ट्रायंगल्स मिल जाएंगी। एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है, मतलब चार और इंक्लूड हो गए। तो 25 और 6 कितने हो गए अभी तक के, 31। आपका सी ऑप्शन भी एलिमिनेट, बाकी कुछ देखने की जरूरत नहीं है। डी ऑप्शन हमारा फाइनल आंसर, क्योंकि हम जितने भी ऑप्शंस और अवेलेबल हैं उनको तो सरपास कर ही चुके हैं, उनको तो अलग से फिगर आउट कर ही चुके हैं ना, ठीक है। तो हमें और फिगर आउट करने की ज़रूरत नहीं है। ये एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच बताई है मैंने आपको। एग्जाम में हमेशा आपको क्वेश्चन को इसी तरह ही अटेम्प्ट करना है, ठीक है, ये मान के चलिएगा बात। चलो आगे देखना चाहेंगे, 31 तो ये वाले हो गए। चलो और भी देख लेते हैं, फिगर आउट कर लेते हैं। अभी तो हमने इसको मर्ज किया था और इनको मर्ज किया, और आगे इसको टारगेट करें तो ध्यान से देखिएगा, एक ट्रायंगल हमारे पास ये बनी, मैं 38 तक आपको पूरी कवरिंग करके बता रहा हूँ। एक ट्रायंगल हमारे पास ये बन गई, कितनी और इंक्लूड हो गई, दो। दिमाग में पिक्चर बना लेना किस किस को कंसीडर कर चुके हो, ठीक है। चलो दो ये मिल गई। इसके अलावा अगर हम बात करें, एक ट्रायंगल ये बन रही है ऊपर की तरफ, एक ट्रायंगल ये बन रही है ऊपर की तरफ, दो और आ गई। क्लियर हो रहा है ना? चाहे रिवाइंड करके देख लेना, कंफ्यूज्ड नहीं होना इन सारी चीज़ों में, क्योंकि कॉम्प्लेक्स चैप्टर है, मान सकते हैं। यहाँ पर मैं फिगर आउट कैसे करवाऊँ मेरी भी मजबूरी है, ठीक है, कि ऐसे ब्रेक करके, बट एग्जाम में आपको ऐसे ब्रेक कैसे कर लोगे, मैं इसमें एनिमेशन दिखा देता, एग्जाम में कैसे कर लोगे? तो जो एक करने का तरीका यहाँ पर रहेगा वही एग्जाम में रहेगा, तो उसी चीज़ को आपको फील करवाना ज़रूरी है। एक ट्रायंगल बड़े वाली ये भी बन रही है, देखो अभी तक के लिए कितनी हो गई, 4 और 4 8 9 10 और 1 11। अभी तक के लिए हमें कितनी मिल चुकी हैं, 36। ठीक है जी, 36 ट्रायंगल्स मिल चुकी हैं। दो और भी मिल चुकी हैं, कौन कौन सी, एक ये बन रही है और एक ये बन रही है। हो गया जी टास्क पूरा, 38 तक पहुंच गए। ओके, बाकी आपको एग्जाम में इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है।
इतना डिटेल में मत जाइए, आप ऑप्शन का रेफरेंस ज़रूर लेके चलना, ऑप्शन एलिमिनेट करते रहो, बट जो भी कंडीशंस में आप कंपोनेंट्स टारगेट कर चुके हो, कंपोनेंट वो स्क्वायर की शेप का है, ट्रायंगल की शेप का है, जो भी आपसे पूछा गया है, आप उनको पैरेलली ऐड करते रहो साइड पे, काउंट करते चलो ताकि ऑप्शन को आप इजीली एलिमिनेट कर सको। ये नहीं है कि आप माइंड में रिटेन करके रखोगे यार 25 तो उसमें आ चुके थे, दो और आ गए 31, ऐसा कभी मत करना, ठीक है, ऐसा कभी मत करना, क्योंकि उस सिचुएशन में आप दो चीज़ों पे टास्क कर रहे हो, एक तो काउंटिंग करने में नंबर याद रख रहे हो और दूसरा शेप से फिगर आउट करने में। अगर दोनों चीज़ें पैरेलली चलेंगी ना तो जो ट्रायंगल्स आप ऑलरेडी काउंट कर चुके होंगे वो रीकाउंट हो सकते हैं, तो रिस्क मत लीजिएगा इस चीज़ का। नेक्स्ट, क्वाड्रिलेटरल्स, चतुर्भुज निकालने हैं। क्वाड्रिलेटरल्स का तो चलो आपको आइडिया हो गई कि क्वाड्रिलेटरल्स क्या होते हैं। चतुर्भुज हमें निकालने हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा केयरफुली अटेम्प्ट करिएगा, ठीक है। चलो निकालते हैं। तो पहले तो सिंगल कंपोनेंट में, इनका कोई ट्रिक नहीं होता। सिंगल कंपोनेंट में एक क्वाड्रिलेटरल ये बन रहा है, ये दूसरा हो गया, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो सिंगल कंपोनेंट में हमारे पास कितने क्वाड्रिलेटरल आ गए, छः। अब हम करेंगे मर्जिंग। अब हम किन्हीं भी दो क्वाड्रिलेटरल्स या दो चतुर्भुज को आपस में मर्ज करके देखते हैं कि कोई और फर्दर क्वाड्रिलेटरल तो नहीं बन रहा। जैसे कि इन दोनों को आपस में मर्ज करो, ये देखो ये दो ही हैं काउंटिंग में, ठीक है जी। चलो एक ये हो गया और दो को मर्ज करें, इन दो को मर्ज करो, एक ये क्रिएट हो रहा है। तो दो क्वाड्रिलेटरल मर्ज करके एक और नया क्वाड्रिलेटरल बन रहा है, ठीक है। तो कितने हो गए, दो। अब हम करते हैं कितनों को मर्ज, तीन को मर्ज। चलो तीन को मर्ज करके देखते हैं। कोई भी तीन क्वाड्रिलेटरल देखो, मर्ज करके देखो, एक दो तीन, इन तीनों को मर्ज करो, एक ये बन गया। इन तीनों को मर्ज करो, एक ये बन गया। तो तीन क्वाड्रिलेटरल को मर्ज करके दो और क्रिएट हो गए। पैरेलली ऑप्शन का रेफरेंस लो, दस तो अभी तक हैं बट सारे ऑप्शन दस से ऊपर ही हैं। चलो अब हम चार को मर्ज करेंगे। चार कौन कौन से मर्ज किए जा सकते हैं, ये देखो एक दो तीन चार, इन चारों को मर्ज करो, एक ये बन गया, एक और आ गया, देखो चार को मर्ज करके तो ग्यारह तो इंक्लूड हो गए। इसके अलावा इसके अलावा हमारे पास बस एक और क्वाड्रिलेटरल बन रहा है, ये बड़े वाला, ये बड़े वाला क्वाड्रिलेटरल, क्योंकि सारा टास्क हम कंप्लीट कर चुके हैं, छोटी शेप से बड़ी शेप्स तक पहुंच चुके हैं। तो फाइनल आंसर हमारा कितना हो गया यहाँ पर, option number C, that is twelve. क्योंकि इस बार का जो एग्जाम हुए हैं उसमें मोस्टली क्वाड्रिलेटरल से रिलेटेड बहुत से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। बाकी दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आपको रेक्टेंगल्स निकालने आते हैं तो क्वाड्रिलेटरल्स भी आते हैं। यहाँ पर भी देखो, चलो सिंगल कंपोनेंट में टारगेट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। तो सिंगल कंपोनेंट में हमारे पास नंबर ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स कितने हो गए, नौ। अब हम करते हैं मर्जिंग।
चलो शेप्स का आइडिया ध्यान से लीजिएगा। एक तो इन दोनों को मर्ज करने पे आ रहा है, पहले देखो एक ही शेप को पकड़ लो, हॉरिजॉन्टली पकड़ लो पहले, फिर हम वर्टिकली शेप्स ढूंढेंगे दो दो को मर्ज करने पे। एक ये बन रहा है, एक इन दोनों को मर्ज करके बन रहा है, तीन हो गए, ये हो गया चौथा और ये हो गया पांचवा। ठीक है, दो को मर्ज कर रहे हैं, अभी तक कितने मिल चुके हैं, पांच। दो को इकट्ठा ही लिख देंगे। अभी हमने हॉरिजॉन्टल शेप्स को टारगेट किया, अब वर्टिकल शेप्स को टारगेट करेंगे दो दो की मर्जिंग में। तो वर्टिकली अगर टारगेट करें तो दो की मर्जिंग में सिर्फ यही मिल रहा है, पाँच और एक कितने हो गए, छः। तो दो की मर्जिंग में हमारे पास नंबर ऑफ क्वाड्रिलेटरल क्वाड्रिलेटरल्स कितने हो गए, छः। अब हम तीन तीन को मर्ज करेंगे। चलो तीन शेप्स को अगर आपस में क्लब करें तो ध्यान से देखिए, ये तीन को मर्ज किया, एक ये बन गया। फर्दर इन तीन को मर्ज करो, एक ये बन रहा है, एक दो तीन। ठीक है, ध्यान से देख लीजिए, क्वाड्रिलेटरल ही है ये भी अवेलेबल आपको। तो तीन तीन की मर्जिंग में हमारे पास दो क्वाड्रिलेटरल्स और क्रिएट हुए। अब चार को मर्ज करो, हाँ जी, चार को मर्ज करें तो कौन कौन सी शेप्स बनेंगी? चार को मर्ज करने पे, चार को मर्ज करने पे बस यही एक दिखाई दे रहा है। और देखो चार मर्ज हो पा रहे हैं? नहीं, पांच मर्ज होंगे। चार को मर्ज करने पे हमें सिर्फ एक ही मिला। अगर हम पांच को आपस में मर्ज करें तो देखो स्टेप बाय स्टेप है, चाहे आप कोई भी फिगर टारगेट कर रहे हो, ट्रायंगल, स्क्वायर्स, क्वाड्रिलेटरल, कुछ भी, कंसेप्ट एक ही है, सीक्वेंस वाइज टारगेट करो। चलो पांच को मर्ज करेंगे तो ये पांच इकट्ठे कर दो, ये देखो पांच कंपोनेंट हैं, इन पांचों को क्लब करो तो ये भी कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच। तो पांच की मर्जिंग में हमारे पास कितने क्रिएट हुए, दो और क्रिएट हुए। ऑप्शन का रेफरेंस लेना चाहो तो एलिमिनेट कर सकते हो अगर कोई होता है तो। अभी तक के लिए देखो कितने काउंट हो चुके हैं, नौ छः पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह और तीन कितने हो गए, बीस। बा, बाकी सारे ऑप्शन देखो बीस से ऊपर ही हैं। चलो उसके बाद अब आगे छः काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, बड़ी बड़ी शेप्स तक हम अप्रोच कर रहे हैं, बड़ी शेप्स तक अप्रोच कर रहे हैं तो कौन कौन सी और इंक्लूड करें, बस फिर तो तीन और रह गई। एक ये बन रही है देखो, ये दूसरी और ये बड़े वाली तीसरी, तीन और इंक्लूड हो रही है। इसमें आप कितने भी कंपोनेंट्स कह सकते हो कि छः कंपोनेंट इंक्लूड हुए, सात कंपोनेंट इंक्लूड हुए, सारे कंपोनेंट्स इंक्लूड हुए, कुछ भी कर सकते हो। तो नौ छः पंद्रह और दो सत्रह और तीन कितने हो गए थे, बीस और तीन कितने हो गए, तेईस जो है हमारा फाइनल आंसर। बड़ी शेप तक अप्रोच कर चुके हैं हम। चलिए नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर भी एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सिंगल कंपोनेंट में हमारे पास सेवन क्वाड्रिलेटरल्स।
दो को आपस में मर्ज करते हैं, कोई भी दो शेप्स, इन दो शेप्स को मर्ज करो, एक तो ये बन गया, इन दो शेप्स को मर्ज करो, एक ये बन गया। तो दो कंपोनेंट्स को मर्ज करने पे दो क्वाड्रिलेटरल और क्रिएट हो गए। तीन को मर्ज करें तो तीन की मर्जिंग में एक तो ये बड़े वाला बन रहा है लंबा सा, एक ये बन रहा है पिलर, ठीक है। तो तीन तीन की मर्जिंग में हमारे पास दो और आ गए। तो ऑप्शन देखो एलिमिनेट हो सकता है, ऑप्शन एलिमिनेट कर देते हैं। सात दो नौ और दो ग्यारह तो मिल चुके हैं, बट सारे के सारे ऑप्शन जो हैं वो ग्यारह से ऊपर ही हैं। चलो एनी हाउ इसके बाद देखते हैं। देखो इसको हमने इंक्लूड कर लिया था, इसको इंक्लूड कर लिया था अभी तक का, बट इसके साथ ये वाली शेप कर लो तो चार इंक्लूड हो जाएंगे। ये देखो ये वाला एरिया एक, इसको इसके साथ इंक्लूड करें तो ये दो, और ये बड़े वाली शेप तीन और आ गए। बस बड़ी शेप तक पहुंच चुके हैं। सात और चार तेरह, सात और चार ग्यारह और तीन कितना हो गया, चौदह जो है हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर बना। तो कॉन्फिडेंट होके ही आंसर देना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ हर एक क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट थर्टी फिफ्थ पे आते हैं। चलो जी देखें, इसमें फिर ट्रायंगल्स काउंट करने हैं, फिगर आउट कर लेते हैं पहले शेप एंटिटी। ये देखो ये बन रही है, जस्ट अ सेकेंड, नहीं ये नहीं इंक्लूड होगी क्योंकि ये एंटिटी आपको डायरेक्टली विजिबल नहीं हो रही ना। इसकी लाइन जो है ये सामने डायगोनल, सामने वाले वर्टेक्स पे होने चाहिए, चाहिए मतलब डायगोनल क्रिएट होना चाहिए था, बट डायगोनली नहीं बन रहा। ये आपको मैनुअली ही क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है, मैनुअली क्वेश्चन सॉल्व करना है। पहले शेप को टारगेट करें तो मैनुअली ही होगा। चलो देख लो, एंटिटी को अगर मैं विजुअलाइज करना चाहूँ तो एक एंटिटी तो ये बनी तीन, दूसरी एंटिटी ये बन रही है छः, ये सात, ये आठ और ये नौ। समझ आ गई बात? अभी हमने अलग अलग एंटिटीज़ को, शेप्स को टारगेट कर लिया। तीन इसमें बनी, तीन इसमें बनी, सात आठ और एक नौ। अब बारी आएगी मर्जिंग की। अब हम मर्ज करना शुरू कर देते हैं। अगर मैं इस वाले एरिया को इस शेप के साथ मर्ज करूं तो ध्यान से देखिए, हमारे पास एक ये वाली ट्रायंगल इंक्लूड होगी। इस वाले एरिया को इसके साथ मर्ज करें तो हमारे पास ये वाली ट्रायंगल इंक्लूड होगी। नौ और दो कितनी हो चुकी हैं अभी तक की, ग्यारह।
नेक्स्ट, इस वाले एरिया को यहाँ मर्ज करके देखें तो एक ये बन रही है, देखो ग्यारह और एक कितने हो गए, बारह। ऑप्शन एलिमिनेट कर दो, ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया। इसके अलावा देखिए दूर से देखने में ज़्यादा क्लियरिटी होती है, ठीक है, तो आप किसी भी मोड में क्वेश्चन को सॉल्व करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हमने इस वाले एरिया को इसके साथ मर्ज कर लिया, इस वाले एरिया को इसके साथ मर्ज कर दिया। अगर कंबाइनली मर्ज करके देखें, ये देखो एक तो ट्रायंगल ये बन रही है, यहाँ से विजुअलाइज करना, एक तो ट्रायंगल ये बन रही है, बट ये काउंट कर चुके हैं हम तीन वाले पोर्शन में, इसको नहीं इंक्लूड करना, ये रिकाउंट हो गया, ठीक है। एक बन रही है ये, ये देखो ये अभी तक कंसीडर नहीं की थी, ये दोनों पोर्शंस हमने ऐड नहीं किए थे ना अभी तक। और एक ये बड़े वाली, ये देखो, ठीक है, दो की फॉर्मेशन और हो रही है, बाकी नहीं इंक्लूड होके बन रहे। तो नौ और पाँच कितने हो गए, चौदह जो है हमारा फाइनल आंसर। हम मैक्सिमम लिमिट तक पहुंच चुके हैं ऑप्शन के थ्रू। फिगर थोड़ी कॉम्प्लेक्स है नो डाउट, फिर ऑप्शन का रेफरेंस ले लिया। चलो आगे की तरफ। अब यहाँ पर तो एंटिटी विजुअलाइज हो ही रही है, ट्रायंगल्स काउंट करने हैं, तो ये देखो आठ इस वाले एरिए में हो गए, आठ इस वाले एरिए में हो गए, आठ और आठ सोलह, सत्रह और एक अठारह। तो अभी तक तो हमें सिंपल वे में अठारह ट्रायंगल्स की शेप जो है वो मिल चुकी है। इसके बाद करेंगे मर्जिंग, मर्ज करना शुरू कर दो। समझ आ गया ना? देखो आठ इस वाले में हो गए, आठ इस वाले में, दो ये हो गए। इसके बाद देखिए कौन कौन सी शेप्स इंक्लूड हो सकती हैं। एक ये बन गया, एक ये बन गया, अठारह और दो कितने हो गए, बीस। ठीक है जी, चलो उसके बाद बाकी सारे ऑप्शन तो बीस से ऊपर ही हैं। हाँ जी, दो और दिखाई दे रहे हैं, ये देखो एक ये बन गया। सिमिलरली सिमिलर शेप वहाँ से भी निकल के आनी चाहिए, फिर सिमिलर शेप, हाँ एक ये बन गया। देखो इस क्वेश्चन को एक तो हमने इस लेवल पे सॉल्व किया तो कितने हो गए, अठारह दो बीस और दो कितने हो गए, बाईस। एक तो इस तरीके से सॉल्व किया। इसका एक दूसरा मेथड भी है, इस वाले एरिए को अलग रख दो, ये कितने हो गए बीच वाले में, बारह। चेक कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः का डबल कितना हो गया, बारह। तीन ये हो गए, तीन ये हो गए, बारह और छः कितने हो गए, अठारह। इसके बाद आप मर्जिंग शुरू कर दो।
ये ज़्यादा बेहतर होता, ये दूसरे मेथड के थ्रू जो मैं बता रहा हूँ। इसको इसके साथ मर्ज करोगे, एक ये बना, एक ये बना, एक ये बना और एक ये बना, बस ख़त्म बात। अठारह और चार कितने हो गए, बाईस। ठीक है, ये अठारह थे, चार ये इंक्लूड हो गए, बाईस जो है हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वाड्रिलेटरल्स ही देखने हैं, वही सिंगल कंपोनेंट में, इनकी कोई ट्रिक नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो सिंगल कंपोनेंट में आए आठ क्वाड्रिलेटरल। मर्जिंग करते हैं, पहले हॉरिजॉन्टली दो दो को क्लब करेंगे। ये देखो, एक ये आ गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा। तो हॉरिजॉन्टली अभी हमने पांच को टारगेट कर लिया है। वर्टिकली देखते हैं कि कोई दो कंपोनेंट इकट्ठे हो गए क्वाड्रिलेटरल बनाते हैं या नहीं। चलो अब करते हैं वर्टिकली मर्ज। एक ही बन रहा है। वर्टिकली देखो, दूर से देखें तो वर्टिकली देखें तो एक ही बन रहा है, तो दो की मर्जिंग में हमारे पास छः क्वाड्रिलेटरल और इंक्लूड हो गए। चलो आगे मर्ज करते हैं तीन को, तीन को मर्ज करके देखते हैं। हाँ जी, पहले तो हॉरिजॉन्टली ये तीन मर्ज कर दो, एक ये हो गया, ये तीन मर्ज कर दो, दो हो गए। तो तीन की मर्जिंग में अभी दो तो मिल चुके हैं, जिसमें हमने क्वाड्रिलेटरल्स कौन से उठाए, हॉरिजॉन्टली। वर्टिकली देखते हैं को, कोई तीन कंपोनेंट मर्ज होके क्वाड्रिलेटरल बना पा रहे हैं या नहीं। और वर्टिकली नहीं, बस तीन की मर्जिंग में हमारे पास सिर्फ दो ही बने। आठ और छः चौदह और दो कितने हो गए, सोलह। बाकी सारे ऑप्शन सोलह से ऊपर ही हैं। चार को अगर मर्ज करना चाहें, हाँ जी, चार को मर्ज करने पे एक दो तीन चार, चार की मर्जिंग में सिर्फ यही एक बन रहा है, चार की मर्जिंग में यही एक क्रिएट हुआ। आगे देखिए, बाकी बाकी तो फिर बड़ी शेप्स ही रह गई, बाकी सिर्फ बड़ी शेप्स ही रह गई फिर तो। इसको इंक्लूड कर लिया, अब एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक बड़े वाला एरिया। ठीक है, तीन और इंक्लूड कर दो, आठ छः चौदह और छः कितने हो गए, बीस। मैक्सिमम नंबर तक हम पहुंच चुके हैं ऑप्शन के थ्रू, तो twenty is the correct answer. Next triangles count करने हैं यहाँ पर भी। चलो पहले तो शेप्स को फिगर आउट कर लेते हैं। एंटिटी विजिबल होनी चाहिए, हाँ एक एंटिटी विजुअलाइज हो रही है, ये देखो, समझ आ गया। तो आठ तो मैं इसमें निकाल रहा हूँ, ओके, तीन मैं यहाँ से भी उठा रहा हूँ, एक एंटिटी यहाँ विजुअलाइज हो रही है, ये देखो, तीन यहाँ से भी उठा रहा हूँ, ये देखो, एक दो इकट्ठा कर दिया, तीन, दो ये हो गए, दो ये वाले हो गए। ध्यान से विजुअलाइज कर लीजिए अभी तक हमने कौन कौन से कंसीडर किए हैं। आठ इस वाली शेप से, तीन इस वाली शेप से और दो हमारे पास वो इंडिविजुअली बैठे हुए हैं। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आठ तीन ग्यारह और दो अभी तक के लिए कितने हो गए हमारे पास, तेरह। अब हम करेंगे मर्जिंग, ठीक है, मर्जिंग शुरू करते हैं। पहले तो मैं इस वाले एरिए को इसके साथ इंक्लूड करना चाहूँगा। सेक्शंस देख लिए ना आपने कौन कौन से हैं यहाँ पर, बस ध्यान रखिएगा आप। पहले मैं इस वाली शेप को इनके साथ इंक्लूड करना चाहूँगा, तो विजुअलाइज कीजिए कोई ट्रायंगल क्रिएट हो भी पा रहा है या नहीं। इसको इसके साथ मर्ज करके नहीं, कोई भी नहीं बन रहा, ये अकेला ही था, ये वाला पोर्शन अलग से था। तो अगर मैं इस वाले एरिए को, ये जिसमें हमने तीन इंक्लूड किए थे, अगर मैं इसको इनके साथ मर्ज करूं तो ध्यान से देखिए हमारे पास एक ट्रायंगल ये बनी, एक ट्रायंगल ये बनी, इसको भी इंक्लूड कर लो, एक ट्रायंगल ये बन गई। कितनी बन गई, तीन और बन गई। समझ पा रहे हो ना? मैं रिपीट कर देता हूँ ये वाला सेक्शन मैंने कैसे काउंट किया। ये देखो ध्यान से, यहाँ पर थे, हमने इसको अलग से देखा हुआ था, इस शेप में आठ ट्रायंगल्स अलग से देखे हुए थे, तो मैंने इस वाले एरिया को पहले इसके साथ मर्ज किया, इसमें एक ट्रायंगल ये विजिबल हुई, एक नंबर, एक ट्रायंगल ये विजिबल हुई, ये दूसरी हो गई। फिर मैंने ये वाला एरिया भी साथ में इंक्लूड कर लिया, क्योंकि ओवरऑल ये हो रहा है तो इसका भी काम खत्म ही कर दो। ये तीसरी ट्रायंगल ये वाली इंक्लूड हो गई, तो वो तीन मैंने यहाँ पर लिख दिए। अब तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो इसके बाद देखते हैं, इसका एरिया इसके साथ इंक्लूड हो गया। अब ऊपर वाले एरिया की बात करते हैं। अगर ऊपर वाले एरिया में ये सिंगल सेक्शन हम ऑलरेडी काउंट कर चुके थे, ये अलग से काउंट कर चुके थे, तो पहले इन दोनों को मर्ज करो, एक ट्रायंगल ये बन रही है, ठीक है जी, एक ट्रायंगल ये इंक्लूड हो गई, ये वाला एरिया इसके साथ क्लब हो गया। अब यही वाला एरिया इसके साथ क्लब करो, इस वाले पोर्शन के साथ, यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो विजुअलाइज करो कौन कौन सी शेप बन रही है, ट्रायंगल की शेप। अब देखते हैं, हाँ एक ये वाली हमने लिखी नहीं ना, ये वाली शेप यहाँ पर ऐड ऑन कर दी। अब ये वाला एरिया इसके साथ अगर हम मर्ज करें तो हमारे पास देखिए ध्यान से ये वाली ट्रायंगल बन रही है, बस यही एक बन रही है, और तो नहीं विजुअलाइज हो रही। चलो फिर भी हम ऑप्शंस को रेफरेंस लेके एलिमिनेट करते हैं। आठ तीन ग्यारह और दो कितने हो गए, तेरह, तेरह और पाँच कितने हो गए, अठारह। बट अभी तक ऑप्शंस जो हैं वो अठारह से ऊपर ही हैं, ठीक है। चलो एक तो शेप यह यहाँ वाली हो गई थी, इसको मर्ज करने पे एक शेप यहाँ वाली हो गई थी, और दूसरा हम बात करें एक शेप ये भी तो बन रही है, ठीक है, एक और इंक्लूड हो गई, तो कितने मिल चुके हैं अभी तक के, उन्नीस।
रिकाउंट करते हैं एक बार, मतलब फिर से प्रोसीजर देख लेते हैं। थोड़ी टिपिकल फिगर है। आठ आए थे इस शेप में, तीन आए थे इस शेप में, इंक्लूड हो गए थे, ठीक है। दो ये वाले काउंट किए थे हमने, क्लियर। ये तो हो गए थे तेरह। इसके बाद हमने तीन कौन से कंसीडर किए, जब ये वाला एरिया जो है इसके साथ मर्ज किया था, एक ये बना था, ये दूसरा बना, अब इसको भी इंक्लूड किया था तो ये तीसरा बन गया था, ठीक है। ये तीन इंक्लूड हो गए थे, ये बड़े वाला, ओके। तीन ये वाले ऐड ऑन कर दिए। फिर इसको इसके साथ मर्ज किए तो एक ये इंक्लूड हो गया, एक ये इंक्लूड हो गया, एक बड़े वाला ये इंक्लूड हो गया, तो ये तीन इंक्लूड हो गए और, ठीक है। तीन और तीन छः, छः और दो आठ और तीन ग्यारह और आठ कितने हो गए अभी तक के, उन्नीस तो हमारे पास बन चुके हैं, ठीक है। चलो भाई, और कौन से पेंडिंग हो सकते हैं थोड़ा देख लेते हैं, क्योंकि थोड़ा रिस्क फैक्टर रहेगा। एक बार कई बार ना क्लोज से विजुअलाइज नहीं होती हैं चीज़ें, फिर भी हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि कुछ स्किप ना हो जाए हमारे हाथ से, क्योंकि ज़िंदगी मौत का सवाल है ऐसे क्वेश्चन के अंदर। तो चलो इस वाले एरिया को इसके साथ मर्ज करके देखा तो एक ही बन रहा था, ठीक है। ये वाला तीन बन रहे थे, तीन ये एक ये चार, इस सेक्शन में आ गए थे चार, इनको मर्ज किया एक ये बन गया था। अरे और भी मिल रहा है, देखो एक और इंक्लूड हो गया, ये देखो छुपा बैठा था, मिला, छुप के बैठा हुआ था ना, ये काउंट ही नहीं हुआ था अभी तक का। एक एक नंबर बढ़ता जा रहा है, देखो रिस्क फैक्टर है ना। अब क्या पता अब आंसर जो है हमारा इक्कीस है या बीस है या बाईस है, क्योंकि अभी तक के लिए देखे हमें कितने मिल चुके हैं, उन्नीस मिल चुके हैं। आठ तीन ग्यारह और दो तेरह, तेरह और तीन सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस बीस। अब इक्कीस भी हो सकता है आंसर, बाईस भी हो सकता है, जैसे कि एक ये वाला डाउटफुल केस था। चलो एक तो ऊपर वाली शेप में ये इंक्लूड हो गया, ये इंक्लूड हो गया था, बड़े वाला इंक्लूड हो गया, ये इंक्लूड हो गया, ये भी इंक्लूड हो गया, बट एक और भी है, ये देखो एक और मिला। सारी शेप्स हमने मर्ज नहीं की ना, यहाँ पर दिक्कत आ रही है, बस इससे आगे कुछ और नहीं होगा, सब कुछ कवर कर लिया, ढूंढते ढूंढते मिल गया। तो ये सारे के सारे कितने बन गए हमारे पास, ट्वेंटी वन। मैं रिपीट ही कर देता हूँ इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखिएगा, रिपीट करने जा रहा हूँ इस क्वेश्चन को। तो पहले तो हमने इस फिगर को अलग से टारगेट किया, ठीक है, इस फिगर को अलग से हैंडल किया था। ओके, अब देखो पहला स्टेप हमारा ये था, इसमें कितने हो गए आठ, आठ और तीन ग्यारह, ये बारह और ये तेरह। इसमें तो आई थिंक कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। अब इसके बाद हमने की थी मर्जिंग। सबसे पहले अगर मैं इस सेक्शन को इसके साथ इंक्लूड करता तो कोई ट्रायंगल नहीं बन रही थी, बट मैंने क्या किया, इस वाले एरिया को इसके साथ इंक्लूड किया तो एक ट्रायंगल ये बनी हमारे पास, दूसरी ट्रायंगल ये बनी हमारे पास और तीसरी ट्रायंगल ये बनी। समझ आ गया? अब इसको इसके साथ क्लब करके देख लिया। अब ऊपर वाले पोर्शन को इसके साथ क्लब कर, इसके साथ क्लब करके देखा तो एक ये बन गई, ठीक है, ये दूसरी और ये तीसरी। यहाँ पर इसने तीन ट्रायंगल्स और क्रिएट कर दी। तो अभी तक के लिए देखो कितनी हो चुकी हैं, तेरह तीन सोलह और तीन कितनी हो चुकी हैं, उन्नीस। ओके, और मोर ओवर इसके साथ साथ एक ये भी बन रही थी, इनके साथ साथ देखो हमने इनको टारगेट किया, एक इसको टारगेट किया, एक ये भी तो बन रही है। देखो मैं इसको हटा के मैं आपको विजिबल करवा देता हूँ। आजा भाई, ये देखो एक ये बन रही है बड़ी और इससे बड़ी शेप ये निकल के आ रही है, तो दो ये इंक्लूड हो गई। तो तेरह छः उन्नीस और दो इक्कीस जो है हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर है। तो जहाँ कहीं भी आपको ऐसी कन्फ्यूजन हो ना, जैसे एक क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लेक्स वे में था, तो ऐसा क्वेश्चन जो है आप एग्जाम में स्किप भी कर सकते हो अगर आपको लगे ना कि नहीं भाई इसमें चांसेस हैं कि गलत हो सकता है। हाँ, अगर आपको ऑप्शन जो है काफ़ी दूर दूर अवेलेबल हैं, ये तो कंसेक्यूटिव नंबर्स ही हैं उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, तो थोड़ा दिक्कत वाला काम हो जाता है। चलो नेक्स्ट देखो, हाँ इसमें जल्दबाजी मत करना, ये वाला जो एंड है यहाँ तक नहीं इंक्लूड, कहीं कहो ये आठ हो गए ये आठ हो गए, ऐसा मत करना। इस शेप को अलग से टारगेट करो। ये कितने हो गए आठ। इसकी बात करें आठ और तीन कितने हो गए ग्यारह, और ये बारह। देखो एक दो तीन, इनको मर्ज करो, ये चार और ये कितने हो गए पाँच। अभी ऊपर वाले सेक्शन को हमने अलग से देखा, नीचे वाले सेक्शन को हमने अलग से देख लिया। आठ और पाँच कितने हो गए तेरह, इसमें हो गए आठ, एक दो तीन, ये चौथा और ये पांचवा, ये छठा भी इंक्लूड कर लो, ऊपर वाले सेक्शन में ही आ रहा है ये भी, ठीक है। ऊपर वाले सेक्शन में कितने हो गए हमारे पास छः, आठ और छः कितने हो गए चौदह। अब हम कर देते हैं इनको मर्ज। अगर हम दोनों को इकट्ठा करके देखें, इकट्ठा करने में बस सिर्फ दो ट्रायंगल और बन रही हैं। ये देखो एक ये हो गई, एक ये हो गई, आठ छः चौदह और दो कितना आ गया सोलह, जो हमारा फाइनल आंसर। इसके अलावा कोई भी और ट्रायंगल क्रिएट नहीं हो रही।
चलो नेक्स्ट फोर्टियथ, आइए इस चीज़ के ऊपर। अब यहाँ से ध्यान रखिएगा, यहाँ पर भी टच नहीं हो रहा ये, ठीक है, कहीं जल्दबाजी में टच करवा दो। अब ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका बताता हूँ। इसे दो पार्ट्स में अगर हम स्प्लिट कर दें तो ध्यान से देखिए, लेफ्ट साइड वाला पोर्शन और राइट साइड वाला पोर्शन जो है आइडेंटिकल है, ये और ये मिलते जुलते हैं। अब सिर्फ एक एरिया में टारगेट करो। एक एरिया में कैसे देखोगे, एक दो तीन चार पाँच, अभी तक के लिए पाँच मिल गई। फिर इनकी मर्जिंग शुरू कर दो। अगर हम इनको आपस में क्लब करना चाहें तो देखिए कौन कौन से बन रहे हैं। ये छठा बन गया, ठीक है, ये छः हो गए इंक्लूड, ये सातवां और ये आठवां। समझ आ गई बात? ये देखो, ये पांच थे सिंगल इंडिविजुअल, ये छठा, ये सातवां और ये आठवां। तो अगर लेफ्ट साइड एरिया में आपके पास नौ है, रादर एक ये भी तो बन रहा है, एक ये भी तो है, तो लेफ्ट साइड वाले एरिया में अगर आपके पास नाइन ट्रायंगल्स हैं तो राइट साइड एरिया में भी नौ ही होंगे, क्योंकि आइडेंटिकल ही तो हैं, मिलती जुलती ही हैं। तो नौ और नौ कितने हो गए, अठारह। तो हम ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, A option eliminate, D option eliminate. But merging में भी बनेंगे तो सी ऑप्शन भी, भी एलिमिनेट, क्योंकि मर्जिंग में आपको क्लियरली एक तो यही दिखाई दे रहा है और एक ये बड़े वाली ट्रायंगल दिखाई दे रही है, तो ये भी एलिमिनेट। अठारह और दो कितने हो गए, बीस, हमारा final answer. Next question number forty one. चलो इसमें कोई एंटिटी विजुअलाइज हो रही हो? हाँ, दो तरीकों से विजुअलाइज हो सकती है एंटिटी। ट्रायंगल्स काउंट करने हैं या तो ऐसे स्प्लिट करके कर लो, तीन तीन की शेप्स में हमें ये दो विजिबल हो रहे हैं, या तो आप ऐसे कर लो। अगर ऐसे नहीं करना तो आप इसको और इसको इंक्लूड कर लो, ठीक है, दैट्स इट. बट ये काफ़ी हो, होच पोच भी हो सकता है, क्योंकि इसके बाद भी आपको मैनुअली क्वेश्चन सॉल्व करना है, सिंगल कंपोनेंट में करोगे, दो दो को मर्ज करोगे, तो बेहतर है इसे लेंदी मेथड से ही सॉल्व कर लेते हैं, थोड़ा कंसेप्चुअली। मैनुअली क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो पहले तो सिंगल कंपोनेंट में आ जाते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। तो सिंगल कंपोनेंट में हमारे पास सेवन ट्रायंगल्स तो क्रिएट हो गई, ठीक है। तो थोड़ा केयरफुली क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे। सेवन ट्रायंगल्स ये क्रिएट हो गई। अब हम मर्ज करेंगे दो दो कंपोनेंट्स को आपस में। अगर दो कंपोनेंट आपस में मर्ज करें तो विजुअलाइज करते रहिएगा। एक तो ये हो गया, ये दो कंपोनेंट मर्ज कर दिए, ठीक है, ये तीसरा और इसके साथ साथ मिलता जुलता ये चौथा, ओके, दो दो कंपोनेंट मर्ज कर दिए अभी तक के लिए। एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है। ध्यान से देखिए, अभी हमने कितनों को मर्ज किया, सिर्फ दो को ही मर्ज किया, और दो दो को मर्ज करने पे हमें कितने मिल चुके हैं, छः। रिपीट करवा दूं क्या?
पहले तो इसे और इसे मर्ज किया, ये देखो एक, ये दो, ठीक है, ध्यान से देखते रहना, दो ये हो गए। इसके बाद ये तीन, ये भी देखो दो कंपोनेंट आ रहे हैं, और ये वाले, ठीक है, दो और दो कितने हो गए, चार, काउंट करते रहना दो की मर्जिंग में, ये भी दो की मर्जिंग में आ रहा है, ये भी दो की मर्जिंग में आ रहा है, तो कितने हो गए अभी तक के, छः। तो दो की मर्जिंग में हमारे पास अभी तक के कितने इंक्लूड हो गए, छः इंक्लूड हो गए, ठीक है जी। चलो आगे बात करते हैं, तीन की मर्जिंग करें, ये देखो तीन की मर्जिंग में एक तो ये बन रहा है, एक दो तीन, तीन की मर्जिंग में एक ये क्रिएट हुआ, ठीक है, तीन की मर्जिंग में एक ये भी बना, तीन की मर्जिंग में एक ये भी बन रहा है, तो तीन की मर्जिंग में हमारे पास कितने आ रहे हैं, चार ट्रायंगल्स और क्रिएट हो गए। बताओ कोई दिक्कत यहाँ तक? चार ट्रायंगल्स हमारे पास और क्रिएट हो गई। अब हम ट्रिक और लगा सकते थे वैसे, अगर मैं इस सेक्शन को अलग से हैंडल कर लेता, छः इसमें आ गए, इसको अलग से हैंडल कर लेता, तीन इसमें आ गए, छः तीन नौ और दो कितने हो गए, ग्यारह, वैसे भी कर सकते थे वैसे, बट उसके बाद मैनुअली तो करना ही पड़ता आपको किसी भी वे में। अरे दो की क्लबिंग में हमने दो स्किप कर दिए, ये देखो अगर हम दो को मर्ज करेंगे तो ये भी तो बन रहे थे दो, ठीक है, इसमें मैं और इंक्लूड कर रहा हूँ दो की क्लबिंग में, आठ हो रहे हैं। ओके चलो ऑप्शन का रेफरेंस लो, ऑप्शन एलिमिनेट कर दो एक बार। तो अभी तक के लिए कितने हो चुके हैं, सात छः तेरह चार सतारह और दो कितने हो गए, उन्नीस। और चेक कर लेते हैं, हाँ एक बड़ी वाली ट्रायंगल रह गई, ये वाली, उन्नीस और एक कितना हो गया, बीस। तो ट्वेंटी जो है यहाँ पर हमारा फाइनल आंसर बना, क्योंकि बड़ी शेप तक अप्रोच कर चुके हैं हम। नेक्स्ट देखिए, चलो इस क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले क्या हमारी कोई एंटिटी यूज़ हो सकती है, क्या क्वेश्चन को मैनुअली सॉल्व करना सही रहेगा। तो वही बात आती है ना, ये देखो ये वाली शेप अलग से रख लो आप, इस शेप को अलग से रख लो, ये वाली शेप देखो छः इसमें हो जाएंगे, तीन इसमें हो जाएंगे, ठीक है। मैनुअली करना चाहें तो मैनुअली कर लो। तो पहले कोई एंटिटी नहीं, मैनुअली कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। चलो देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सिंगल कंपोनेंट में हो गए सात। अब दो दो कंपोनेंट्स को आपस में मर्ज कर, दो कंपोनेंट ये उठा लो, एक ये बन गया, ओके। दो कंपोनेंट ये उठा लो, ये दूसरा हो गया। दो कंपोनेंट ये उठा लो, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और ये छठा, ठीक है। तो दो कंपोनेंट्स आपस में मर्ज होके छह ट्रायंगल्स क्रिएट कर रहे हैं। दो कंपोनेंट मर्ज होके दो और भी बना रहे हैं। ये देखो, ये दो कंपोनेंट इकट्ठे उठा लिए, ये पिछली फिगर ही है एक तरह से, कहीं ना कहीं मिलती जुलती। छः और दो कितने हो गए, आठ। अब इसके बाद बात करते हैं, अब हम तीन कंपोनेंट्स को मर्ज करेंगे। तीन कंपोनेंट्स मर्ज करें, ये तीन कंपोनेंट उठा लो, ये देखो एक ये हो गया, ये दूसरा, ये देखो एक, ये दो, ठीक है, ये तीन। मोटा मोटा तो ये दिख गया तीन कंपोनेंट में। और विजुअलाइज कर लेते हैं तीन कंपोनेंट्स में, और विजुअलाइज करते हैं। हम्म कौन कौन सा इंक्लूड किया है, एक, ये दो और ये तीन। इधर दो कंपोनेंट आ रहे हैं, वहाँ से देखें तो तीन कंपोनेंट में एक ये भी इंक्लूड हो रहा है, चार बन गए। देखो ऑप्शन का रेफरेंस लो, देखो कोई ऑप्शन एलिमिनेट होता है या नहीं। तो सात छः तेरह, तेरह और दो पंद्रह और चार कितने हो गए अभी तक के, उन्नीस। बट सारे ऑप्शंस जो हैं हमारे पास उन्नीस से ऊपर ही हैं, उन्नीस से ऊपर हैं, ठीक है। अब देखा जाए लास्ट में मेरे पास सिर्फ एक ही ऑल्टरनेट रह जाता है, क्योंकि चार कंपोनेंट कहीं भी मर्ज होके ट्रायंगल की शेप नहीं बना रहे। चार बड़ी ट्रायंगल यहाँ पर दिखाई दे रही है क्योंकि मैं मैक्सिमम ऑप्शन को टारगेट करके चल रहा हूँ। ये सारे के सारे उन्नीस तो हो गए, बट अगर मैं सारी शेप्स को इकट्ठा करके देखूँ तो ये तीन कंपोनेंट में हम इंक्लूड कर चुके हैं इनको, तीन कंपोनेंट में ये भी इंक्लूड हो चुके हैं। चलो फिर और कौन से रह गए, एक तो ये बन रहा है बड़े वाला, एक ये बन रहा है बड़े वाला, ओके, एक ये बन रहा है। कितने हो गए, उन्नीस और तीन कितने हो गए, बाईस। नेक्स्ट और कोई बनता हो तो मैं तो चाहता हूँ इस क्वेश्चन को फिर से देखा जाए, आपके लिए समझना थोड़ा कॉम्प्लेक्स रह रहा होगा, है ना।
चलो फिर से देखते हैं एक बार, एक बार रिपीट कर देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। सिंगल कंपोनेंट में देखते हैं पहले, एक दो तीन चार पाँच छः सात। फिर हम दो दो कंपोनेंट्स की मर्जिंग करके चल रहे थे, इन दोनों को मर्ज किया, एक ये बन गया, इन दोनों को मर्ज किया, ये दूसरा आ गया। ऐसे ही साइक्लिक ऑर्डर में चलते जाओ, इन दोनों को मर्ज किया, ये तीसरा, ओके, इन दोनों से तीन हो गए। ये देखो, ये चौथा, ये पांचवा और ये छठा, छठे के बाद ये सातवां और ये आठवां। तो दो कंपोनेंट को मर्ज करने पे हमारे पास आठ बन रहे थे। चलो इसके बाद हमने देखा दो कंपोनेंट इंक्लूड हो गए, तीन कंपोनेंट मर्ज किए, एक ये बन रहा था, तीन कंपोनेंट मर्ज किए, एक ये बन रहा था, तीन कंपोनेंट मर्ज किए, एक ये बन रहा है, तीन कंपोनेंट मर्ज किए, एक ये बन रहा है। तो तीन कंपोनेंट्स को मर्ज करने पे हमारे पास चार ट्रायंगल्स और इंक्लूड हुई, बट तीन कंपोनेंट को ही मर्ज करने पे एक ये भी बन रहा था, पाँच आ गई। यहाँ पे दिखा देता हूँ ये पांच कौन कौन सी हैं। एक तो तीन कंपोनेंट ये मर्ज हुई, एक तीन कंपोनेंट ये मर्ज हुए, एक तीन कंपोनेंट ये मर्ज हुए, एक तीन कंपोनेंट ये मर्ज हुए, ये भी तीन मर्ज होके एक और ट्रायंगल बना रहे थे, तो कितने हो गए पाँच। चलो अभी तक के लिए कितने मिल चुके हैं, सात आठ पंद्रह और पाँच बीस। अब ये वाला एरिया हमने कवर कर लिया, ये एरिया कवर कर लिया, बट ये बड़े वाला एरिया अभी तक कवर नहीं किया था, ये बड़ा एरिया हमने अभी तक कवर नहीं किया, सारा मिला के ये कवर नहीं किया, तो तीन और बन चुके हैं, बीस और तीन तेईस हमारा मैक्सिमम ऑप्शन है। तो इसी को ही हमें ऑप्ट करना होगा। ऑप्शन का रेफरेंस लेके करा तो वो ज़्यादा बेहतर हुआ हमारे लिए, ठीक है। एक सेकेंड भाई, गर्मी हो रही है। चलो करें नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर स्विच। अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में देखते हैं एंटिटी यूज़ हो सकती है ट्रायंगल्स काउंट करने, तो एंटिटी हमारे पास यूज़ हो सकती है। कौन सी? ये वाली देखो, इस एंटिटी को आप यूज़ कर सकते हो। इस एंटिटी में हमारे पास कितनी हो गई, आठ। ये देखो, ये नौवीं, नौ और तीन बारह और एक तेरह। ये देखो, ये तीन भी तो बन रहे हैं इस वाले में, आठ तीन ग्यारह, बारह और एक तेरह। अब हम तेरह से आगे चलेंगे। यहाँ से अपना टाइम सेव कर लिया हमने, एंटिटीज़ जो हैं हमारे पास विजुलाइज हो चुकी हैं, ठीक है। अब इसके बाद मर्जिंग करना शुरू कर देते हैं। अगर मैं इस वाले एरिया को इसके साथ मर्ज करता तो ध्यान से देखिएगा, एक तो ट्रायंगल ये बन रही है, एक ये बड़ी वाली ट्रायंगल बन रही है।
ठीक है, ध्यान से देखिए, रिपीट कर देता हूँ। यहाँ से तीन ट्रायंगल्स क्रिएट हो रही हैं हमारे पास। ये वाला सेक्शन अलग से देखा था, ये वाला सेक्शन अलग से देखा था, मैंने इसको इसके साथ इंक्लूड किया। एक ये बन गई नंबर एक, ये बन गई नंबर दो और ये बन गई नंबर तीन। तो तेरह और तीन सोलह तो हो चुके हैं अभी तक। अब आगे चलो, अब इस वाले एरिए को इसके साथ मर्ज करें तो कोई ट्रायंगल की शेप नहीं निकलेगी, तो इसको तो साइड पे रखते हैं। बट इस वाली एरिए को इसके साथ मर्ज करें, ये देखो ये वाला सारा एरिया इसके साथ मर्ज करते हैं तो एक ट्रायंगल ये बन रही है, एक ट्रायंगल ये बन रही है, दो और बन गई। रिपीट कर देता हूँ कौन कौन सी बनाई अभी तक मैंने, ध्यान में रखिएगा किस किस को इंडिविजुअली टारगेट किया था। वन टू, ये दो मैंने यहाँ पर कंसीडर कर दिए। ठीक है जी, चलो अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब इस वाली शेप को यहाँ पर अगर हम मर्ज करके देखें तो यहाँ से कोई भी ट्रायंगल विजुअलाइज नहीं हो रही, बट ये ज़रूर बन रही है। ये देखो ये वाली ट्रायंगल ज़रूर बन रही है। चलो ऑप्शन का रेफरेंस ले और एलिमिनेट करना शुरू कर देते हैं। तेरह तीन सोलह और तीन कितने हो गए अभी तक के, उन्नीस तो हमारे पास क्रिएट हो चुके हैं। तो इस उन्नीस से आगे की हम बात करके देखेंगे, इस उन्नीस से आगे की बात करके देखेंगे। बड़ी शेप तक इंक्लूड करें, सारा पोर्शन इंक्लूड हो ही चुका है, तो देखा जाए तो इसको हटाइए। ये वाली बड़ी ट्रायंगल हमने काउंट कर ली थी इस वाले एरिया में, जब हमने एक दो, हाँ ये बड़ी वाली ट्रायंगल हमने काउंट कर ली थी। इसको जब इसके साथ मर्ज किया था तो ये वाली पेंडिंग रह गई है शायद, ये वाली ट्रायंगल हमने काउंट नहीं की। ठीक है, एक ये कंसीडर हो गई बस, और तो कोई क्रिएट हो ही नहीं रही। ट्वेंटी ही आ रहा है, इसके अलावा कोई और ट्रायंगल की शेप नहीं दिखाई दे रही। सारे वर्टिसीज भी वर्टिसेस भी फिगर आउट कर लिया हमने। ठीक है जी, नेक्स्ट आगे इस शेप में देखिए एंटिटी विजुअलाइज हो रही होंगी, बारह ऊपर की तरफ है, बारह नीचे की तरफ। ये देखो इस सेक्शन में बारह हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः का डबल बारह, इस पर इधर भी कितने होगी बारह, बारह और एक कितने हो गए तेरह। ठीक है, मर्ज कर दें, पहले इन दोनों को मर्ज करेंगे, एक दो तीन चार। ठीक है जी, अरे क्या कर दिया मैंने, रिपीट कर रहा हूँ। देखो दो पार्ट्स में स्प्लिट किया ना, ये देखो बारह इधर है, बारह इधर है, चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस। मैंने एक फिगर ही काउंट की थी। इसके अलावा इन दोनों को मर्ज करें तो चार और बन रही हैं, एक दो तीन चार, पच्चीस और चार कितनी हो गई, उनतीस। चलो आगे मर्ज करके देखिए, इसको इसके साथ मर्ज कर दिया, आगे फर्दर मर्ज करें तो और शेप नहीं बन रही। Twenty nine is the correct answer. Quadrilaterals single component में आइए, एक दो तीन, तो सिंगल कंपोनेंट में तो तीन बन रहे हैं, प्लस अब दो कंपोनेंट्स मर्ज करते हैं, दो कंपोनेंट्स को मर्ज करो, दो कंपोनेंट मर्ज करेंगे हॉरिजॉन्टली एक तो ये बन रहा है, वर्टिकली ये नंबर दो, ये नंबर तीन, ठीक है जी। तो दो कंपोनेंट्स मर्ज होके तीन और बना रहे हैं, आगे इंक्लूड करो। चलो जी दूर से थोड़ा देखते हैं, दो कंपोनेंट्स, अरे दो कंपोनेंट्स मिलके और भी बन रहे हैं अभी। फिट अभी कौन से बनाए, इसको इकट्ठा किया, इन दोनों को इकट्ठा किया, इन दोनों को, ये दो भी तो इकट्ठे हो रहे हैं हॉरिजॉन्टली, ये भी तो क्वाड्रिलेटरल लिया है। तीन और दो अभी तक के कितने हो गए, पाँच। तो दो कंपोनेंट्स को मर्ज करके हमारे पास पांच ट्रायंगल्स बनी। अब आगे तीन कंपोनेंट्स मर्ज करने की बारी, तीन कंपोनेंट यही होंगे इकट्ठे, तभी एक क्वाड्रिलेटरल क्रिएट होगा, है ना। विजुअलाइज कर लेते हैं इजीली। तो तीन कंपोनेंट से बस यही एक बन रहा है, तीन कंपोनेंट से एक ये आ गया, चार कंपोनेंट्स हो सकते हैं, हाँ जी चार कंपोनेंट्स, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, नहीं ये पेंटागन बन जाएगा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ही इंक्लूड हो रहे हैं, एक ये बन गया और एक बड़े वाला बन गया, दो और क्रिएट हो गए, तीन पाँच आठ और तीन ग्यारह जो है हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर। फोर्टी फिफ्थ का आंसर क्या आ गया, बी। क्वाड्रिलेटरल्स एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो सिंगल कंपोनेंट में आ गए हमारे पास आठ क्वाड्रिलेटरल। मर्जिंग कर दे, दो दो को इकट्ठा करना शुरू करो, पहले हॉरिजॉन्टल शेप्स में एक बस, बाकी वर्टिकली बन जाएंगे, ये दो, ये तीन और ये चार।
चलो इसके बाद तीन मर्ज करते हैं। हाँ जी देखो तीन मर्ज होके क्वाड्रिलेटरल नहीं बना रहे, तो फिर कौन से बन सकते हैं? देखो डायरेक्टली पांच इंक्लूड हो रहे हैं, चार भी नहीं इंक्लूड हो रहे, एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है। ध्यान से विजुअलाइज कर लीजिए, आठ और चार बारह, बारह के बाद हमारे पास दो और इंक्लूड हो गए हैं ये, ठीक है, जिसमें कि पाँच पाँच क्वाड्रिलेटरल क्रिएट हो रहे हैं। चलो इसके अलावा आपका भी एक बार दिमाग हिल जाएगा देखना, इतने सारे क्वेश्चन करोगे ना काउंटिंग ऑफ फिगर के, और इधर तो एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, बताओ। हम्म, सारी चीज़ें मिक्स हो जाती है ना। हाँ एक तरह की शेप हो वो अलग सिनेरियो है कि अकेले ट्रायंगल्स काउंट कर रहे हैं, फोकस रहता है ना कि हाँ ट्रायंगल ही दिखाई दे रहा है, आदत बन जाती है। कभी क्वाड्रिलेटरल आ रहा है, कभी ट्रायंगल आ रहा है, कभी क्या आ रहा है, कभी क्या आ रहा है, है ना। चलो तो आठ और चार बारह हो चुके थे, हमने दो और कौन से इंक्लूड किए, एक ये वाला बना दिया, एक ये वाला बना दिया, ठीक है, बस ख़त्म है बात। अगर दो ये वाले इंक्लूड हो चुके थे, फिर दो बड़े ही रह गए बस, एक ये और एक कंप्लीट। आठ चार बारह और चार सोलह हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वाड्रिलेटरल्स ही देखने हैं यहाँ पर भी, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात के बाद दो दो की मर्जिंग, एक दो तीन और ये चार। अभी हमने हॉरिजॉन्टली टारगेट किए, वर्टिकली शेप में एक ही क्वाड्रिलेटरल बन रहा है, पाँच। चेक कर लो, वर्टिकली शेप में सिर्फ एक ही क्वाड्रिलेटरल बन रहा है। चलो अब हम क्लब करेंगे तीन तीन को, तीन तीन को आपस में क्लब करो। तीन की शेप में एक तो ये इंक्लूड हो रहा है, तीन की शेप में सिर्फ एक ही दिखाई दे रहा है, हाँ बस और नहीं है। इसके अलावा दो ये भी बन रहे हैं और एक बड़े वाला हिस्सा, ठीक है, कितने हो गए तीन, सात पाँच बारह और चार सोलह। सी ऑप्शन तो वेरीफाई करना है क्या? हाँ जी वेरीफाई करें, रिपीट करके देखें क्या इसे गड़बड़। सात ये हो गए, एक दो तीन चार एक पाँच, ठीक है। तीन कंपोनेंट्स की मर्जिंग में, अरे तीन कंपोनेंट्स की मर्जिंग में दो बन रहे हैं, एक दो तीन, एक तो ये बन गया, एक दो तीन ये भी तो बन रहा है, तो ये दो हैं, बाकी कंप्लीट बन रहे हैं।
सात पाँच बारह और पाँच सत्रह जो है हमारा फाइनल आंसर होना चाहिए। Seventeen is the final answer. ये तीन तो मैंने आपको बता ही दिए थे, एक ये वाला हो गया, एक ऊपर वाला और एक कंप्लीट। नेक्स्ट ट्रायंगल्स देखने हैं, त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करनी है। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 48। कोई एंटिटी बन रही है? नहीं, मैनुअली ही सॉल्व कर लेते हैं। एंटिटी विजिबल तो है, दो एंटिटीज विजिबल हो रही हैं, ये देखो, एक ये बन रही है, एक ये बन रही है, तो कोई फ़ायदा नहीं है। मैनुअली सॉल्व करते हैं। पहले सिंगल कंपोनेंट को टारगेट करो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, बस एक दो तीन, इसके अलावा ये चौथी, ये पांचवी, ये छठी, ये सातवीं, तो सही बन रही है। या इकट्ठा देख सकते थे, दो दो को मर्ज करें अगर तो, एक दो तीन चार पाँच छः, दो की मर्जिंग में छः इंक्लूड हो गए। क्लियर? रिवाइंड करके देख लेना, दिक्कत आए तो। मार्किंग कर देता हूँ मैं, रिपीट कर देता हूँ। दो कौन कौन से मर्ज किए, पहले तो इन दोनों को मर्ज किया, फिर इन दोनों को मर्ज किया, देखो, फिर इन दोनों को मर्ज किया, ओके। उसके बाद दो शेप्स और कौन सी इंक्लूड हुई, फिर इन दोनों को मर्ज किया, ये देखो, फिर इन दोनों को मर्ज किया, फिर इन दोनों को मर्ज किया, तो ये हमारे पास कितनी होगी, छः। अब तीन को अगर मैं क्लब कर लेता तो तीन की क्लबिंग में एक तो ये आ रहा है, ये देखो तीन कंपोनेंट इकट्ठे आ रहे हैं, तीन को मर्ज करने पे एक ये इंक्लूड हो गया, ठीक है, और तीन क्लब नहीं हो रहे। चलो आगे देखते हैं। इनके अलावा इनके अलावा वर्टिसेस से ही हम ट्रायंगल बनाना शुरू कर देते हैं। ये वर्टेक्स है, बस यही एक ट्रायंगल बना। इस वर्टेक्स से बस यही एक बन रहा है, इस वर्टेक्स से नहीं बन रहा कोई भी, यहाँ इस शेप से नहीं बन रहा, एक ये बना दिया, ये भी दो में मर्ज हो गया था, नहीं, बस इसके अलावा कोई भी विजिबल नहीं है। और तो सात छः तेरह और एक कितना हो गया, चौदह जो है। देखिए ऑप्शन का डिफरेंस भी देखो कितना है, जब चौदह के बाद में मिलने में मुश्किल हो रही है ना आपको, चलो एक आधा मिल जाता, चौदह के बाद हम पंद्रह पे आ जाते, सोलह पे आ जाते, फिर तो हम क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें। अब चौदह के बाद इतना हमने गौर से देख लिया, पंद्रहवें तक हम पहुंच ही नहीं पा रहे हैं। और ऑप्शन का रेफरेंस भी देखो, चौदह के बाद डायरेक्टली कितना है, अठारह। हाँ, अगर हमारे पास ऑप्शन होता ना पंद्रह है या सोलह है, तो मेरे मन में डर रहता भाई एक आधा स्किप ना हो जाए मुझसे। अब चौदह के बाद डायरेक्टली अठारह पे आ रहे हैं और तो विजुअलाइज भी नहीं हो रहे, तो यहीं से आप कॉन्फिडेंस के साथ अपना आंसर मार्क कर सकते हो, कोई घबराने वाली बात नहीं है फिर, ठीक है जी। चलो आगे देखो।
स्टार की शेप है, प्रॉपर स्टार नहीं है, मैनुअली ही क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एक दो ट्रायंगल ही काउंट करने हैं, तीन, ये चार, ये पाँच और ये छः, ये सात, ये आठ, नौ, दस। तो हमारे पास कितनी ट्रायंगल्स की शेप आ गई अभी तक? हमें अगर इसे नॉर्मली क्वेश्चन को सॉल्व करना था तो दस ट्रायंगल्स क्रिएट हो गए। ये सिंगल कंपोनेंट की शेप दे रहे हैं, ठीक है, ये सिंगल कंपोनेंट्स की शेप दे रहे हैं ट्रायंगल्स के केस में। अब हम कर देते हैं मर्जिंग। यहाँ से शुरू करो, इस वर्टेक्स को उठा लो पहले, यहाँ से साइक्लिक ऑर्डर में चलते रहेंगे। एक तो ये बन गया, ठीक है, और यहाँ से दो कंपोनेंट उठ सकते हैं, नहीं। अब इसकी बारी, एक ये बन गया, कितने हो गए दो। अब इसकी बारी, ये कितने हो गए तीन। अब इसकी बारी, ये कितने हो गए चार। अब इसकी बारी, ये कितने हो गए पाँच। अब इसकी बारी, ये कितने हो गए छः। समझ आ गई बात? तो दस और छः कितने हो गए सोलह। ऑप्शन एलिमिनेट कर दो, हाँ जी, ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो आप। ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट, सोलह सत्रह होने चाहिए, मतलब एक हमने स्किप कर दिया, ऐसा किया। चलो देख लेते हैं एक बार। एक ये बना दिया यहाँ से, ये नंबर दो हो गया, ये नंबर तीन हो गया, ठीक है। इसके बाद ये नंबर चार, ये हो गया पाँच, और यहाँ से छठा नंबर। और कौन सा क्रिएट हो रहा है भाई, क्योंकि ऑप्शन तो सत्रह गिवन है, अभी तो हमारे पास छः अवेलेबल हुए हैं। एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच और ये छः। अरे ये भी तो दिखाई दे रहे, देखो इतना बड़ा नहीं दिखाई दे रहा आपको, क्योंकि बाकी सारे तो इंक्लूड कर ही चुके थे हम। यहाँ से ट्रायंगल की शेप नहीं आ रही, ये देखो ये बेंड आ रहा है, इसको मत काउंट करना। सेवनटीन हमारा फाइनल आंसर। चलो क्वाड्रिलेटरल्स काउंट करने हैं इस क्वेश्चन के अंदर। पहले सिंगल कंपोनेंट में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दो की मर्जिंग कर दें। दो की मर्जिंग में देखो पहले हॉरिजॉन्टली एक, इन दोनों को इकट्ठा कर लिया, ये दो, ये तीन, इन दोनों का चार, ये पाँच। हॉरिजॉ वर्टिकली देखें तो पाँच के बाद ये छठा और ये सातवां, तो सात ये बन गए। अब मर्ज करते हैं तीन कंपोनेंट्स को। तीन कंपोनेंट्स, तीन कंपोनेंट, एक तो ये ये तीनों इकट्ठे उठा लो। तीन कंपोनेंट वाला थोड़ा केयरफुली देखना, क्योंकि ये अनइवन सी फिगर भी मर्ज होके कोई ना कोई क्वाड्रिलेटरल की शेप आपको दे सकती है। ये तीनों इकट्ठे ही उठा लो हॉरिजॉन्टली, ये तीनों इकट्ठे उठा लो, ये देखो ये तीनों इकट्ठे उठा ली। अभी तक के लिए कितने बन गए, तीन। ये देखो ये अनइवन सा दिखा रहा है ना, ये भी तो तीन ही है। तो तीन कंपोनेंट में मर्ज करने पे कितने क्वाड्रिलेटरल मिले हमें, चार। अब इसके बाद इसके बाद बात करते हैं, चलो चार कंपोनेंट से इंक्लूड करें तो चार कंपोनेंट को इंक्लूड करने पे सिर्फ एक ही बन रहा है। अब बाकी शेप्स को टारगेट कर लेते हैं, कौन कौन सी रह गई। एक तो हो गया ये वाला क्वाड्रिलेटरल, ये नंबर दो हो गया, ये नंबर तीन हो गया, और बड़े वाला नंबर चार। तो आठ सात पंद्रह और पाँच बीस और चार चौबीस, मैक्सिमम ऑप्शन ही हमारे पास चौबीस है। नेक्स्ट ट्रायंगल्स काउंट करने हैं इस फिगर के अंदर। चलो जी त्रिभुज, एंटिटीज टारगेट कर लेते हैं। एंटिटीज ही विजुअलाइज हो रही हैं सारी की सारी। ये देखो एक एंटिटी ये दिख गई, तीन, तीन और तीन छः, छः और तीन नौ, नौ और तीन बारह, चार एंटिटीज विजुअलाइज हो गई। तो बारह ही हैं, इसके अलावा मर्जिंग में दिखाई नहीं दे रहा और कुछ। देखो तीन इस बेस पे हैं, तीन इस बेस पे हैं, तीन इस बेस पे, तीन इस बेस पे। इनको आपस में मर्ज करो, नहीं, ये भी क्वाड्रिलेटरल बन रहा है। Twelve is the final answer. चार एंटिटीज विजिबल हो रही हैं, वो भी आइडेंटिकल। नेक्स्ट इस क्वेश्चन में आइए। एक तो इस शेप को हम ऐसे कवर करते हैं, पहली बात तो ये वाला एरिया ये ऐसे, ठीक है। इसमें कितने हो गए, आठ। इस आठ के अंदर ये पूरा सेक्शन इंक्लूड हुआ, ये पार्ट्स को हमने इंक्लूड नहीं किया। इसमें भी ये पूरा सेक्शन इंक्लूड हुआ, इनको अभी पार्ट्स में इंक्लूड नहीं किया, ध्यान रखिएगा। तो इन आठ में मैं और जोड़ने लगा हूँ। पहले तो इस सेक्शन में देखो अलग अलग और कौन सी बनती थी, एक और दो, इसको तीसरा नहीं काउंट करना, रीकाउंट हो जाएगा ना। तो एक दो, ये तीसरी और ये चौथी, चार ये हो गए, इसमें दो हो गए, इसमें दो हो गए। अब इधर आ जाइए, इस वाले सेक्शन के अंदर ये देखो एक, ये दो छोटी छोटी बन रही हैं। अब इन्हीं के अंदर ही मर्जिंग शुरू कर दो, दो ये हो गए, इन दोनों को मर्ज करो, ये तीन हो गया, इन दोनों को मर्ज करो चार, और इकट्ठा देख लो पाँच। समझ आ गया। पाँच के बाद इन दोनों को मर्ज करो ये छः, और इन दोनों को मर्ज करो ये सात। क्लियर हुआ? तो सात और इंक्लूड हो रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इसी शेप में। मैं इसी शेप में रिपीट करवा देता हूँ फिर से आपको एक बार, ध्यान से समझना। एक, ये दो, तो ये हो गई, छोटी छोटी बन रही थी। फिर इनको इकट्ठा किया, ये तीन और ये चार, और सभी को इकट्ठा किया, यहाँ से कितनी आ गई, पाँच। ठीक है, पाँच के बाद ये छठी और ये सातवीं। तो ये वाले सात जो है मैंने यहाँ पर इंक्लूड किए हैं। आई थिंक इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो आठ और चार बारह और सात कितने हो गए, अब हमारा फाइनल आंसर आ गया ट्वेंटी, सॉरी नाइनटीन, क्योंकि सारे पोर्शन को हमने इंडिविजुअली भी देख लिया और क्लब करके हमने इस शेप में से पहले ही कंक्लूड करके रख लिए थे कि आठ ट्रायंगल्स ही विजिबल विजिबल हो सकते हैं, इसके अलावा कोई और नहीं बन रही। थोड़ा सा टाइम टेकिंग था, वो भी इस सेक्शन के भी आप। ठीक है जी, चलो बढ़ते हैं अगले की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर भी ऐसी ही शेप आप पहले ही कंक्लूड करके रख सकते हो। अगर पहले ऐसे इंक्लूड नहीं करना तो इसे तीन पोर्शन में डिवाइड कर देते हैं हम। ये देखो, एक ये हो गया सेक्शन, एक सेक्शन ये हो गया, एक सेक्शन ये बैठा हुआ है, तो आठ इसमें है, आठ इसमें है और छः इसमें है। ये देखो तीन इस इधर हो गए और तीन ये वाली बड़ी वाली शेप में हो गए। विजुअलाइज हो रहे हैं ना, इधर छः हो गए सारे का सारा इस सेक्शन में, इसमें आठ है, इसमें आठ है, आठ आठ सोलह और छः कितने हो गए, बाईस। ऑप्शन एलिमिनेट हो सकता है डायरेक्टली। अगर हम इन दोनों को क्लब करें, जंक्शन पॉइंट बन रहा है, ये देखो एक ये बन गया और एक ये बन गया, बाईस और दो कितने हो गए हमारे पास, चौबीस। तो हमारे पास बी ऑप्शन भी एलिमिनेट। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखो, अब इन शेप्स को हमने मर्ज तो कर लिया, इसमें हो गए छः आठ आठ सोलह छः बाईस, इनको मर्ज कर लिया दो बन गए। इसको इसके साथ मर्ज करके देखो, हाँ जी, अगर मैं इसको इसके साथ मर्ज करके देखूं तो एक ट्रायंगल ये क्रिएट हो रही है, इसको इसके साथ मर्ज करके देखें तो एक ट्रायंगल ये क्रिएट हो रही है। दैट्स इट। हाँ, ट्रायंगल ही काउंट करने हैं। बाईस और दो चौबीस और दो कितने हो गए, डी ऑप्शन जो है हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर आया, दैट इज़ ट्वेंटी सिक्स। ठीक है जी, फोर। चलो कैसे करोगे इसे, पहले तो स्प्लिट कर दो इस तरह, बट यहाँ पर क्वाड्रिलेटरल निकालने हैं, ट्रायंगल नहीं निकालने, सॉरी फॉर दैट। यहाँ हमें क्वाड्रिलेटरल्स इंक्लूड करने हैं। ठीक है, चलो चतुर्भुज, तो सिंगल कंपोनेंट में तो कोई भी नहीं है, डायरेक्टली मर्जिंग ही शुरू होगी। इसे थोड़ा केयरफुली अटेम्प्ट करना होगा, ध्यान से देखिएगा। एक तो ये बन गया, ये नंबर दो साइड पे रख दो इनको, ये वाले दो साइड पे रख दिए हमने, ठीक है, ये दो साइड पे रख दिए। इसके अलावा ये देखो, ये भी चतुर्भुज है, दो ये वाले साइड पे रख दो, चार हो गए। छोटी से बड़ी शेप की तरफ हम स्विच कर रहे हैं, जहां पर भी क्वाड्रिलेटरल दिखाई देंगे, ठीक है। इसके अलावा ये देखो, ये भी क्वाड्रिलेटरल है, ये भी क्वाड्रिलेटरल है, चार चार साइड हो गई, दो ये इंक्लूड हो गए, ठीक है, छोटी से बड़ी शेप की तरफ। उसके बाद बस दो और रह गई, एक ये है क्वाड्रिलेटरल और एक ये क्वाड्रिलेटरल है। कितने हो गए टोटल हमारे पास फाइनल आंसर में? टोटल एट क्वाड्रिलेटरल्स हो गए, ठीक है जी। नेक्स्ट ट्रायंगल्स, चलो इस ट्रायंगल की शेप में इस सेक्शन को अलग से रख दो पहली बात तो। ये कितने हो गए? आठ, और एक ये इंक्लूड हो गया, आठ और एक कितने हो गए? नौ। एक सेकंड रुकना, गर्मी ज़्यादा हो रही है, कूलिंग ही नहीं कर रहा। चलो आठ और एक कितने हो गए? नौ। अब सारे का सारा पोर्शन मर्ज करने का टाइम आ गया। पहले इस वाले को इसके साथ मर्ज करके देखते हैं। एक ट्रायंगल ये बनी, एक ट्रायंगल ये बन गई, दो हो गई इंक्लूड। इसको इसके साथ मर्ज किया, इसको इसके साथ मर्ज करेंगे तो सिर्फ ये वाली शेप बनेगी, ठीक है। चलो और कोई बन रही है? ये तो यहाँ से देख लिया, यहाँ से देख लिया, यहाँ से देखेंगे तो नहीं बनेगी, यहाँ से देखेंगे तो ओवरऑल कंप्लीट कर चुके हैं। बस यही फाइनल आंसर है। आठ और चार कितना हो गया हमारा final answer? Twelve, option number B. Next, ऐसी कहीं ना कहीं हम शेप जो है पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो ये मत कहना कि क्वेश्चन रिपीट हुआ है। वो वाली शेप में पता क्या था जो मैंने आपको दो बार क्वेश्चन सॉल्व करवाया था, वो यहाँ पर भी लाइन इंक्लूड हो रही थी। ध्यान से देखिएगा, पीछे जाके क्वेश्चन देख सकते हो, ये आपको शेप अवेलेबल होगी, बट ये शेप जो है वो पिछले के कंपैरिजन में टोटली डिफरेंट है। यहाँ पर ये लाइन इंक्लूड नहीं है। तो वही बात आती है, इस सेक्शन को अलग से देखो, ये कितने हो गए? आठ। उसको अलग से हैंडल करते हैं अब, ठीक है। एक दो तीन, गॉट it. Merging शुरू कर दो फिर।
पहले तो इस वाले एरिए को इसके साथ मर्ज करेंगे, नहीं बन रहा। इस वाले एरिए को इसके साथ मर्ज करेंगे, नहीं बन रहा। इन तीनों एरियाज़ को आपस में मर्ज करेंगे तो भी नहीं बन रहा। बस इन सभी का मुद्दा इनके साथ है। पहले ऊपर वाले सेक्शन को इसके साथ लेके आओ, इन दोनों को मर्ज करो, एक ये बन गया। ये तीनों को मर्ज करो, एक ये बन गया। ठीक है, देखो ध्यान से, एक ये इंक्लूड हो रही है और एक ये इंक्लूड हो रही है। ठीक है, इन्हीं के साथ साथ दो तो ये विजुलाइज होगी आपको। मैंने क्या किया, इस वाले सेक्शन को अलग से रखा था, ये वाला, अभी सिर्फ ये वाला पोर्शन इनके साथ इंक्लूड हुआ। एक तो ये बना, जेस्टर देखिएगा बस, एक ये बन गया और एक ये भी बन रहा है, ये देखो, समझ आया? तो यहाँ पर हमारे पास कितने इंक्लूड हो गए, तीन और, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें। चलो एक, ये दो और ये तीन, बिल्कुल ठीक है। ठीक है, अब इन वाले पोर्शन को इनके साथ लेके आओ। ये सेक्शन अलग से था ना, देखो इस वाले एरिया को इसके साथ इंक्लूड करो। एक तो ये इन बन रहा है, एक ये नंबर दो हो गया और ये नंबर तीन, तीन और आ गए। रिपीट कर देता हूँ, ये देखो एक, ये दो और ये तीन। ठीक है, चलो अभी तक के लिए देखो कितने हो गए, नौ और आठ कितने हो गए, सत्रह। ठीक है, बट सारी फिगर्स को आपस में मर्ज करें, एक बड़ी ट्रायंगल ये भी इंक्लूड, सारी की सारी फिगर्स को मर्ज करने पे एक बड़ी ट्रायंगल ये इंक्लूड हुई। आठ और नौ सत्रह के बाद आंसर कितना आ गया, अठारह। ठीक है, फाइनल आंसर अठारह। एक हमने रिपीट कर दिया, एक अठारह होगा, हमने एक रिपीट किया, देखो ये आठ थे, उसके बाद क्या हुआ, नौ दस ग्यारह, तीन तो ये हो गए, इसको इसके साथ क्लब किया, एक ये हमने इनको इसको रिकाउंट किया था, माई मिस्टेक, इस वाली को हमने रिकाउंट कर लिया था। एक ये वाली शेप क्रिएट हो रही है, एक बड़ी शेप ये इंक्लूड हो रही है, ये दो, इसके साथ तीन बन गए। ठीक है, एक ये बन गया, ये दूसरा और ये बड़े वाला तीसरा और ये बड़े वाला। ठीक है, तो सत्रह जो है हमारे पास फाइनल आंसर होना चाहिए। आठ तीन ग्यारह दो पंद्रह, ये तीन और एक क्यों लिखा मैंने, आठ तीन ग्यारह दो तेरह, यहाँ से तीन सोलह और एक ये बड़ी वाली सत्रह जो है वो फाइनल आंसर। चलो, तो मतलब ध्यान में रखना है कि कोई रिकाउंट तो नहीं हो रहा, बस इस चीज़ को थोड़ा केयरफुली अटेम्प्ट करना। क्वाड्रिलेटरल्स एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो सिंगल कंपोनेंट में हमारे पास नौ चतुर्भुज तो ये अवेलेबल हो गए। उसके बाद बात करेंगे मर्जिंग की। ठीक है, मर्जिंग की बात करते हैं। दो दो को आपस में मर्ज करो, इन दोनों को मर्ज करो, एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः और ये सात। ठीक है, दो को मर्ज करने पे सात क्वाड्रिलेटरल मिले। अब तीन को मर्ज कर देंगे। अब कोई भी दो कंपोनेंट जो मर्ज हो रहे थे वो वर्टिकली ही मर्ज हो रहे थे, जो एक क्वाड्रिलेटरल की शेप दे रहे थे। यहाँ पर भी वर्टिकली मर्ज हुए, यहाँ पर भी वर्टिकली मर्ज हुए। इस शेप में कोई भी क्वाड्रिलेटरल हमारे पास बन रहा था। ठीक है, कितने बन रहे थे? एक बन रहा था, ये देखो, एक दो तीन चार पाँच छः, नहीं वो सिक्स साइड्स, सिक्स साइड्स हो जाती, फिर वो क्वाड्रिलेटरल ना होता। एक दो तीन चार पाँच छः, नहीं वो क्वाड्रिलेटरल ना होता। चलो तीन को आपस में मर्ज करते हैं, ये तीन इकट्ठा कर दो, इन तीनों को इकट्ठा कर दो, एक ये हो गया, फर्दर इन तीनों को इकट्ठा कर दो, दो, ये तीन हो गए, इन तीनों को इकट्ठा करने पे इन तीनों को इकट्ठा कर दो, ये चार हो गए, और इन तीनों को इकट्ठा कर दो, ये पाँच हो गए। तो तीन कंपोनेंट्स को आपस में मर्ज करने पे पांच क्वाड्रिलेटरल और बने। उसके अलावा वो हटाओ, अब आगे मर्ज करो, इन चारों की चारों शेप्स को मर्ज कर दो। एक तो इस तरफ बन रहा है, ये देखो, एक बन गया इस तरफ, ठीक है, और ये पूरे का पूरा एक दो तीन चार, और ये कंप्लीट हो गया। नहीं रुकिए एक सेकेंड, अभी हमने तीन तीन को मर्ज किया था ना, चार को मर्ज करेंगे तो इधर दो इंक्लूड होंगे, एक ये इंक्लूड होगा, एक ये इंक्लूड होगा। रिपीट कर देता हूँ ये वाला, चार को मर्ज करना है तीन के बाद, एक तो ये चार सेक्शन, ये एक क्वाड्रिलेटरल की शेप दे रहे हैं, एक दो तीन चार, ये भी तो चतुर्भुज बन रहा है। फिर इन चारों को मर्ज करो, ये भी तो चतुर्भुज बन रहा है। तो चार कॉम्बिनेशन में हमारे पास कितने आ रहे हैं, तीन और इंक्लूड हुए, ठीक है। तो चार को इंक्लूड करके ये वाला सेक्शन चार में आ चुका था, अब पांच को इंक्लूड करेंगे, एक, एक तो ये बन जाएगा और एक बड़े वाली शेप बन जाएगी, मतलब दो और इंक्लूड हो जाएंगे। तो देख लीजिए हमारा फाइनल आंसर अब कितना आ रहा है, नौ सात सोलह और पाँच इक्कीस और पाँच कितना हो गया छब्बीस। मैक्सिमम लिमिट तक भी पहुंच चुके हैं हम आंसर के through. Next, number of triangles. चलो एक तो आप इसे ऐसे कर सकते हो कि इसे दो पार्ट्स में ऐसे स्प्लिट कर लो, आप टॉप वाले पोर्शन में कंक्लूड कर लो, बॉटम वाले में अपने आप ही इंक्लूड हो जाएंगे, उसका डबल हो जाएगा ना। आप इस एरिया में फाइंड करो, ये कितने हो गए तीन, तीन और तीन कितने हो गए छः, फिर इनको मर्ज करो, छः इधर हो गए छः इधर हो गए, इस तरह से। अगर ऐसे नहीं करना तो इस सेक्शन को अलग से देखो, इसमें कितने हो गए? आठ। बाकी इंडिविजुअली देख लो, ये नौ, ये दस और ये ग्यारह और एक बारह। समझ आ गया? इसके बाद मर्जिंग करनी है, पहले इन शेप्स को इसी में ही इंक्लूड करके देखो। ये देखो, एक ये बन रहा है, एक ये बन गया, ठीक है। सिमिलरली एक ये बन गया और एक ये बन गया, तो चार और इंक्लूड हो गए। इसी में ही ऐड कर रहा हूँ मैं, चार शेप्स और इंक्लूड हो गई ट्रायंगल्स की। जस्ट अ सेकेंड, इस वाली शेप को हमने अलग से रखा था, ऊपर वाला पोर्शन अभी अलग से कवर किया है, नीचे वाला पोर्शन अभी अलग से कवर हो रहा है। चलो आठ चार बारह और चार कितने हो गए? सोलह। बट इसके बाद भी इंक्लूड होंगे। और मर्जिंग देखो, बस ठीक है, वही वाला एरिया आ रहा है। चलो और देखते हैं। अब ये वाला पोर्शन अलग से देखा था, ये जो मैंने स्प्लिट किए था इसे दो हाफ में, ऊपर वाला पोर्शन अलग से देखा। अब ध्यान से देखिएगा और कितने इंक्लूड हो रहे हैं, थोड़ा केयरफुली देखिएगा। ये हाइड कर रहा हूँ मैं लाइन, एक ये बन रहा है, एक ये बन रहा है, समझ में आया? सिमिलरली एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है, कितने हो गए? चार और इंक्लूड हो गए। इसके अलावा यहां से देखिए, हमने सिर्फ ये वाला पोर्शन कवर किया है, बट ये कंप्लीट भी तो बन रहे हैं, एक और दो और इंक्लूड हो गए। ऑप्शन का रेफरेंस लो, आठ और आठ सोलह और छः कितने हो गए? बाईस तो इंक्लूड हो ही रहे हैं। सोलह और अठारह ऑप्शन जो है हमारा, मतलब बी और डी ऑप्शन जो है वो तो डायरेक्टली एलिमिनेट हो गया, ठीक है। अभी तक कितने इंक्लूड हो गए? बाईस। अब हमने इसको वर्टिकली देखा, वर्टिकली शेप्स में, बट ध्यान दीजिए ये बड़ी बड़ी ट्रायंगल्स दो भी तो अभी बाकी हैं। बाईस और दो कितने हो गए? चौबीस जो है हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। अगर दिख, देखने में दिक्कत आ रही है ना कि हाँ और तो इंक्लूड हो ही नहीं रहे, हम तो सभी को ही कवर अप कर चुके हैं, फिर आप कॉन्फिडेंट होकर आंसर मार्क कर सकते हो। ढूंढने मत बैठना कि नहीं मैं पच्चीस और छब्बीस नंबर भी देख लूँ, विजिबल भी तो होने चाहिए ना। जब उनकी विजुअलाइजेशन ही नहीं हो रही तो ज़बरदस्ती फिगर आउट करके भी क्या फ़ायदा उन चीज़ों का। चलो इस क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट देखिए, स्प्लिट कर दो फिगर को, ये पोर्शन अलग रख दो, ये पोर्शन अलग रख दो, ये आठ, आठ और आठ सोलह, सोलह और तीन उन्नीस। अब इस नाइनटीन से फर्दर हम कंटिन्यू करेंगे कि इस उन्नीस के बाद कितने ट्रायंगल्स बनेंगे। और इस पोर्शन को अलग से देखा, इसको अलग से, इसको अलग से, मर्जिंग करते हैं। पहले टॉप पोर्शंस की मर्जिंग कर दो। ये देखो एक, ये दो। इसमें कोई कंफ्यूजन? अभी हमने सिर्फ दो पार्ट्स को जो है वो मर्ज किया है। अब इस वाले एरिए को ऊपर वाले एरियाज के साथ मर्ज करेंगे, ठीक है। इसको मैं हाइड कर रहा हूँ, देखिएगा ध्यान से। पहले तो इस वाले पोर्शन को इसके साथ मर्ज करते हैं, एक, ये दो और ये तीन। समझ आया? तो लेफ्ट साइड वाले पोर्शन में हमारे पास तीन बने, तो सिमिलर एंटिटी यहाँ भी तो दिखेगी। ये देखो, एक ये बन जाएगा, ये दो नंबर, और ये जो कंप्लीट है तीन नंबर। तो तीन इधर की तरफ है, तीन उधर की तरफ है। टोटल कितने हो गए अभी तक के? छः। ऑप्शन का रेफरेंस लो, ऑप्शन एलिमिनेट करो। उन्नीस, छः, पच्चीस और दो कितने हो गए? सत्ताईस। देखो सारे ऑप्शन ए, सी और डी सत्ताईस से नीचे हैं, आंसर क्या होगा? अट्ठाईस डायरेक्टली। अभी अट्ठाईसवां कौन सा? ये बड़े वाला। देखो ऑप्शन का रेफरेंस लेके ही आपका क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है, तो इसलिए एग्जाम में ऑप्शन को ज़रूर कंसीडर करके चलना कि जितने भी आपने नंबर ऑफ कंपोनेंट्स काउंट कर लिए हैं अकॉर्डिंगली आपको ऑप्शन भी तो अवेलेबल होना चाहिए, बट उस रेंज में नहीं है। जैसे यहाँ पर पच्चीस नहीं देख रहे थे, यहाँ तक हमने पच्चीस इंक्लूड कर लिए थे, पच्चीस ऑप्शन में नहीं दिखा, सॉरी उन्नीस से पच्चीस, सॉरी सत्ताईस, सत्ताईस ऑप्शन में नहीं है, तीन ऑप्शन सत्ताईस से नीचे हैं, सत्ताईस या सत्ताईस से ऊपर सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, कम से कम टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलो इस वाले क्वेश्चन में बात करते हैं। अब इसे भी मल्टीपल वेज में आप सॉल्व कर सकते हो, काफ़ी तरीके हो सकते हैं एंटिटीज़ में इसे स्प्लिट करके। या तो एंटिटीज़ को ऐसे स्प्लिट कर लो, आठ ये हो गए, आठ और आठ कितने हो गए सोलह, फिर दो ये हो गए, दो ये, दो ये, दो ये, सोलह और आठ कितने हो गए चौबीस। यहाँ से आप आगे कंटिन्यू कर सकते हो। एक तो ये तरीका, दूसरा तरीका ये भी हो सकता है, इस शेप को अलग रख लो, इस शेप को अलग रख लो। ये देखो ये ज़्यादा बेहतर होगा। एक दो तीन चार, इस वाली फिगर में कितने हो गए दस। ये बेसिक नहीं करवाऊंगा मैं आपको। इस वाले में कितने हो गए दस, इधर कितने हो गए तीन, इधर भी कितने हो गए तीन, एक दो तीन चार, चार ये भी हो गए। तो देखो काउंट करते हैं, इस शेप में दस हैं, इस शेप में दस हो गए, दस और दस बीस, बीस और छः कितने हो गए छब्बीस, छब्बीस और चार कितने हो गए तीस। ऑप्शन एलिमिनेट करो, बी ऑप्शन तो बाहर निकल गया। अब आती है मर्जिंग की बात। अगर हम मर्ज करना चाहेंगे तो इस वाली शेप को किसी के साथ भी मर्ज करो तो वो ट्रायंगल कंसीडर करके नहीं दे रहे, बट ऊपर वाली और नीचे वाली शेप्स को इन बीच वाली के साथ मर्ज करेंगे तो चार ट्रायंगल्स की फॉर्मेशन और होगी। क्वेश्चन नो डाउट था टिपिकल फिगर के अकॉर्डिंगली, बट है बहुत आसान।
तो चार और आ गए, तीस और चार कितने हो गए, चौंतीस। मैक्सिमम लिमिट भी हमारे पास ऑप्शन की कितनी है, थर्टी फोर। ठीक है, तो ये हमारे इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन था। कितने क्वेश्चन कर लिए हमने, सिक्सटी क्वेश्चन। तो एक्सप्लेनेशन कैसी लगी, अंडरस्टैंडिंग कैसे हुई है, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। ठीक है, अगर सेशन अच्छा लगा हो यार लाइक बटन भी ठोक देना, ओके, और बाकियों के साथ ज़रूर शेयर कर देना, क्योंकि ऐसा होता है ना कि हाँ भाई देख ले अगर तुझे यहाँ से समझ में आता है, ऐसा भी कर दोगे तो भी चलेगा हमारे लिए तो। ठीक है, बाकियों की हेल्प हो जाएगी। बाकी और बेहतरीन क्वेश्चन देखना चाहते हो, इनसे भी हटके होंगे। अगर आपके पास बुक है तो आपने देख ही लिया होगा, दो सौ के करीब क्वेश्चन है, एक सौ नब्बे दो सौ, सारे नए नए क्वेश्चन है, रिपीट नहीं मिलेगा आपको। ठीक है, डिफरेंट शेप्स में आपको क्वेश्चन अवेलेबल होंगे, मतलब हर एक चैप्टर में प्रीवियस ईयर के भी इंक्लूडेड है, अपकमिंग जो भी आने वाला है लेवल क्वेश्चन का अगले तीन चार साल के अंदर अंदर, यहाँ से बाहर नहीं आने वाला। हर एक पैटर्न आपको यहाँ पर दिया हुआ है, डिफरेंट पैटर्न पे सारे के सारे क्वेश्चन। ये नहीं है कि सेम पैटर्न पे मैंने क्वेश्चन ही रिपीट कर दिया, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, तो ये Tier 1 और Tier 2, बेसिकली Tier 2 की मार्केट में एक सिंगल बुक ही अवेलेबल है, चाहे आप जितना मर्जी ढूंढ लेना, क्योंकि Tier 2 अब तक हुआ नहीं था, सारे प्रीवियस ईयर की तरफ ही अप्रोच कर रहे हैं। और ये वाला प्रीवियस ईयर आपने Tier 2 देखा होगा CGL 2022 का, तो वो ईजी था। तैयार रहना, अगले वाला Tier 2 टफ लेवल का आएगा, गारंटीड। क्योंकि जब भी चेंजेस आती हैं ना किसी भी एग्जाम के अंदर, चाहे वो बैंकिंग सेक्टर में हो या एसएससी सेक्टर में हो, चेंजेस आने पे लेवल काफ़ी ईजी दिया जाता है। अगला लेवल के लिए रेडी रहना, वो आपको मॉडरेट से हाई लेवल मिल सकता है। ठीक है, चलो, तो अगर आप इस बुक को एक्सेस करना चाहते हो फ्लिपकार्ट से देखें, नहीं तो अगर आपने ऐप डाउनलोड कर रखी है वहाँ पर ही डायरेक्टली अवर बुक्स का जो सेक्शन है उसमें जाइए, लिंक मिल जाएगा। ठीक है, इससे बाहर नहीं आने वाला आपको, पूरी बुक कवर कर लीजिए। और Tier 2 में तो कुछ एक क्वेश्चन ऐसे भी थे जो नए चैप्टर से इंक्लूडेड थे, वो नए चैप्टर्स भी इसमें इंक्लूड किए गए थे। हालांकि हमने ये बुक पब्लिश की थी 2022 में। ठीक है, जिन्होंने परचेज कर ली है वो बुक, उनको तो पता होगा भाई ये कितनी बुक बेनिफिशियल है। बाकी अगर आपने बुक ले रखी है, अपने रिव्यूज़ भी कमेंट सेक्शन में डाल देना, बाकियों की हेल्प हो जाएगी। मोर ओवर अगर पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा है, कोर्सेज के लिए इनरोल करना चाहते हो, बेसिक से सीखना चाहते हो, तो ऐप डाउनलोड कर लो। ये जो पेड कोर्स पेड कोर्स का जो हमारा सेक्शन है, यहाँ से जाके आप कोर्सेज के लिए इनरोल कर सकते हो। टोटली वीडियो कोर्स मिलेगा, रिकॉर्डेड वीडियोस रहेंगी, मतलब जैसे ही आपने ये कोर्स परचेज़ किया वन गो में ही आपको सारी वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी हर एक चैप्टर की। ठीक है, विद एक्सट्रीम प्रैक्टिस।
ओके, सिलेबस तो कवर हो जाएगा, बट स्पीड जनरेट करने के लिए आपको एक्सट्रीम प्रैक्टिस सेट्स भी अवेलेबल हैं, अकॉर्डिंगली लेवल जैसा भी आएगा। काफ़ी सारे प्रैक्टिस सेट्स इंक्लूड हो गए हैं अब इसमें, तो तीस पैंतीस के करीब तो होंगे। चैप्टर में तो क्वेश्चन है ही है बहुत सारे बल्क में, एक्सट्रीम प्रैक्टिस सेट्स में भी इंक्लूडेड है। पच्चीस पच्चीस का सेट लगा लो, तीस तीस का सेट भी अवेलेबल है, वो आप कर सकते हो, वर्थ रहेगी आपको एक एक पैसे की, ठीक है। टाइम वेस्ट नहीं होगा, टोटली टू द पॉइंट बात की गई है, रिलेवेंट जो टॉपिक पढ़ाया जा रहा है उससे रिलेटेड, फालतू की बातें नहीं की गई। रिकॉर्डेड कोर्स का वही तो बेनिफिट है, आपका दो गुना टाइम जो है, तीन गुना टाइम जो है वो सेव होता है as compare to live sessions. Live में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। अगर आप paid courses की तरफ अप्रोच नहीं कर पा रहे हो, फ्री वीडियोस भी देख सकते हो, ठीक है। कई होते हैं ना नहीं परचेज कर पाते, अदरवाइज पेड लेना चाहते हो तो वीडियो कोर्स हमारा पढ़ाने का तरीका क्या है वैसे तो इस वीडियो में पता चल गया होगा। अदरवाइज डेमो सेक्शन में जाइए, पेड कोर्स का डेमो भी एक चैप्टर हमने फ्री ऑफ कॉस्ट रखा हुआ है, वहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कि कितना डेप्थ में पढ़ाया जाता है, ठीक है, पूरे का पूरा कंसेप्ट निचोड़ के। और बहुत सी फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ें हैं जिनका आप एक्सेस ले सकते हो, ठीक है। और रही बात इस सेशन की पीडीएफ की, ऐप डाउनलोड कर लो। यूट्यूब पीडीएफ का जो नाम का फोल्डर है, इस सेक्शन में जाके आपको इस या इस सीरीज़ के अंदर जितने भी हम इंक्लूड कर रहे हैं चैप्टर, उन सभी की पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो चलो इस सेशन में इतना ही। अगर सेशन अच्छा लगा हो लाइक ज़रूर कर देना और बाकियों के साथ भी ज़रूर शेयर करना। और ये पीडीएफ आप दो तीन बार अटैम्प्ट कर लो, बहुत है, इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है फिर, ठीक है, अगर आप किसी रिसोर्स पे नहीं जाना चाहते। ओके, चलो इस सेशन में इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं आप अगले चैप्टर के साथ। Take care, good bye.